अध्यायदो भूगोल भूगोल के नामकरण एवं इस विशय को प्राथमिक स्तर पर व्यवस्तित स्वरू प्रदान करने का श्रे यूनान की निवासियों को जाता है। भूगोल शब्द को परिभाशित करने तथा प्रत्वी की परिदी निर्धारित करने के कारण यूनानी विद्वान इरेटोस थिनिज को भूगोल का पिता कहा जाता है। पतंत्र विशय के रूप में भूगोल को उनिस्वी शताब्दी में ही मानिता मिले। बीस्वी शताब्दी के आरंभ में भूगोल मनुष्य और परियावरण के पारस्वरिक संबंधों के अध्यन के रूप में विक्सत हुआ। इसकी दो विचार धाराएं थी, एक संभवाद, दो निश्चेवाद, एक संभवाद, इसके अनुसार मनुष्य अपने परियावरण में परिवर्तन करने में समर्थ है, तथा वो प्रकरती प्रदत अनेक संभावनाओं को अपनी इच्छा के अनुसार उप्योग कर सकता है इस विचार धारा के समर्थक हैं भुगोल, वेता, चाइडल, डीला, ब्लाश और फ्रेब्वेव, दो निश्चेवाद, इसके अनुसार मनुष्य के सारे काम परियावरण द्वारा निर्धारित होते हैं, आतहा मनुष्य को स्वेच्छा पूर्वक कुछ करने की स्वतंतर कम हैं, इस विचार धारा की प्रमुक समर्थक हैं भुगोल, वेता, रिटर, रेटजेल और इसी लंगटन, भुगोल की कुछ परिभाशा हैं, एक भुगोल एक ऐसा स्वतंतर विशय है, जिसका उदेशी लोगो कोश विश्व, आकाशिय पिंडो, स्थल महासागरों, में देखने वाला आभा मये विज्ञान है, क्लेडियस टॉलमी, तील, भुगोल वो विज्ञान है, जिसमें प्रिथवी को स्वतंतर ग्रह के रूप में, मानिता देती हुए उसके समस्त लक्षनों, घटनाओं एवं उसके अंतह संबंद का अध्यन किया जाता है, कार्ल र ब्रहमान के अंतरगत उन सभी आकाशे पिंडों एवं उलकाओं तथा समस्त सौर परिवार जिसमें सूर्य चंद्र आदी भी समिलित हैं का अध्यन किया जाता है, ब्रहमान उस अनन्त आकाश को कहते हैं, जिसमें अनन्त तारे, ग्रिह, चंद्रमा एवं अन्य आकाशे पि इस सिद्धान के प्रतिपादक, बेल्जियम के खगुलवित एवं पादरी एब जॉर्जर लेमेंटर थे, दो, महा विस्पोर्ट सिद्धान, विक पैंक थियोरी, ये सिद्धान दो सिद्धानतों पर आधारित है, एक, निरंतर उत्पत्ति का सिद्धान, इसके प्रतिप इस सिद्धान का व्यास, दस की पावर आठ, प्रकाश वर्ष है, मंदाकनी, तारों का ऐसा समूझ जो दुंदला सा दिखाई पड़ता है, तथा जो तारा निर्मान प्रक्रिया के शुरुवात का गैस बुंझ है, मंदाकनी गैलक्सी कहलाता है, ब्रहमान करोडों मंदाकन मंदाकनी को सबसे पहले गैली लियों ने देखा था, आकाश गंगा की सबसे नजदी की मंदाकनी को देव यानी एंडरो मेडा नाम दिया गया है, नवीनतम ग्यात मंदाकनी गैलक्सी है, ड्वार्फ मंदाकनी 2. सौर मंदल सूरिय सन सौरमंडल का प्रधान है यह हमारी मंदाकनी दुग्द मेखला का केंद्र से लगभग 30,000 प्रकाश वर्ष की दूरी पर एक कोने में स्थित है यह दुग्द मेखला मंदाकनी के केंद्र के चारो और 500 km प्रतिसेकंड की गति से परिक्रमा कर रहा है इसका परिक्रमन काल दुग्द मेखला के केंद्र के चारो और एक बार भूमने में लगा समय 25 परोड वर्ष है जिसे प्रहमान वर्ष कोस्मोस एयर कहते हैं सूरिय अपने अक्षपर पूर्व से पश्चिम की और घूमता है इसका मध्य भाग 25 दिनों में वाद रूफ्य भाग 35 दिनों में एक गुरूणन करता है सूरिय एक गैसी गोला है जिसमें हाइड्रोजन एक अत्र प्रतीशत हीलियम 26.5 प्रतीशत एवं अन्य तत्व 2.5 होता है सूरिय का केंद्र भाग क्रोड कहलाता है जिस काताब 1.5 गोला दस की पावर साथ डिग्री सेल्सियस होता है तता सूरिय की सुरिय के के केंद्र पर नाविक कि नथीर नहीं नहीं होते क्योंकि सूरिय का वायू मंडल प्रकाश का अवशूशन कर लेता है इसे वर्ण बंडल क्रोमो स्फेयर कहते हैं, ये लाल रंका होता है, प्रिष्ट 105, सूर्य ग्रहन के समय सूर्य के दिखाई देने वाले भाग को सूर्य किरीट और रोना कहते हैं, सूर्य किरीट एक्स वेज उत्सर्जित करता है, इसे सूर्य का मुकुट कहा जाता है, पूर् सूर्य के प्रकाश को प्रिथ्वी तक पहुचने में 8 मिनट 16.6 सकिंड का समय लगता है, सौर्य जवाला को उत्तरी दूप पर औरोरा बॉरिलियस और दक्षिनी दूप और औरोरा ऑस्ट्रेलियस कहते हैं, सूर्य के धब्बे चलते हुए गैसों के खोल का तापमान आसप सूर्य के 11 वर्षों तक ये धब्बाग घरता है, जब सूर्य की सतह पर दब्बाद दिखलाई पड़ता है, उस समय प्रिथ्वी पर चुम्बकिये जंजावत, मैगनेटिक स्टॉर्म्स उत्मन होते हैं, इससे चुम्बकिये सूर्य की दिशा बदल जाती है, एवं रेडि को सूर्यताप का दो अरब वा भाग मिलता है, सौर्मंडल के पिंड अंतराश्ट्रिय खगोल शास्त्रिय संग इस्ट्रोनॉमिकल यूनियन आई ए यू की प्राग संमेरन 2006 के अनुसार सौर्मंडल में मौजूद पिंडों को तीन श्रेनियों में बाटा गया है, एक 3. लगू सौर्मंडलिये पिंड दूंके तू उप ग्रहे एवं अन्य चोटे खगोलिये पिंड ग्रहे वो खगोलिये पिंड है, जो निम्न शर्तों को पूरा करता हूं 1. जो सौर्य की चारो और परिक्रमा करता हूं, 2. उसमें परियाप्त गुरुद्वाकर्शन बल हो, जिससे वो गोल स्वरूप ग्रहन कर सके, 3. उसके आसपास कक्षेत्र साप हो, यानि उसके आसपास अन्य खगोलिये पिंडों की बीडबार ना हो, ग्रहों की उपरियुक ग्रहों की संक्या 9 से घटकर 8 रहे गई, यम को बॉने ग्रह की श्रेनी में रखा गया है, ग्रहों को दो भागों में विभाजित किया गया है, एक पार्थिव या आंत्रिक ग्रह, टेरिस्ट्रियल और इनर प्लानेट, बुद्ध शुक्र प्रित्वी एवं मंगल को पार् ग्रह कहा जाता है, पुलाट ग्रहों में से केवल पांच को नंगी आंखों से देखा जा सकता है, जो है बुद्ध, शुक्र, शनी, ब्रिहस्पती एवं मंगल, आकार के अनसार ग्रहों का करम घरते क्रम में हैं, ब्रिहसपती शनी, आरों वरुं, प्रित्वी शुक्र, मंगल यहां सबसे अर arrowण सबसे बड़ा ग्रहें सबसे चोटा ग्रहें बुद एम वा नत्व के अनुसार ग्रहों का बर्धटे क्रम में हैं शनी उरेनिस ब्रिहसपति नैप्ट्यून मंगल यहां शुक्र एवं अरुण यूरेनस को छोड़कर अन्य सभी ग्रहों का गुरुणन एवं परिक्रमन की दिशा एक ही है प्रश्ट एक सोच है बुद्ध मरकरी ये सूर्य का सबसे छोटा नजदी की ग्रह है ये सूर्य निकलने के दो गहंटा पहले दिखाई पड़ता है ये सबस प्रित्वी का भगीनी ग्रह के समान है इसके पास कोई उप रहर नहीं है ब्रिहस्पती, ज्यूपिटर, यह सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रहे है, इसे अपनी धूरी पर चक्कर लगाने में दस गंटात सबसे कम और सूरे की परिक्रमा करने में बारह वर्ष लगते हैं, इसके उब्रहों की संख्या 28 है, जिसमें गयानों मीड सबसे बड़ा उब्र रहे हैं, यह पीडे रंग का उब्रहे हैं, मंगल, मार्स, इसे लाल ग्रहे रेट प्लानेट कहा जाता है, इसका रंग लाल आइरन ऑकसाइड के कारण है, यहां प्रित्वी के समान दो दूरुब हैं, तथा इसका कक्षा तली 25 डिगरी के कौन पर जुका हुआ है, जिसके क ग्रहे हैं, फोबोस और डीमोस, सूर्य की परिक्रमा करने में इसे 687 दिन लगते हैं, सौर्वंडल का सबसे बड़ा ज्वाला मुखी, ओलिपस मेसी एवं, सौर्वंडल का सबसे उचा परवत, निक्स ओलंपिया, जो मांट एवरिस से तीन कुना अधिक उचा है, इसी ग् के चारो और वलय का होना, मोटी प्लकाश वाली कुंडिली, इसके उब्रहों की संख्या तीस है, जो सबसे अधिक है, शनी का सबसे बड़ा उग्रहें, टीटॉन है, यह आकार में बुद्ध के बराबर है, फोबे नामक शनी का उप्रहें, इसकी कक्षा में गूमने की माचवलयों का नाम अलफा, बीटा, गामा, डिल्टा, एवम, इप्सिलॉन है, यह अपने अक्षपर पूर्व से पश्यम की ओर गूमता है, जबकि अन्य ग्रहें पश्यम से पूर्व की ओर गूमते हैं, प्रिष्ट 107, यहां सूर्यदय पश्यम की ओर एवम सूर्यास्त पूरव की ओर होता है, यह अपनी दूरी पर सूर्य की ओर इतना जुका हुआ है कि लेटा हुआ सा दिखलाई पड़ता है, इसलिए इसे लेटा हुआ ग्रहे कहा जाता है, इसकी सभी उपग्रहे भी प्रत्वी की विप्रीद दिशा में परिब्रहन करते हैं, इसका तापम уса में सूर्य से सबसे दूर स्थित ग्रहा है यह हरे रंका ग्रहा है इसके चारो और प्रतिशीत्ल मीथेन बादल चाया हुआ है इसके आथ उब ग्रहें हैं जिनमें टाइटन प्रमुक हैं प्रित्वी अर्थ ये आकार में पांचवा सबसे बड़ा ग्रहे हैं गिस्त और बंडल का एक मात्र ग्रहे हैं जिस पर जीवन हैं इसका विश्ववत्य व्यास 12,756 किलोमीटर और दुरूब्य व्यास 12,714 किलोमीटर है प्रित्वी अपने अक्षपर 23 सही एक बटा दो डिग्री जुकी हुई है यह अपने अक्षपर वश्चिम से पूर्व 1610 किलोमीटर प्रति गंटा की चाल से 23 गंटे 56 मिनट और 4 सकिंड में एक पूरा चकर लगाती है प्रित्वी की इस गती को गुरुणन या दैनिक गती कहते हैं इस गती से दिन रात होते हैं प्रित्वी को सूर्य की एक परिक्रमा पूरी करने में 365 दिन 5 गंटे 48 मिनट 46 सेकिंड लगभख 365 दिन 6 गंटे का समय लगता है सूर्य के चातुर्दिक प्रत्वी के इस परिक्रमा को प्रत्वी की वाशिक गती अत्वा परिक्रमन करती कहते हैं प्रत्वी को सूर्य की एक परिक्रमा करने में लगे समय को सौर वर्ष कहा जाता है प्रतेक सौर वर्ष केलेंडर वर्ष से लगभग 6 गंटा बढ़ जाता है जिसे हर चौथे वर्ष में लीप वर्ष बनाकर समायोजित किया जाता है लीप वर्ष 366 दिन पाह होता है जिसके कारण परवरी महा में 28 के स्थान पर 29 दिन होते हैं प्रत्वी पर रितू परिवर्थन इसकी अक्ष पर जोके होने के कारण तता सूर्य के सापेक्ष इसकी स्थिती में परिवर्थन यानि वार्षिक गती के कारण होती है वार्षिक गती के कारण ही प्रत्वी पर दिन रात चोटा बड़ा होता है आकार एवं बनावट की दिष्टी से प्रित्वी शुक्र के समान है जल की उपस्तिती के कारण इसे नीला ग्रह भी कहा जाता है इसका अक्ष इसकी कक्षा के सापेक्ष 66.5 डिगरी का कौन बनाता है सूर्य के बाद प्रित्वी के सबसे निकट का तारा प्रॉक्सिमा सेंचूरी है जो अलफा सेंचूरी सम्हू का एक तारा है ये प्रित्वी से 4.22 प्रकाश वर्ष दूर है प्रित्वी का एक मात्र उपगर है चंद्रमा है चंद्रमा की सतह और उसकी आंतरिक स्थिती का अधियन करने वाला विग्यान सेलेनो लौजी कहलाता है प्रिष्ट 108 इस पर दूल के मैदान को शांती सागर कहते हैं ये चंद्रमा का पिछला भाग है जो अंधकार में होता है चंद्रमा का उच्चिक्तम परवत लीव निड्ज परवत है जो 3,500 फुट यानि 10,668 मीटर उचा है ये चंद्रमा के दक्षिनी दुरूप पर इस्थित है चंद्रमा को जीवाश्म ग्रहे भी कहा जाता है चंद्रमा प्रिथ्वी की एक परिक्रमा लगभग 27 दिन 8 घंटे में पूरी करता है और इतने ही समय में अपने अक्ष पर एक गुरूनन करता है यही कारण है कि चंद्रमा का सदैव एक ही भाग दिखाई पड़ता है प्रिथ्वी से चंद्रमा का 57 प्रतीशित भाग को हम देख सकते हैं चंद्रमा का अक्ष तल प्रिथ्वी के अक्ष के साथ 58.48 डिग्री का अक्ष कोंड बनाता है चंद्रमा प्रित्वी के अक्ष के लगभग सवानांतर है चंद्रमा का व्यास 3480 किलो मीटर तथा द्रवेमान प्रित्वी के द्रवेमान का लगभग 1.8 है प्रित्वी के समान इसका परिक्रमन पत्थ भी दीरगवरताकार है सूर्य के संदर्भ में चंद्रमा की परिक्रमा की अवधी 29.15 दिन यानि 29 दिन 12 गंटे 44 मिनट और 2.8 सेकंड होती है इस समय को एक चंद्रमास या साइनोडिक मास कहते हैं नाक्षत्र समय के दिश्टिकोर्ण से चंद्रमा लगभग 27 सही एक बटा दो दिन यानि 27 दिन 7 गंटे 43 मिनट और 11.6 सेकंड में पुरह उसी स्थिती में होता है 27 सही एक बटा दो दिन की ये अवधी एक नाक्षत्र मास कहलाती है जुआर उटने के लिए अपेक्षित सौर एवं चंद्रमा की शक्तियों का अनुपात 11 अनुपात 5 है आपोलो के अंतरिक्षियातियों द्वारा लाएकर चटानों से पता चला है कि चंद्रमा भी उतना ही पुराना है जितना पृत्वी लगवग 460 करोण वर्ष इसकी चटानों में टाइटेनियम की मात्रा अतिनिक मात्रा में पाई गई है बौने ग्रह, यम, प्लूटो इसकी खोज 1930 इसवी में प्लाड टामबो नहीं की थी अगस 2006 की आई ए यू की प्राग समेलन में ग्रह कहलाने के मावदन पर खरे नहीं उतरने के कारण यम को ग्रह की श्रेनी से अलग कर बौने ग्रह की श्रेनी में रखा गया है यम को ग्रह की श्रेनी से निकाले जाने का कारण है एक, आकार में चंद्रमा से चोटा होना, दो, इसकी कक्षा का व्रताकार नहीं होना, तीन, वरुन का कक्षा को काटना, आई ए यू ने इसका नया नाम 134340 रखा है सेरस, इसके खोज इटली के खगोल शास्त्री पियार जी ने किया था, आई ए यू की नई परिभाशा के अनुसार इसे बौने ग्रह की श्रेनी में रखा गया है, जहां इसे संख्या एक से जाना जाएगा, इसका व्यास बुद्ध के व्यास का एक बटा पांच भाग है अन्य बौने ग्रहे हैं चेहराउन एवं 2003 UB 313 इरिस लगूस और मंडल के पिंड, शुद्र ग्रहे, एस्टिरोइट्स, मंगल एवं रिहस्पत्ती ग्रहे की कक्षाओं के बीच कुछ चोटे-चोटे आकाशे पिंड है, जो सूर्य की परिक्रमा कर रहे हैं, उसे एक शुद्र ग्रहे कहते हैं खकोल शास्त्रियों के अनुसार, ग्रहों के विस्वोट के फलसरूप, टूटे टुकडो से एक शुद्र ग्रहे का निर्मान हुआ है, शुद्र ग्रहे जब प्रित्वी से टकराता है, तो प्रित्वी के प्रिष्ट पर विशाल गर्थ बनता है, महराष्टर में लोनार, जील ऐसा ही एक गर्थ है, फॉर वेस्टा इकमात्रिक शुद्र ग्रहे हैं, जिसे नंगी आँखों से देखा जा सकता है, प्रिष्ट 109, धूम केतू, कॉमिट, सौर मंडल के छोर पर बहुती छोटे छोटे अर्बो पिंड विद्यमान है, जो धूम केतू या, पुच्च होता है, क्योंकि सूर्य के रिने इसकी गैस को चमकीला बना देती है, धूम केतू की पूछ हमेशा सूर्य से दूर होता दिखाई देता है, हैले नामक धूम केतू का परिक्रमन काल 76 वर्ष है, यह अंतिम बार 1986 वी दिखाई दिया था, अगली बार यह 1986 प्लस 76 बराबर 2062 म नहीं होते हैं, फिर भी प्लदेक धूम केतू के लोटने का समय निश्चित होता है, उलका, मिटियोरस, उलकाएं प्रकाश की चमकीली धारी के रूप में देखते हैं, जो अकाश में क्षण भर के लिए दमकती हैं और लुप्त हो जाती हैं, उलकाएं क्षुद्र ग्रहों के टुकडे तथा धूम के तूओ द्वारा पीछे छोड़े गए धूल के कर्ण होते हैं, सौर परिवार की सारणी, ग्रहों के नाम, बुद्ध, व्यास किलोमीटर में 4878, परी ब्रहमन समय अपनी अक्षपर 58.6 दिन, परिक्रमन का समय सूर्य के चारो और 88 दिन, उप रहो की संख्या शुन्य, शुक्र, व्यास, 12,102 किलोमीटर में परी ब्रहमन समय अपनी अक्षपर 243 दिन, परिक्रमन समय सूर्य के चारो और 224.7 दिन, उप रहों की संख्या शुन्य, परिथवी, व्यास, 12,756 डैश, 12,714 परी ब्रहमन समय अपनी अक्षपर 23.9 घंटे, परि 365.26 दिन, उग्रहों की संख्या एक, बंगल, व्यास, 6,787 परी ब्रहमन समय, 24.6 घंटे, परिक्रमन समय, 687 दिन, उग्रहों की संख्या दो, व्यास, 12,42,800 किलोमीटर परी ब्रहमन समय, 9.9 घंटे, परिक्रमन समय, 11.9 वर्ष, उग्रहों की संख्या अठाईस, शनी, व्या पृब्रह्मंट समय 10.3 strain है परिक्रमण समय 29.5 वर्ष उग्रेहों की संक्या 30 are वियास 51,400 km परिभर्मन समय 16.2 घंटे, परिक्रमन समय 84.07 वर्ष, उग्रहों की संख्या 21 वरुण वियास 48,600 km परिभर्मन समय अपने अक्षपर, 18.5 घंटे, परिक्रमन समय सूर्य के 4 ओर 144.8 घंटे, उग्रहों की संख्या 8 तीन, प्रित्वी और उसका सौर्यक संबन प्रकाश चक्र, सर्कल ओफ इल्यूमिनेशन वैसे कालपनिक रेखा जो प्रित्वी के प्रकाशित और आप्रकाशित भाग को बाढ़ती है प्रित्वी के परिव्रहमन की दिशा पश्यम से पूर्व है जिस कक्षा में प्रित्वी सौर्य की परिक्रमा करती है वो दीर घुबरती है आतहा तीन जनवरी को सौर्य और प्रित्वी के बीच की दूरी अपशक्रित कम हो जाती है जिसे उपसारिक पैरी हेलियोन की स्थिती कहते हैं ये दूरी 9.15 करोड मील है इसके विप्रित उत्तरायन की स्थिती में चार जुलाई को प्रित्वी सौर्य से कुछ दूर चली जाती है इसको अपसेरिक एपहिलियन कहते हैं ये दूरी 9.45 करोड मील होती है एपसाइड रेखा उपसेरिक एपम अपसेरिक को मिलाने वाली कालपनिक रेखा सूर्य के केंद्र से गुजरती है इसे एपसाइड रेखा कहते हैं अक्षांच, लाटिट्यूट ये गलोब पर पश्चिम से पूर्व की ओर खीची गई कालपनिक रेखा है जिसे अंच में प्रदर्शित किया जाता है वास्तम में अक्षांच वो कोण है जो विशुवत रेखा तथा किसी अन्य स्थान के बीच प्रित्वी के केंद्र पर बनती है विशुवत रेखा को शूनी अंच की स्थिती में माना जाता है यहां से उत्तर की और बढ़ने वाली कोणी की दूरी को उत्तरी अक्षांच तना दक्षिन में बढ़ने वाली दूरी को दक्षिनी अक्षांच कहते हैं इसकी अधिक्तम कुसीमा पर दुरूब है जिरे 90 डिग्री उत्तरी या दक्षिनी अक्षांच कहा जाता है सबी अक्षांच रेखाएं सवारांतर होती है प्रिष्ट 110 तो वो दो अक्षांचों के बीच की दूरी शेतरफल जोन के नाम से जानी जाती है दो अक्षांचों के मध्य की दूरी 111 किलोमीटर होती है जबकि दक्षिन में 23 सही 1 बटा 2 डिगरी अक्षांच को मकर रेखा माना गया है देशांतर लॉंगिट्यूड ये ग्रोब पर उत्तर से दक्षिन की और खीची जाने वाली काल्पनिक रेखा है ये रेखाएं समानांतर नहीं होती है ये रेखाएं उत्तरी तथा दक्षिनी ध्रूब पर एक बिंदू पर मिल जाती है ध्रूबों से विशुवत रेखा की ओर बहने पर देशांतरों के बीच की दूरी बहनती जाती है तथा विशुवत रेखा पर इसके बीच की दूरी अधिक्तम 11.32 किलूमीटर होती है किसी स्थान का समय ग्यात किया जाता है दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी गोरे नाम से जानी जाती है शूर्य अंश अक्षांश एवं शूर्य अंश देशांतर अट्लांटिक महसागर में काटती है संक्रांती सॉल्स टाइफ सॉर्य के उत्तरायन और डक्षनायन की सीमा को संक्रांती कहते है कर्क संक्रांती 21 जून कोसुय कर्क रेखा कोश्टक में 23 एक बटा दो डिगरी नौर्थ कोश्टक समाप्त पर लंबबथ होता है इसे कर्क संक्रांती कहते है इस दिन उत्तही गोलार्द में सबसे वड़ा दिन होता है। मकर संक्रांती 22 देसंबर को सूर्य मकर रेखा पर लंबवत होता है। यब सूर्य की किर्ने विश्वत रेखा पर लंबवत पढ़ती है और सरवत्रे दिन एवं रात बराबर होते हैं। 22 सतंबर एवं 21 मार्च को संपूर्ण प्रित्वी पर दिन एवं राद बराबर होते हैं। इसे क्रमशाह शरद विश्णु, ओटोमेनल इक्युनॉक्स एवं बसंत विशु, वर्नल इक्युनॉक्स कहते हैं। सूर्य ग्रहन, सोलर एकिलेप्सी, जब कभी दिन के समय पूर सूर्य एवं प्रित्वी के बीच में चंद्रमा के आजाने से सूर्य की चमकती सतह चंद्रमा के कारण दिखाई नहीं पढ़ने लगती हैं, तो इस स्थिती कोच सूर्य ग्रहन कहते हैं। जब सूर्य का एक्भाग छिप जाता है तो उसे आनशिक सूर्य ग्रहन, और जब पूरा सूर्य ही कुछ ख्षनों के लिए छिप जाता है तो उसे पूर सूर्य ग्रहन कहते हैं। पून सूर्य ग्रहन हमेशा अमवस्य नियू मून को ही होता है, चंद्रग्रहन. Lunar Eclipse जब सूरिय और चंद्रमा के पृथवी आ जाता है, तो सूरिय की पूरी रोशनी चंद्रमा पर नहीं पड़ती है, इसे चंद्रग्रहन कहते हैं, चंद्रग्रहन हमेशा पूर्णिमा फुल मून की रात्री में ही होता है, प्रतेख पूर्णिमा को चंद्रग्रहन नहीं होता है, क्योंकि चंद्रमा और पृत्वी के कक्षा पत, और बिट पात में 5 डिगरी के अंतर होता है, जिसके कारण पूरे ग्रहन के समान चंद्रग्रहन भी आशिक अथ्वा पूर्ड हो सकता है। समय का द्धानन एक देशांतर का अंतर होने पर समय में चार मिनट का अंतर होता है। चुकि पृत्वी पश्रिम से पूरव की और घूंती है वालतहा पूरव की और बहने पर प्रतेक देशांतर का समय 4 मिनट भड़ता जाता है तथा पश्रिमी जाने पर प्रतेक देशांतर पर समय 4 मिनट घटता जाता है अंतराश्ट्री तिथी रेखा 183 डिग्री देशांतर को अंतराश्ट्रे तिथी रेखा कहते हैं 1884 इसवी में वाशिंग्टन में संपन इंटरनेशनल मेरीडियन कॉन्फरेंस में 180 वे यामियोत्तर को अंतराश्ट्रे तिथी रेखा निर्दारित किया गया है ऐसा इसलिए किया गया ताकि विभिन देशों के मध्य यात्रियों को कुछ स्थानों पर एक दिन का अंतर होने के कारण परेशारी ना हो अंतराश्ट्रे तिथी रेखा आर्कटिक सागर चुकी सागर बेरिंग स्ट्रेट वा प्रशांत महा सागर से गुजरती है ग्रीन विच मेरीडियन से गढ़ना करते हुए इस रेखा 182 या मियोत्तर के पूर्व वालेक शेत्र एक दिन आगे होंगे या दूस्टे शब्दों में इस रेखा से पश्चिमी वालेक शेत्रों से 12 गंटे आगे होंगे प्रिष्ट 111 जब कोई जलियान पश्चिमी दिशा में यात्रा करते हुए तिथी रेखा को पार करता है तो उसे एक दिन की हानी होती है क्योंकि इस इक शेत्र में समय 12 गंटे पीछे चल रहा होता है जैसे सोंबार के बाद रविवार आना परन्तो यदि जलियान पूर्व की यात्रा करते हुए तिथी रेखा को पार करता है तो एक दिन का लाब होता है जैसे यदि वो सोंबार को यात्रा प्रारंब करता है तो तिथी रेखा पार करने पर नएक शेत्र में बुद्भार का दिन उसे प्राप्त होगा नोट के अंतराल के आधार पर विभाजित किया गया है अर्थात प्रतेक जोन 15 डिग्री के बराबर होता है ग्रीन विच सयामियोत्तर जीरो डिग्री देशांतर पर है जो कि ग्रीनलेंड वा नार्वनियन सागर वा बिटेन स्पेन अलजीरिया फ्रांस माले बुर्की नाफासो घा वादक्षिन अट्लांटिक समुद्र से गुजरता है प्रतेक देश का मानक समय ग्रीन विच मीन टाइम से आधा घंटे के गुणब के अंतर पर निर्धारित किया जाता है मानक समय स्वेच्छा से चैनित या मियोत्तर का स्थाने समय होता है जो एक विशिष्ट इक्षेत् शोनी अंच के अक्षांच विश्वत रेखा के उतरी भाग को उत्तरी गोलार्द और दक्षिनी भाग को दक्षिनी गोलार्द कहते हैं कटीबंद, जोन प्रते गोलार्द को ताप के आधार पर कई भागों में बाटा गया है इन भागों को कटीबंद कहते हैं ये निम्न है एक उश्न कटीबंद, ट्रॉपिकल जोन विश्वत रेखा से 30 डिगरी उत्तर एवं 30 डिगरी दक्षिन का भाग यहां वर्ष में दो बार सूर्य शीवश पर चमकता है इस भाग का मौसम सदैव गर्म रहता है 2. उपोष्ण कटिबन, सब्रॉपिकल जोन 3. उपोष्ण कटिबन, टेंपरेट जोन 45 डिगरी से 66 डिगरी उत्तरी और दक्षिनी अक्षान्शों के बीच का इक्षेतर यहां सूर्य सिर के उपर कभी नहीं चमकता है बलकि उसकी करने तिर्ची होती है, अता यहां ताप हमीशा कम रहता है चार दुरूबिय कटिबन पोलर जोन चासर डिग्री से नब्वे डिग्री के मद्यस्तित ख्षेत्र जहां ताप अतियंधी कम रहता है जिसके फलसोरुप वहां हमेशा बर्व जमी रहती है चार प्रित्वी की आंतरिक संरचना के संबंद में वेज्यानिकों में मद्भीध है वूगर्ब में पाई जाने वाली परतों की मोटाई घनत्व तापमान भार एवं वहां पाई जाने वाले पदार्थ की प्रकर्दी पर अभी पून सहमती नहीं हूपाई है फिर भी तापमान दबाव घनत उलकाओं एवं भू कमपिये तरंगों पर आधारित प्रमाणों को एकत्रित करके फृत्वी की आंतरिक संरचना के संबंद में जानकारी प्राप्त करने के प्रयास के गए हैं प्रत्वी के अंदर के हिस्से को तीन भागों में बाटा गया है एक भूपरपटी, क्रस्ट, दो आवरन, मैंटल, एवं तीन केंद्री भाग, कोर, भूपरपटी, क्रस्ट, प्रत्वी के उपरी भाग को भूपरपटी कहते हैं ये अंदर की तरफ 34 किलमीटर तक का शेत्र है, यह मुख्यता वेसाल्ट चटानों से बना है, इसके दो भाग हैं, एक सियाल और दो सीमा, सियाल अक्षेत्र में सिलिकन एवं, एलुमीना एवं, सीमा अक्षेत्र में सिलिकन एवं मेगनीशियम की बहुलता होती है, कर्स्ट भाग का औस्ट गरत्व 2.7 ग्राम प्रति स की पावर 3 है, यह प्रत्वी के कुल आयतन का 0.5 प्रतिशत भाग गेरे हुए है, प्रिष्ट 112, हूपटल की रचना सामगरी, सबसे अधिक ऑक्सिजन 46.80 प्रतिशत, दूसरे स्थान पर सिलिकन 27.72 प्रतिशत और तीसरे स्थान पर एलुमीनियूम 8.13 प्रतिशत है, मेंट मेंटल, 2900 किलोमीटर मोटा येकशेतर मुख्यतह बैसाल्ट पत्थरों के सम्हूं की चटानों से बना है, मेंटल के इस हिस्से में मैगमा चैंबर पाय जाते हैं, इसका औसत घनत्व 3.5 ग्राम प्रतिसेकंड की पावर 3 से 5.5 ग्रतिसेकंड की पावर 3 है, ये प्रिष्व कहते हैं, मोह सिविक डिसकंटिन्यूटी, कास्ट एवं मेंटल के बीच के सीमा क्षेतर को मोह विक डिसकंटिन्यूटी कहते हैं, रेपेटी आसंबदुता, उपरी मेंटल एवं निचले के बीच के सीमा क्षेतर को रेपेटी आसंबदुता कहते हैं, गुटेनबर्ग क्षेत्र को लहमेन आसमवदुटा कहते हैं केंद्री भाग कोर पृतवी के केंद्र की ख्षेत्र को कॉंद्री भाग कोर कहते हैं ये क्षेत्र निकेल वा फैरस का बना है इसका औसद घरत्व 13илисьола 13 two पह सब्सक्र भावर तीन На नीचे जाने पर 32 मीटर की गहराई पर टापान एक डिगरी सेलसेज बढ़ता जाता है पृत्वी के स्थर्यक्षेत्र पर सबसे नीचे एक शेत्र जाडर में मृतसागर की आसपास का शेत्र है यह क्षेत्र समुद्रतल से ओस्थन 400 मीटर नीचा है सबसे पहले पाइटोगोरस ने बताया कि पृत्वी गोल है और यह आकाश में स्वतद्र रूप से लड़की हुई है सराइजक न्यूटन ने साबित किया कि पृत्वी नारंगी के समान है जेम्स जीन ने इस नारंगी के बज़ाए नाशपाती के समान बतलाया पृत्वी के बहाय सतह को मुखे तहा चार भागों में बाठ सकते हैं एक स्थल मंडल, लाइथोसफेर, दो जल मंडल, हाइडोसफेर, तीन वायूमंडल, एक्मोसफेर, चार जैवमंडल, बायोसफेर अच इस्थल मंडल प्रित्वी के संपूर्ण भाईय परत जिस पर महाद्वीप एवं महासागर स्थित हैं स्थर मंडल कहलाती है प्रित्वी के कुल 39 प्रतीशत भाग पर स्थल तथा 71 प्रतीशत भाग पर जल है प्रित्वी के उत्तरी गोलार्थ का 61 प्रतीशत तता दक्षिनी गोलार्थ के 81 प्रतीशत एक्षेत्रफल में जल का सामराज है प्रित्वी पर अधिक्तम उचाई माउंट एवरेस्ट 8,850 मीटर की तता अधिक्तम गहराई मेरियाना गर्थ 11,033 मीटर की है इस प्रकार प्रित्वी की अधिक्तम उचाई एवर अधिक्तम गहराई में लगबग 20 किलो मीटर का अंतर है प्रित्वी की सतह के कठोर भाग को चठान खहते हैं जो प्रित्वी की बहरी परत की संरचना की मूल भूत एकाया है पुत्पत्ति के आधार पर ये तीन प्रकार की होती है एक आग्निय, आइग्नियोस, दो अवसादी, सीडियमेंट्री, तीन कायांतरित मेटा मॉरफिक, एक आग्निय चठान, आइजनोस, रॉक, ये मैगमा या लावा के जमने से बनती हैं जैसे ग्रिनाइट, बैसाल्ट, पैगमाटाइच, टाइरुराइच, ग्रेबो, आदी प्रिष्ट 113 अग्निय चठान, स्थूल, परत रहित, कठोर, संगनन, एवं, जिवाश में रहित होती हैं, आर्थिक रूप से ये बहुती संपन चठान हैं, इसमें चुमबकिये लोहा, निकल, तांबा, सीसा, जस्ता, क्रोमाइट, मैगनीज, सोना तथा प्लेटिनम पाय जाते हैं, बै मैगमा के ठंडा होकर ठोस रूप धारन करने से विबने प्रकार के आग्निय चठानी पिंड बनते हैं, इनका नामकरन इनके आकार, रूप, स्थिती तथा आसपास पाय जाने वाली चठानों के आधार पर किया जाता है, अधिकान चठानी पिंड अंतरवेदी आग्निय च चठानों से बनता है, वास्ता में ये एक पाताली पिंड है, ये एक बड़े गुंबत के आकार का होता है, जिसके किनारे खड़े होते हैं, इसका उपरी तल विशम होता है, ये मूल तहा ग्रेन आइट से बनता है, स्रयुक्त राजे अमेरिका का इदाहो बैथोलित 40,000 वर किलोमीटर से कम होता है, तीन, लैकोलित, जब मैगमा उपर की परत को जोर से उपर को उठता है, और गुंबत कार रूप में जम जाता है, तो इसे लैकोलित कहते हैं, मैगमा के तेजी से उपर उठने के कारण ये गुंबत कार ठोस्पिंड छत्रिनूमा दिखाई देता है उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी भाग में लैकॉलित के कई उधारन मिलते हैं नोट लैकॉलित बहिरवेधी जुआला मुकी परवत का ही एक अंतरवेधी प्रतिरूप है चार लैकॉलित जब मैगमा जम कर तश्टरी रूमा आकार ग्रहिंट कर लेता है तो उसे लैकॉलित खहते हैं लैकॉलित दक्षिन अमेरिका में मिलते हैं पांच फैकॉलित जब मैगमा लहरदार आकरी में जमता है तो फैकॉलित खेलाता है 6. सिल जब मैगमा बूप्रिष्ट के समानांतर पड़तों में फैल का जमता है तो उसे सिल कहते हैं इसके मोटाई एक मीटर से लेकर सेकड़ों मीटर तक होती है 36 गर तथा जारखंड में सिल पाए जाते हैं एक मीटर से कम मोटाई वाले सिल को शीट कहते हैं 7. डाइक जब मैगमा किसी लंबबद दरार में जमता है तो डाइक कहलाता है जारखंड के सिंग भूम जिले में अनेक डाइक दिखाई देते हैं 2. अफसादी चटान सीडियम एंटरी रॉक प्रकर्टी के कारकों द्वारा निर्मित चोटी-चोटी चटाने किसी स्थान पर जमा हो जाती है और बात के काल में दबाव का रासायनिक प्रतिक्रिया या अन्यकारणों के द्वारा परद जैसी चोस रूप में निर्मित हो जाती है इन्हें ही अफसादी चटान कहते हैं जैसे बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, स्लेट, कांगलो मेरेट नमकी चटान एवं शेल खरी आदी अफसादी चटाने परदार होती है इन में वनस्मती एवं जीव जन्तूओं का जीवाश में पाया जाता है इन चटानों में लोह अयस्क, फास्पेट, कोईला एवं सीमेंट बनाने की चटाने पाय जाती हैं खनिस तेल अफसादी चटानों में पाय जाता है आप प्रवेश्य चटानों को दो पर्टों के बीच यदि प्रवेश्य शैल की परत आ जाये तो खनिस तेल के लिए अनुकूल स्थिती पैदा हो जाती है दामोदर महनदी तथा गोदावरी नदी बेसिनों की अफसादी चटानों में कोईला पाया जाता है आगरा का किला तथा दिल्ली का लाल किला बलुआ पत्थर नामक अफसादी चटानों का बना है कायांतरत चटान मेटामोर्फिक रॉक ताप दाब एवं रासाइनी क्रियाओं की कारण आगनिय एवं अफसादी चटानों से कायांतरत चटान का निर्मान होता है प्रिष्ट एक्सो चौदा, प्रिटानो का रूपांत्रण, आग्निय और कायंत्रित, ग्रिनाइट, कायंत्रित नीस, साइनाइट, कायंत्रित, साइनाइट नीस, आग्निय ग्रेवो, कायंत्रित सर्पेंटाइन, आग्निय बेसाल्ट, कायंत्रित सिस्ट, आग्निय बिटुम ज्वाला मुखी ज्वाला मुखी वॉलकेनों भूपटल पर वो प्राकर्टिक छेद यादरार है जिसे होकर प्रत्वी का प्रिगला पदार्थ लावा, राक, भाब तदा अन्य गैसे बाहर निकलती हैं बाहर हवा में उड़ा हुआ लावा शीगरी ठंडा होकर छोटे डोस टुकडों में प्रित या शांत ज्वाला मुखी एक्टिव वॉलकेनों इसमें अक्सर उद्गार होता है वर्तवान समय में विश्व में सक्रिय ज्वाला मुख्यों की संख्या 500 है इनमें प्रमुक है इटली का एटना तथा स्ट्रामबोली मेक्सिको उत्तर अमेरिका में स्थित कॉलिमा ज्वाला मुखी बहुत ही सक्लिय ज्वाला मुखी है इसमें 40 बार से अधिक बार उद्गार हो चुका है स्ट्रामबोली वुमद्य सागरी में सिसली के उत्तर में लिपारिद वीपर अवस्तित है इसमें सदा प्रजुलित गैस निकला करती है जिसे आसपास का भाग प्रक प्रकाशित रहता है इस कारण इस ज्वाला मुखी को वुमद्य सागर का प्रकाश स्टंब कहते हैं प्रसुप्त ज्वाला मुखी जिसमें निकट अतीत में उद्गार नहीं हुआ है लेकिन इसमें कभी भी उद्गार हो सकता है इसके उधारण है विसूबियस वुमद्य स हुआ है और जिसमें पुन्हा उद्गार होने की संभावना नहीं हो इसकी उधारन है कोहो सुल्तान एवं देमवन इरान पोपा म्यानवार किली मंजारो अफ्रीका चिम बराजो उदक्षिन अमेरिका कुल सक्रिय ज्वालमुखी का अधिकांश फ्रशांत महसागर के तर्किय पर स्थित है अस्ट्रेलिया महादवीब में एक भी ज्वालमुखी नहीं है गेसर बहुत से ज्वालमुखी क्षित्रों में उदकार के समय दरारों तथा सुराखों से होकर जल तथा वार्ष को कुछ अधिक उजाई तक निकलने लगते हैं इसी को गेसर कहा जाता है जैसे ओल्ड फेटपोल के सर ये यूएसो के येलो स्टोन पार्क में है इसमें प्रते एक मिनट उद्गार होता रहता है विश्व का सबसे उचा ज्वालमुखी परवत कोटा पैक्सी एकवेडोर है जिसकी उचाई उनीस हजार जैसो तेरह फीट है विश्व की सबसे उचाई प पर इस्थित शान्त जवालमुखी एक आंक गुवा एंडीज परवतमाला पर ही इस्थित है जिसकी उचाई 6906 मीटर है प्रिश्ट 115 भूकंप वुगर्व शास्त्र की एक विशेश शाखा जिसमें भूकंपों का अध्यन किया जाता है सस्मो लॉजी कहलाता है वूकंप अर्थक्वेक की तीवरता की माप विक्टर पैमाने पर की जाती है वूकंप की तीवरता मापने वाली विक्टर स्केल कास्क विकास अमेरिकी वेग्यानिक चार्ल्स विक्टर द्वारा 1935 में की गई थी इस स्केल पर 2.00 या 3.00 की तीवरता का अर्थ हलका वूकंप होता है जबकि 6.2 की तीवरिता कार्थ शक्तिशाली भुकंप होता है भुकंप में तीन तरह के कमपन होते हैं एक प्राथमिक तरंग प्रामरी वेब ये तरंग पृत्वी के अंदर प्रतेक माध्यम से होकर गुजरती है इसकी ओसत में एक 8 km पती सेकिन होती है ये गती सभी तरंगों से अधिक होती है जिससे ये तरंगे किसी भी स्थान पर सबसे पहले पहुचती है इन्हे अनुप्रस्त तरंगे भी कहते हैं ये तरंग केवल धोस माध्यम से होकर गुजरती है इसकी ओसत वेग 4 km पती सेकिन होती है 3. L तरंगे, L waves, इन्हें धरातलिय या लंबी तरंगों के नाम से भी पुकारा जाता है, इन तरंगों के खोज HD love ने की थी, कई बार इन्हें love waves के नाम से भी पुकारा जाता है, इनका अन्य नाम R waves, Raylights waves है, ये तरंगे मुख्यताह धरातल तक ही सीमित रहती है, ये टोस तरल तथा गैस तीनों माध्यमों में से गुजर सकती है, इसकी 1.5-3 किलोमीटर प्रती सेकंड है, वुकंपी तरंगों को सिस्मोग्राफ नामक यंत्रद्वारा रेखांकित किया जाता है, इससे इनके वहवार की संबंध में निमनलिके तर्थ्य निखलते हैं, एक, सभी वुक आथमिक तरंगे ही प्रत्वी के केंद्री भाग से गुजर सकती है, परन्तों वहाँ पर उनका वएक कम हो जाता है, तीन, गौड तरंगे द्रफ पदार्थ में से नहीं गुजर सकती, चार, एल तरंगे कीवल धरातल के पास ही चलती है, पांच, विविन ववमाध्यमों मे से गुजरते समय ये तरंगे परावर्तित तथा आप वर्तित होती है, केंद्र, वुकंप के उद्भव स्थान को उसका केंद्र बहर कहते है, वुकंप के केंद्र के निकट P, S तथा L तीरो प्रकार की तरंगे पहुँचती है, प्रित्वी के बीतरी भागों में ये के लुप्थ हो जाती है और पी तरंगे अपवर्थित हो जाती है इस कारण भूकंप के केंद्र से 11,000 किलोमीटर के बाद लगबग 5,000 किलोमीटर दर कोई भी तरंग नहीं पहुंसती है इस इक्षेत्र को छायक्षेत्र शेडो जोन कहा जाता है अधी केंद्र एपी सेंटर भूकंप के केंद्र के ठीक उपर प्रित्वी की सतह परस्थित बिंदु को भूकंप का अधी केंद्र खहते हैं अंतह सागरी भूकंपों द्वरा उत्पर लेहरों को जापान में सुनामी कहा जाता है विबिन स्थलाकृतियां निर्मान की आधार पर स्थलाकृतियां प्रवत के लाते हैं बीच में धसे भाग को ग्रिफ्ट घाटी कहते हैं इन परवतों की शीच समतल पर तथा किनारे तीवर भ्रण्ष कागारों से सीमित होते हैं इस प्रकार के परवत की उधारन है वाजजेस्ट फ्लांस ब्लैक फॉरेस्ट जर्मनी सौल्ट रेंज पाकस्त नोट विश्व की सबसे लंबी रिफ्ट घाटी जॉर्डन नदी की घाटी है जो लाल सागर की बेसिन से होती हुई जेंबजी नदी तक 4800 किलोमीटर लंबी है प्रिष्ट 116 बी अवशिष्ट परवत रेजिडियूल माउंटेन ये परवत चट्टानों के अपरदन के पलसुरूप निलमित होते हैं जैसे विंद्याचल एवम सत्पुडा नेलगीरी पारसरनात राजमहल की पहाडियां भारत सियरा स्पेन गैसा एवम भूटे अमेरिका सी संचित परवत एक्यूमिलेटिड माउंटेन भूपडल पर मिट्टी, बालू, कंकर, पत्थर, लावा के एक स्थान पर जमा होते रहने के कारण बनने वाला परवत रेगिस्तान में बनने वाले बालू के स्थूप इसी श्रेणी में आते हैं वलित परवत फोल्ड माउंटेन ये प्रित्वे के आंतरिक शक्तियों से धरातल की चट्टानों के मुड़ जाने से बढ़ते हैं ये लहरदार परवत हैं जिन पर असंग के अपनतियां और अभी नीतियां होती हैं जैसे हिमाले, आलपस, यूराल, रॉकीज, एंडीज परवत निर्बान के विभिन सिधान्त, भू संतती का सिधान्त, कोबर, तापिय संकुचन सिधान्त, जैफीज, महदवीपे फिसलन सिधान्त, डेली, महदवीपे विस्थापन सिधान्त, वेगिनर, समवेहन तरंग सिधान्त, होम्स, रेडियो एक्टिविटी सिधान्त, जोली प्रेट वी वर्तनिक सिधान हैरी हैस मैकिंजी पाकर मौर्गन आदी जहां आज हिमाले परवत खड़ा है वहां किसी समय में टेथिस सागर नामक विशाल भू अभी नीती अथवा भू द्रोडी थी दक्षिन पठार के उत्तर की ओर विस्थापन के कारण टेथिस साग का सबसे उचा परवत हिमाले का निर्बान हुआ भारत का अरावली परवत विश्व के सबसे पुराने वलित परवतों में गिना जाता है इसकी सबसे उची चोटी बाउं टाबू के निकट गुरू शिखर है जिसकी समुद्रतल से उचाई 1722 मीटर है कुछ विद्वान अर समानता पठार की उचाई 300 से 500 फीट होती है कुछ अधिक उचाई वाला पठार है तिब्बत का पठार 16,000 फीट बोलीविया का पठार 12,000 फीट कोलंबिया का पठार 7,800 फीट पठार निम्न प्रकार के होते हैं अंतर परवत्य पठार परवत मालाओं के बीच बने पठार बी परवत पठार परवत तल और मैदान के बीच उठे समतल भाग सी महदवीप ये पठार जब प्रत्वी के बीटर जमक लेखोलित भूप रिष्ट के अपरदन के कारण सतह पर उभराते हैं तब ऐसे कट पठा बनते हैं जैसे दक्षिन का पठार दी तट्य पठार समुद्र के तट्य भाग में स्थित पठार ई गुंबदा कार पठार चलन क्रिया के फलसुरूप निर्मित पठार जैसे रामगर्ड गुंबद भारत तीन मैदान प्लेन पांसो फीट से कम उचाए वाले भूप रिष मैदान हवा द्वारा उड़ाकर लाए गए मिट्टी एवं बालों के कड़ों से निर्मित होता है बी कार्स्ट मैदान चुने पत्थर की चट्टानों के गुलने से निर्मित चट्टान सी संप्राय मैदान समुद्रतल के निकट स्थित मैदान जिनका निर्मान नदियों के अपर्दन के फलसुरूप होता है डी ग्लेशियल मैदान हिमके जमाफ के कारण निर्मित दलदली मैदान जहां केवल वन ही पाय जाते हैं प्रिष्ट 117 ए लेगिस्तानी मैदान वर्षा के कारण बनी नदियों के बहने के फलसुरूप इसका निर्माण होता है दो निक्षे पात्मक मैदान नदी निक्षे द्वारा बड़े-बड़े मैदानों का निर्माण होता है इसमें गंगा, सतलच, मिसिसिपी एवं वांगों के मैदान प्रमुख है इस प्रकार की मैदानों में जलोड का मैदान, डेल्टा का मैदान प्रमुक है बिन बिन कारकों द्वारा निर्मित स्थालाकृती, एक भूमिगत जल्द्वारा निर्मित स्थालाकृती, एक उत्सरुत कुवां, आर्टिशन वेल, दो गीजर, तीन घोल रंद्र, चार डॉलाइन, पांच कार्स्ट जील, चै युवाला, साथ पोल्यो, आठ कंद्रा, नौ स्टेलक्ताइट, तस स्टेलमेगमाइट, नौ, लैपीज, नौ, सरवादिक उत्त्रुत कुवां आस्टेलिया में पाय जाता है, दो सागरिय जल्द्वारा निर्मित स्थालाकृती, एक सर्ख, दो वेला चली, तीन तंगारिका, चार पुलिन, पांच हुक, छै लूप, सा साथ ब्रमलिन, आर्ट केम आदी, चार पवन द्वारा निर्मित स्थालाकृती, एक जियोगेन, दो याडंग, तीन इंसेल वर्ग, चार छटरक, पांच प्लेयाप, छै लैगून, साथ बर्खान, आर्ट लोएस, पांच समुंद्री तरंग द्वारा निर्मित स्थालाकृ इस प्रकार का वन विश्वत रेखिये प्रदेश और उश्ने कटीबंद्य प्रदेशों में पाए जाते हैं, जहां 200 cm अधिक वर्शा होती है, यहां पेडों की पतियां चौड़ी होती है, बी उश्ने कटीबंद्य अर्ध पत जड़वन, ट्रॉपिकल सेमी डेसिडियोस 150 cm से कम वर्शा प्राप्त करने वाला वन, साल, सागवान एवंबास आदी इसी वन में पाए जाते हैं, इन वनों में वर्ख्ष और ज़ाडियों का मिश्नन होता है, जैतून, कार्क तथा ओक यहां के मुक्चे वर्ख्ष हैं, यह सदाबाहर वन है, इस वन के वर्ख्ष की पत्तियां नुकीली होती है, यह बर्व से ढगा रहता है, गर्मी में यहां मास तथा लाइके इन उकते हैं, इफ परवती वन, यहां चोड़ी पत्ति वाले शकूधारी वर्ख्ष पाए जाते हैं, गास के मैदान, गास भूमियों को दो वर्गों में विभाजित किया गया इसे अलग-अलग बेशों में अलग-अलग नाम से जाना जाता है, जैसे सवाना, अफ्रीका, कंपोज, ब्राजील, लानोस, वेनिजुईला वा कोलंबिया, बी, शितोषन, कटिबंधिये घास, भूमिया, इसे निम्न नाम से जाना जाता है, प्रियरी संयुक्तिराश्ट् पंपास, अर्जेंटीना, वेल्ट, दक्षिन, अफ्रीका, डाउंस, आस्ट्रेलिया, स्टेपी, एशिया, यूक्रेन, रूस, जीन, के, मंचूरिया, प्रदेश 6. महाद्वीप प्रिथ्वी पर भूभाग की सबसे बड़ी एकाई को महाद्वीप जहते हैं, संपूर्ण प्रिथ्वी का स्थलक्षेत्र, साथ महाद्वीपों में बटा है, एक एशिया, दो यूरोप, तीन उत्तरी अमेरिका, चार दक्षिनी अमेरिका, पाँच, अफ्रीका, छे एशिया, शब्द की उत्पर्ती हिब्रो भाषा के आसू से हुई है, जिसका शाब्दिकर्थ उदित सूर्य से है, ये संसार का सबसे बड़ा महद्वीप है, संपूर्ण विश्व का 30 प्रतीशत, यहां विश्व की लगबग 60 प्रतीशत जनसंख्या, सरवादिक जनसंख् महद्वीप निवास करती है, प्रिष्ट 118, एशिया में विश्व का सबसे उचा परवत शिखर हिमालय परवत माला श्रेनी का माउंट एवरिस्ट 8,850 मीटर है, जो नेपाल में स्थित है, जहां इसे सागरमाथा के नाम से जानते हैं, विश्व का सरवादिक विस्तृत पठार तिब्बत का पठार है, जो मध्य एशिया में दो लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत है, एशिया में विश्व का सबसे उचा पठार पामीर है, जिसकी उचाई 4875 मीटर है, इसी कारण पामीर को विश्व की छत, रूफ ऑफ दी वर्ल्ड कहते हैं, एशिया में सबसे लंबी नदी यांगसी तथा अधिकतम गहराई मृत सागर 377 मीटर की है, एशिया में फिलिपिन्स ड्वीप सम्भू के पास विश्व का सबसे गहरा सागरिय गर्थ, प्रशान्त महसागर में मेरियाना गर्थ 11,033 मीटर गहरा है, विश्व की सबसे गहर जील आंदरिक सागर कैस्पियन सागर जिसकी किलोमीटर 37,1800 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विस्तरत एशिया महदवेश में स्थित है, एशिया में विश्व की सबसे अधिक उचाई पर स्थित खारे पानी की जील पैगांग जील जो की 4,267 मीटर उचा लदाक वा तिब मिली मीटर में घाले भारत में है, इससे पहले चेरापुंजी सरवाधिक वर्षा वाला स्थान था, एशिया में विश्व का सबसे लंबा रेलवी प्लेटफार्म खड़कपूर पश्रिम बंगाल भारत में स्थित है, इसकी लंबाई 1072.5 मीटर है, एशिया महदवीप में स्थित चीन विश्व का सरवाधिक मचली पकड़ने वाला देश है, विश्व का सरवाधिक सवाचार पत्र पढ़ने वाला देश होंग कॉंग है, विश्व का सरवाधिक गड़ाग घर वाला देश भारत है, प्रशांत महासागर में गिरने वाली एशिया की प्रमुख माउंट एवरेस्ट से संबंदित कुछ तथ्य माउंट एवरेस्ट का नाम ततकालिन भारत की महा सर्वेक्षक सर्जॉर्ज एवरेस्ट के नाम पर पढ़ा जिन्होंने एवरेस्ट की आवस्थिती का पता लगाया है वो 1830 से 1843 एवरेस्ट तक भारत के महा सर्वेक्षक रहे विकत में माउंट एवरेस्ट को चोटी पंद्रह कहा जाता था एवरेस्ट की स्थिती देशांतर से 86 डिग्री 55 मिनट 40 सेकिंड पूर्व एवं अक्षांच 27 डिग्री 69 मिनट 16 सेकिंड उत्तर परवत्माला के आसपास के विभिन स्थलो के औसत मापन द्वारा 1954 एवरेस्ट उचाई 8848 मीटर आगी गई थी नैशनल जियोग्राफिक सोसाइटी में जीपियस उग्रह के उपियोग द्वारा पांच मई 1999 एवरेस्ट की उचाई 8845 मीटर होने की पुष्टी की है माउंट एवरेस्ट को तिबद में कोमो लंगमा बर्व की देवी तथा नेपाल में सागर माथा ब्रहमान की माता कहते हैं इसे प्रत्वी का तीसरा द्रुव भी कहा जाता है एंडबंड हिलेरी और तेंसिंग नौरेगे 1903 में माउंट एवरेस्ट की चोटी पर पहुँचे थे जुंको तबई जापान पहली महिला है जो एवरेस्ट पर चड़ी है 1975 इसवी को बच्छिंद्रपाल पहली भारती महिला है जो 1984 में एवरेस्ट की शिखर पर पहुची अप्पा शेर्पा नेपाल सरवादिक 19 बार मई 2009 एवरेस्ट पर पहुचने में सपल हुए अमेरिका के टॉम बाइट तेकर पहले विकलांग रत्पी थे पृत्रिम टांग जो 1998 में एवरेस्ट की शिखर पर पहुचे प्रिष्ट 119 हुमद्य सागरिय जलवाईयों के एशियाई देश साइपरस, जॉर्डन, टर्की, इसराइल, लेबनान आदी एशिया में सरवादिक जूट एवम गर्ना उतपादक देश, क्रमशा, बांगलादेश एवम भारत है एशिया में सरवादिक जलविद्यूत का विकास जापान में हुआ एशिया का सबसे घना प्रसे बसादवी जावा है एशिया का सबसे बड़ा रेल मार्क प्रांस साइबेरियन रेल है ये लेनिंग्राट से ब्लीडी वोस्टक तक जाता है इसकी लंबाई 9,438 किलोमीटर है एशिया का सबसे बड़ा रबर उतपादक वार्निरिया तक देश थाइलेंड, मलेशिया और इंडोनेशिया है एशिया में विश्व का सरवादिक प्राकरतिक रवर उतपादक करने वाला देश थाइलेंड है एशिया का सबसे अधिक तिन उतपादक देश मलेशिया है एशिया का सबसे गर्म नगर जैकोबाबाद पाकिस्तान है लाल सागर एवं भूमध्य सागर को जोडने वाली नहर सुएज नहर है एशिया में विश्व का सरवादिक जलियान बनाने वाला देश जापान है आर्कटिक एवं प्रशांत महासागर को जोडने वाला जल डमरूमध्य बेरिंग जल्डवरुमध्य अलासका एवं कम चटका महद्वीप प्राइद्वीप के बीच है जापान का नागासा की शहर क्यूशु द्वीप पर स्थित है वेरिंग जलसंदी अंतुराश्टर तिथी रेखा के समनान पर स्थित है विश्व में सिचाई नहरों का सबसे बड़ा जाल पाकिस्तान में है मियामार अपने सुंदर बौधी मंदिरों के लिए प्रसद है काकेशिस परवत एशिया महद्वीप को यूरोब से प्रतक करता है इस महद्वीप में 46 देश है यूरोब महद्वीप एक्षेतरपल की दिश्टी से उस्ट्रेलिया को छोड़कर अन्यसभी महद्वीपों से छोटा है यूरोब महद्वीप उत्तर में उत्तरी धुर्व सागर दक्षिन में भूमध्य सागर और काला सागर तथा पश्चिम में अंध महसागर से गिरा है यूरोब का सरवोच शिखर एल बॉर्ज 5,642 मीटर लूस में स्थित है यूरोब महद्वीप की सरवादिक्स महद्वपुन नदी देन्यूब 2,842 किलो मीटर लंबी आस्ट्रिया, बुल्गारिया, चेक, स्लोबाकिया, यूगोसलाविया और रूमानिया से होकर बहती हुई यूक्रेन की सीमा के निकट काला सागर में गिरती है लेन्यूब नदी के तरद पर वुडापेस्ट, बुखारेस्ट, वियाना और बेलग्रेट बंदर का हस्तित है यूरोब महाद्वीप का सबसे बड़ा नगर लंदन है जो टेंस नदी के तरद पर बसा है फ्रांस की राजदानी पेरिस है जो सीन नदी के दड़ पर बसा है ये विश्व का सुन्दर नगर माना जाता है इसे फैशन की नगरी भी कहा जाता है यूरोप के यूगरेन रगड राजे विश्व का प्रमुग गेहू उत्पादक इक्षेतर है जो विश्व का अन्न भंडार या रोटी की डलिया कहलाता है इटली विश्व का सरवादिक अंगूर बाजेतून उत्पादक देश है राइन नदी का जलमार्ग यूरोप का सरवादिक व्यस्त अतहस तरिये जलमार्ग है यूरोप का सबसे महत्पून रेलमार्ग औरियन्ट रेलमार्ग है जो फ्रांस के पैरिस नगर से टर्की के कु संद्रियों का देश भी कहा जाता है के अधिकान देश को तीन और से सागरो द्वारा गिरा होने के कारण प्राद्वीपों का महधुईप कहा जाता है क्रस्ट 120 मी है यहां हिमाले की तरह अलपस परवत देश एंगलिश चैनल फ्रांस के युनाटिट किंगम से अलग करता है, फ्रांस को वाइन यार्ड और नार्वे को फ्यॉर्ड तर्टो का देश कहते हैं, यूरोप में जल विद्यूत का सरवाधिक विकास इटली एमम स्वीडन में हुआ है, डोबर जल डमरू मद्य से जाने वाली एक सुनंग यूनाइटिट किंग्डम और फ्रांस को जोड़ती है, गल्फ स्ट्रीम जलधारा यूरोप का गर्म कंबल वर्म ब्लैंकेट आफ यूरप के उपराम से जाना जाता है, स्वीजलेंड को यूरोप का खेल का मैदान प्लेग्रांट आफ यूरप कहा जाता है, नीदलेंड ने उत्तरी सागर के तड़ के साथ 3 किलोमेटर अल्बी है, आल्पस परवत का सरवाधिक विस्थार स्वीजलेंड में है, स्वीजलेंड और इटली के बीच office लंडन एवं पेरिस को जोड़ता है, पाओ नदी को इटली की गंगा कहा जाता है, उत्तरी अमेरिका उत्तर अमेरिका विश्व का तीसरा बड़ा महाद्वीब है उसका क्षेत्र फल दो करोड बैयालिस लाग पच्छपन हजार वर्ग किलोमीटर है उत्तर अमेरिका मध्यामेरिका एमम केरेबियन सागरी एक शेत्र में कुल उन्तीस देश हैं उत्तरी अमेरिका की कोच 1492 एस्वी में कोलंबस द्वारा की गई थी अतह इसे नई दुनिया न्यू वर्ल्ड कहा जाता है सौ डिग्री पश्चिमी देशांतर देखा इस महादेश के मध्य से गुजरती है उत्तरी अमेरिका का नाम अमेरिगो वेस्पुसी नामक साहसी यात्री के नाम पर अमेरिका बड़ा परनामा नहर उत्तरी अमेरिका तथा दक्षिनी अमेरिका को जोड़ती है जिसे आंद्र तथा प्रशान्त महासागरों के बीट जहाजों का यातायात सुगम हो गया है उत्तरी अमेरिका का उच्चितम परवच्षिखर माउंट मैकिनले 6194 मीटर अलास्का में है उत्तरी अमेरिका महादेश में रेड इंडियन और निग्रो नामक प्रमुख जन्जातिया निवास करती है उत्तरी अमेरिका के पूरवी तट पर न्यू फाउंड लेंड के दक्षिनी पश्चिमी तट ये भाग को ग्रेंड बैंक कहते हैं यी मतस्ये पालन का प्रमुख केंद्र है शैब्त राजबी अमेरिका के दक्षिनपूर भी तट मेक्सिको को खाडी पर चलने वाला चक्रवात हरीकैन और तारेव धो कहलाते हैं उत्तरी अमेरिका के शितोष्न घास के मैदान प्रियरी कहलाते हैं सेयुक्त राज्य अमेरिका को ड्रेट ट्राइट प्रमुखकार उद्योग का केंद्र है कनाडा का मॉन्ट्रियल कागज उद्योग के लिए विश्व पसद है कनाडा विश्व में सरवाधिक कागज उत्पादत करने वाला देश है सेयुक्त राज्य अमेरिका विश्व का सर स्थित्ष अजिए सबसे बड़ा पार्ख है जो उत्तरी अमेरिका महादवीब में ही इस्थित है यह अलबर्टा प्रांत में स्थित्ष है उत्तरी अमेरिका के न्यू यॉक सिटी में Grand Central Terminal विश्व का सबसे बड़ा स्टेशन है विश्व की विख्यात मक्का मंडी सेंट लुइस नगर में स्थित है सेंट राज अमेरिका का एस्ट्रो डोम गुंबज विश्व का सरवादिक बड़ा गुंबज है न्यू यॉक में स्थित अमेरिकन मुजियम ऑफ नेचरल हिस्वी विश्व का सबसे बड़ा अजायब खर है उत्तरी अमेरिका में स्थित सूपीरियर जील विश्व की सबसे बड़ी ताजे जलकी जील है सयुक्त राज अमेरिका के व्रशिमी भाग में नमकीन पानी का जील, Great Salt Lake स्थित है ये सयुक्त राज अमेरिका के युटाहा राज्य में स्थित है अमेरिका की सेंट लॉरिंस नदी जीलों से मिलकर विश्व का सबसे लंबा आंतरिक जलमार्ग बनाती है न्यागरा प्रपात इरी तथा ओंटेरियो जील के मर्धि स्थित है कनाडा एवं USA की सीमा पर उत्तरी अमेरिका के पूर्वितर पर लेबराडोर ठंडी जलधारा एवं गल्फ स्ट्रीम गर्म जलधारा बहती है विश्व में गेहूं की मंडी के नाम से विख्यात नगर विनीपेग कनाडा है उत्तरी अमेरिका के दो उत्तर परवती पठार कॉलोरेडो पठार एवं मेक्सिको का पठार है रॉकी परवत की प्रमुक्ष्टेणिया है कास्केड, सियारा, नेवादा, कोस्ट रेंज, सियारा, मांद्रे फिल्म उद्धियों के लिए कैलिफोर्णिया का लॉस एंजिलस नगर विश्व प्रसिद है उत्तरी अमेरिका की प्रमुक्ष्टेणिया है रेड इंडियन, मेक्सिको, निग्रो, पश्चिमी दूइब सम्हूं संसार का सबसे बड़ा बंदरगाह न्यू यॉक है सयुक्त राज अमेरिका का राश्टे उद्यान है येलो स्टोन पार्व सयुक्त राज अमेरिका में स्थित अरिजोना तामरा उत्पादन के लिए प्रसिद है सयुक्त राज अमेरिका की लोहे की प्रसिद खान है मेसाबी खान सयुक्त राज अमेरिका की सोने की प्रसिद खान है होम स्टेक खान दक्षन टगोता राज्जे संसार में सोने की सबसे बड़ी खान ओंटेरियो कनाडा में है कनाडा में वायूयानों को जीलो और सागरों में जमी बर्फ पर भी उतार दिया जाता है क्योंकि यहां वायूयान को उतारना आसान है ब्लेक हिल, ब्लू हिल तथा ग्रीन हिल नामक पहाणिया स्योंक्त राज अमेरिका में स्थित है हवाई द्वीब सभू स्योंक्त राज अमेरिका की राजधानी होनुलूलू ओ आहू द्वीब पर स्थित है पनामा नहर के दो बंदरगह कोलन और पनामा है जन्संक्या की दृष्टी से उत्तरी अमेरिका का सबसे बड़ा नगर Mexico City है. दक्षिनी अमेरिका दक्षिन अमेरिका का अधिकांच विस्तार दक्षिनी गोलार्ध है ये विश्व का चौथा बड़ा महत्वीब है इसका क्षेत्रफल एक करोड़ सततर लाग अठानवे हजार पांत सो वर्ग किलोमीटर है इसमें पंदरह देश स्थित है भूमध्य मीटर उचाई पर है दक्षिनी अमेरिका के ब्राजील में भेहने वाली आमेजन नदी विश्व में आप्रभा क्षेत्र की दृष्टी से प्रथम नदी है और इस महादेश की सबसे लंपी नदी है वेरेजवीरा में कैरो नदी औरी निको नदी की साहय पर स्थित है एंज इस महादेश के बोलीविया राज्य की राजधानी लापाज विश्व की सबसे अधिक उचाई समुद्र तल से 3658 मीटर पर इस्थित राजधानी नगर है इस महादेश का सबसे बड़ा नगर लियोडी जैनेरो ब्राजील है दक्षिनी अमेरिका में ग्युयाना ब्राजील और पैटो गोनिया की पठार है दक्षिनी अमेरिका के अर्जंटीना में विस्त्रत घास के मैदान को पंपास कहते हैं दक्षिनी अमेरिका के वनोसे रबड सिंकोना चंदन कार्नोबा आधी वस्तुएं प्राप्त होती हैं दक्षिनी अमेरिका में अर्जंटीना सरवादि कोको उतपादक देश है विश्व में इसका दूसरा। अमेरिका का ब्राजील विश्व में सरवादिक कॉफी उतपादत करने वाला देश है। दक्षिन अमेरिका में ब्राजील सरवादिक सोयाबीन उत्पादक देश है विश्व में इसका दूसरा स्थान है दक्षिन अमेरिका में ब्राजील सरवादिक मैगनीज उत्पादक देश है विश्व में इसका तीसरा स्थान है चुकी कामाता तामभा खान डक्षिन अमेरिका के एंडीज परवत पर तीन हजार मीटर की उचाई पर है डक्षिन अमेरिका के सरवादिक मक्का उतपादक देश अर्जंटीना है सरवादिक कहवा उतपादक देश ब्राजील है और सरवादिक तेल उत्पादक देश वेनेजवीला और कोलंबिया तथा सरवादिक तामा उत्पादक देश चिली है एंडीज परवत की सबसे उची चोटी एक कांका गुआ उचाई 6960 मीटर है एंडीज विश्रो की सबसे लंबी परवतमाला है ये लगबख 7200 किलोमीटर लंबी है एंडीज के उत्तर पश्ची में आटा कमा मरुस्थल है डक्षिन अमेरिका के मद्यवर्दी भाग में ब्राजील के कहवा के बागों को पजेंडा कहते हैं अर्जंटीना के विशाल पश्चु फार्मों को एक टॉंचिया और यहां के पश्चु पालकों को गवां को कहते हैं पंपास को अर्जंटीना का हिर्दय कहते हैं, विश्व में कहवा का पातर बाजीर है और विश्व में कहवा की मंडी साओ पालो है, दक्षिन अमेरिका का कहवा निर्यात करने वाला प्रमुक सेंटास पतन है, अर्जंटीना का प्रमुक का पास उर्पादकिक शेद्र चैको क का मैदान है दक्षिनी अमेरिका का सरवादिक मचले पकड़ने वाला देश पेरू है विश्व का सबसे बड़ा मास नेरियातक देश अर्जेंटीना है दक्षिन अमेरिका का वो स्थान जहां जाड़ों में वर्शा होती है मध्य चिली दक्षिन अमेरिका का ओशन मरुस्तर पेंटागोनिया है ब्राजील का सांटोस बंदर्गाह कौफी बंदर्गाह के नाम से जाना जाता है दक्षिन अमेरिका सरवादिक नगरिकृत देश उरुगवे है अफ्रीका एशिया के बाद विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महादूी अफ्रीका है जो जिब्राल्टर जलसंदी द्वारा यूरोप से प्रथक होता है अफ्रीका के बुश्मैन कालाहारी पिग्मी कांगो बेसिन बद्दू सहारा मरुस्थल में मिलने वाली प्रमुग आदम जातिया है विश्व का सरवादिक गर्मस्थल अल अजीजिया है जो कि लीबिया अफ्रीका में ही स्थित है यहां अब तक सरवादिक तापमार 136 डिग्री फॉर्णाइट या 58 डिग्री सेल्सियस 13 सतंबर 1922 को रेकॉर्ड किया गया विश्व की सबसे लंबी नदी नील अफ्रीका महादवीप में ही भैती है अफ्रीका की कांगो नदी विश्वत रेखा को और लिमपोपो नदी मकर रेखा को दो बार काटी है अफ्रीका का जोहांसबर्ग नगर विश्व की प्रमुक्सवन उत्पादक नगरों में एक है अफ्रीका का ट्रांसवालक शेद्र जेबरा और जिराव जानवरों के लिए विश्व विख्यात है प्रिष्ट एक सो टेईस अफ्रीका के ओशन घास के मैदान सवाना और शित ओशन घास के मैदान वेल्ड कहलाते हैं अफ्रीका का सबसे लंबा रेलमार्ग केप काहिरा रेलमार्ग है जो दक्षिन अफ्रीका गडराज्य के कैप टाउन नगर से मिस्र के काहिरा नगर तक जाती है मिस्र में स्वेज नहर है जो लाल सागर को घुमध्य सागर से मिल लाती है इस नहर का निर्माण 1879 एसवी में किया गया जिसके कारण यूरोप से भारत आने में 7000 किलोमीटर दूरी की बचचत होती है इसकी लंबाई 168 किलोमीटर है मिस्र द्वारा 1956 एसवी में इस नहर का राश्ट्रे करण किया गया है अफ्रीका के कालाहारी मरुस्थल में शुतरमुर्ग नामक चिडिया मिलती है अफ्रीका में किंबरले खान दक्षिन अफ्रीका विश्र की सबसे बड़ी हीरे की खान है विश्र का सबसे विशाल हीरा 3106 कैरेट को दक्षिन अफ्रीका की प्रीमियर खान से जनवरी 1905 एसरी को सर्थावस कूलिनान नेख हो जा था इसलिए इसका नाम कुलिनान हीरा रखा गया अफरीका में विशो का सबसे विशाल मरुस्थल साहरा 84 लाख वर्ग किलूमीटर स्थित है चाड जील इस मरुस्थल में स्थित प्रमुग जील है अफरीका में अभी सीनिया का पठार वर दक्षिनी पठार अफरीका का पठार स्थित है दक्षिन अफरीका के जोहांस वर्ग को स्वर्ण नगर तथा किमबरले को हीरो का नगर कहा जाता है अफरीका में सरवादिक चाय उत्पादित करने वाला देश कीनिया है अफ्रीका में सर्वादिक जैतुन उर्पादित करने वाला देश त्यूनीशिया है स्टैनली जल्परपाद कांगो नदीपर और विक्टोरिया प्रपाद जांबेजी नदीपर स्थित है नील नदी का उदगमस्थल विक्टोरिया जीर है आसवान बांध नील नदी पर बना है नील नदी पर बसा सबसे बड़ा शहर काहिरा है दक्षिन अफ्रीका के छह देशों अंगोला, बोथसवाना, मोजांबिक, तंजानिया, जांबिया और जिंबावे को फ्रंट लाइन स्टेटस सीमावर्ती राज्य कहा जाता है हौर्न ओफ अफ्रीका, अफ्रीका के पूरविभाग को कहा जाता है इसमें मुख्य रूप से इथियोपिया, सोमालिया एवं जिबूती नामक देश आते हैं बुमध्य रेखा पर इस्थित, अफ्रीका महदवीब के देश है, गैबोन, कांगो गर्तंत्र, उगांडा, रवांडा, कीनिया तथा सोमालिया एंट वर्प नाइजीरिया है, अफ्रीका का सरवादिक नगरिक्रित देश लीबिया है, इस महदवीब में नाइजर नदी को पाम तेल की नदी कहा जाता है मिस्टर को एशिया और यूरोप महादवीब का जंक्षन कहा जाता है अफ्रीका ही एक मात्र ऐसा महादवीब है जिसमें से करकवा मकर दोनों रेखाएं गुजरती है कांगो देश को वनो का देश कहा जाता है विश्व में जल्विद्यूत शक्ति को संभावित इक्ष्णमता सबसे अधिक इसी देश में है किली मंजारों के पूर्वी ढलानों पर कहवा की क्रिशी छगा जंजाती द्वारा की जाती है प्रिश्ट 124 ऐस्ट्रेलिया औस्ट्रेलिया के खोज एबिल तस्समान 1642 इसवी में और कप्तान कुख 1669 इसवी ने की थी इस महदवीब में 22 देश है औस्ट्रेलिया के मूल निवासियों को एबो जिरिंस कहते हैं औस्ट्रेलिया और न्यूगिनी के बीच टॉरिस जलसंदी है आस्ट्रेलिया के प्रमुक परवत शरंखला ग्रेड डिवाइडिंग बेंज है इस परवत श्रेणी और महादवीब का सरवोच शिखर कोसियो यिसको 2228 मीटर उचा है आस्ट्रेलिया के विश्व विख्यात सोने की खाने कार गुली और कूल गाड़ी है आस्ट्रेलिया विश्व प्रसिद मेरिनो उन का प्रमुक उतपादक देश है ये विश्व में सरवादिक उन निर्यातक देश भी है आस्ट्रेलिया में वीडपालन केंद्रों पर काम करने वाले मजदूरों को जेकारों के नाम से जाना जाता है आस्ट्रेलिया के दक्षिन पूर्व में सित न्यूजिलेंड को दक्षिन का ब्रिटेन कहा जाता है। आस्ट्रेलिया का सबसे नंबा रेलमार्क आस्ट्रेलिया इट फ्रांस कॉंटिनेंटल रेलमार्क है जो पर्थ से सिड्नी के मध्य सित है। उस्ट्रेलिया विष्रों में सरवादिक बॉक्साइट उत्खनित करने वाला देश है जशता आयस उत्पादित करने में आस्ट्रेलिया का स्थान विष्रों में तीसरा है न्यूजेलंड में एमो और कोका बर्रा नामक पखाए जाते हैं आस्ट्रेलिया के पूर्वी तर्टियक शेत्र में प्रख्यात मूंगे की चटाने ग्रेट बेरियर रीव इस्तित है। आस्ट्रेलिया विश्व में सरवादिक सीसा अयस्क उत्खनित करने वाला देश है। ये सबसे चोटा महाद्वीब है जो दक्षिनिकोलार्द में स्थित है। आस्ट्रेलिया के उत्तरिक शेत्र का मैदान कारपेंट्रिया का मैदान कहलाता है। इस महाद्वीब का प्रमुक मरुस्तल है गिबसन और विक्टोरिया। अस्ट्रेलिया के प्रमुगेहूत पादक प्रविधेश हैं। न्यू साउथ विल्स एवं विक्टोरिया। अस्ट्रेलिया महाद्वीप के दा लेंड ओफ गोल्डन फ्रीस, लेंड ओफ कंगारू एवं प्यासी भूमी का देश कहा जाता है। विविन महाद्वीपों में विशिष्ट। महाद्वीप अफ्रीका सबसे बड़ा देश सुडान, सबसे चोटा देश मेयोटो, सबसे उचा परवत माउंट किली मंजारो 5895 मीटर, सबसे लंबी नदी नील, यहंतम विंदू, आसाई जील 156 मीटर। और महाद्वीप अंटाक्टिका सबसे बड़ा देश डैश, सबसे चोटा देश डैश, सबसे उचा परवत विंसन मार्शिफ, 5140 मीटर, सबसे लंबी नदी डैश, गहंतम विंदू, बेंडल ट्रेंच, 2853 मीटर। एशिया महाद्वीप, सबसे बड़ा देश, चीन, सबसे चोटा देश, मालदीप, सबसे उचा परवत, माउंट एविस्ट, 8850 मीटर, सबसे लंबी नदी यांग सी, गहंतम विंदू, डेड सी, 397 मीटर। उस्ट्रेलिया महाद्वीप, सबसे बड़ा देश, उस्ट्रेलिया, सबसे चोटा देश, नौरू, सबसे उचा परवत, माउंट कॉस्यूसको, 2228 मीटर, सबसे लंबी नदी मर्रे, गहंतम विंदू, आयर जील, 16 मीटर। महाद्वीप, यूरोप, सबसे बड़ा देश, रूस, सबसे चोटा देश, वैटिकन सिटी, सबसे उचा परवत, माउंट एलुबूस, 5642 मीटर, सबसे लंबी नदी डेन्यू, गहंतम विंदू, कैस्पियन सागर, 28 मीटर। उत्तर अमेरिका महाद्वीप, सबसे बड़ा देश, कनाड़ा, सबसे चोटा देश, सेंट पीरे, सबसे उचा परवत, माउंट मैकिनले, 6194 मीटर। सबसे लंबी नदी, मिसौरी, गहंतम विंदू, डेथ वैली, 86 मीटर। दक्षिन अमेरिका महाद्वीप, सबसे बड़ा देश, ब्राजील, सबसे छोटा देश, पॉक्लेंड द्वीप, सबसे उचा परवत, ओजस, डेल, सेलेडो, 7084 मीटर। सबसे लंबी नदी, आमेजन, गहंतम विंदू, वाल्डस पैनिन, 40 मीटर। प्रिष्ट 125 साथ, जल मंडल संपूर्ण प्रिथ्वी का 3 बटा 4 भाग, लगभग 71 प्रतीशत पर जल मंडल का वस्तार है प्रिथ्वी पर उपस्तित जल ही, कुल मातरा का जल महासागरों में है, जो खारा है जल राशी की मातर धाई प्रतीशत भाग ही स्वच्च जल या मीठा जल है महासागरे जल के दो महत्वपून गोण है, ताप्मान एवम लवन दाव जल मंडल हाइड्रो स्फेयर का वो बड़ा भाग जिसकी कोई निश्चत सीमा ना हो, महासागर ओशन कहलाता है सबसे बड़ा महासागर प्रशान्त महासागर है समुन्दर जल मंडल का वो बड़ा भाग जो तीन तरफ से जल से गिरा हो और एक तरफ महासागर में मिला हो समुन्दर कहलाता है खाडी, गल्फ समुद्र का स्थलिय भाग में प्रवेश कर जाने पर जो जल का खेतर बनता है उसे खाड़ी कहते हैं बे, इसका दो किनारा स्थिल से गिरा होता है एक तरफ टापूओं का समु होता है और दूसरी तरफ का मोहाना समुद्र से मिला होता है समान तहां महसागरी जल का तापमान लगवग 5 डिग्री से 33 डिग्री सेलसियस के बीच रहता है आकार में अंतर के कारण अटलांटिक महसागर में वाशिक तापांतर ब्रशांत महसागर की अपेक्षा अधिक होता है उत्तरी गोलार्द में दक्षिन गोलार्द की तुलनामी तापांतर अधिक होता है। लवन्टा को प्रती हजार में व्यक्त करते हैं, समुद्री जल की ओसत लवन्टा लगभग 35 प्रती हजार होती है। समान खारेपन वाले स्थानों को मिलाकर, खीजे गई रेखा को सम लवन्ट रेखा आइसो हैलाइन कहते हैं। 20-40 दिग्री उत्तरी अक्षांश और 10-30 दिग्री दक्षिन अक्षांशों के मध्य सबसे अधिक लवन्टा पाई जाती है। तुर्किय की वानजील की लवन्टा समीप स्थित मेरियाना गर्थ सबसे गहरा गर्थ है। इसके गहराई लगभग 11 km 11,033 मीटर है। इसे चैलेंजर गर्थ भी कहते हैं। कुछ महत्वपून गर्थ जलमागन उठ्थान का वो भाग जहां जल की गहराई चिछली होती है शोल कहलाता है यह प्रवाल से बना नहीं होता है ग्रेट बेरियर रीप यह उस्ट्रेलिया के कुईस्ट्लेंड के समीब संसार की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ती है यह प्रशांत महसागर में है प्रशांत महसागर यह अपने सल्लगर समुद्रों के साथ ध्रातल का एक बटा तीन भाग ध़ता है इसका क्षेत्रफल सोलह करोड सतावन लाग तेईस हजार साथ सो चालिस वर्ग किलोमीटर है इसकी आकरती त्रिभुजाकार एवब क्षेत्रफल संपूर स्थलके क्षेत्रफल से अधिक है प्रिष्ट 126 इसके शीर्ष बेरिंग जल्टमरू मध्य पर तधा आधार अंटाक्टिका महद्वीब पर है भूमधी रेखा पर इसकी लंबाई 16,000 किलोमीटर से भी अधिक है इसके पर्षे में में एशिया तधा औस्टेलिया महद्वीब पूरम में उत्तरी एवम दक्षिनी अमेरिका तधा दक्षिन में अंटाक्टिका महद्वीब है प्रवाल भितिया प्रशांत महसागर की प्रमुक विशेशना है इस विशाल महसागर में कुन मिराकर 2000 से भी अधिक दूइब है प्रशांत महसागर का अधिकांज तटवर्दी सागर पशिमी भाग में है इन में बेरिंग सागर, आखो टस्क सागर, जापान सागर, पीच सागर एवं पूर्वी चीन सागर आदी महत्वपूर्ण है पूर्व की और केवल केलिफोर्णिया की खाड़ी ही प्रसिद है, इसके बेसिंग की औस्त गहराई 7300 मीटर है अटलांटिक महसागर ये संपूर्ण संसार का छटा भाग है, इसका एक शेत्रिपल 8,29,63,800 वर्ग किलो मीटर है जो प्रशांत महसागर के लगभग आधा है, इसकी आकरती अंग्रेजी के S आकार से मिलती जुलती है इसके बश्चे में दोनों अमेरिका तथा पूरम में यूरोप और अफ्रीका दक्षिन में हैं अंटाक्तिका, उत्तर में ग्रीनलेंड, हर्चन की खाड़ी वाल्तिक सागर, उत्तरी सागर, मगन तर्ट पर सित है इस महसागर की सबसे महत्रपुन विशेष्टा, मध्य अटलांटिक कटक, मिड अटलांटिक रिज है ये उत्तर में आइसलेंड से दक्षिन में वोवेर द्वीप, तक लगभग 14,000 किलोमीटर लंबा तथा 4,000 मीटर उचा है ये एक जलमगन गटक है, तो भी इसकी अनेक चोटियां जल से उपर उठकर छोटे छोटे द्वीपों का रूप धारन कर गई है अजोर्स को पाइको द्वीप तधा केप बर्दे द्वीप इसके प्रमुक को धारन है, सबसे तीखी रोचोटी भूमद्य रेखा के निकट सेंट पॉल नामक द्वीप सम्हूगी है दक्षिन अट्लांटिक महसागर में बर्मुडा प्रवाल द्वीप एवं आ सेंसन ट्रिस्टा दी कानहा सेंट हेलना गुवा तधा बोवे द्वीप ज्वाला मुखी द्वीप है यह महसागर 55 डिगरी उत्तरी अक्षांश के पास अधिक चोड़ा हो जाता है जहां इसे टेलिग्राफिक पठार के नाम से पुकारा जाता है बुमद्य रेखा के निकट रोमांश गंभीर इसे दो भागों में बानता है उत्तरी भाग डॉलफिन इश्टेणी तथा दक्षिनी भाग का नाम चैलेंजर कटक है अट्लांटिक महासागर के तटो के साथ बेफिन की खाड़ी, हर्टसन की खाड़ी, उत्तरी सागर, बाल्टिक सागर, मेक्सिको की खाड़ी, भुमद्य सागर तथा कैरेबियन सागर, महत्वपून सागर है हिंद महासागर इसके उत्तर में एशिया महादवीब दक्षिन में अंटाक्टिका महादवीब पूर्व में आस्ट्रेलिया महादवीब तथा पश्टिम में अफ्रीका महादवीब है ये एक अर्ध महासागर है इसका कुल एक्षेतरफल साथ करोड़ चौतिस लाग पचीस हजार पांट सो वर्ग किलुमीटर है ये एक तरफ प्रशांत महासागर और दूसरी तरफ अट्लांटिक महासागर से मिला है करकर एखा इस महासागर की उत्तरी सीमा है इसमे भारत के दक्षिनी पश्टिमी तटके समीब लक्ष दूइब तथा मालदीव प्रवाल दूइबों की उधारन है मौरिशेज और रियू नियन दूइब ज्वाला मुखी प्रक्रिया से उत्पन दूइब है इस महासागर का सबसे बड़ा दूइब मेडा गासकर है मेडा गासकर के पूर्व में मौईशेज दूइब है इस महासागर में वास्तवित तटवरती सागर दो ही है वो है लाल सागर और फारस की खाड़ी अरब सागर तथा बंगाल की खाड़ी की गड़ना भी सागरों में ही की जाती है लेकिन ये हिंद महासागर की उत्तरी विस्तार मातरी ही है डियागो गर्सिया द्वीप इसी महासागर में है एक निश्चित दिशा में बहुत अधिक दूरी तक महासागरिय जल की एक विशाल जलराशी की प्रभा को महासागरिय जल्धारा कहते हैं ये धारा दो प्रकार की होती हैं गर्म जल्धारा और ठंडी जल्धारा गर्म जल्धारा निम्न अक्षांशों में उश्न कटीबंदों से उश्च सम्शितोष्ण और उपदुरूवय कटीबंदों की ओर बहने वाली जल्धाराओं को गर्म जल्धारा कहते हैं ये प्राया भूमद्य रेखा से धुरूबो की ओर चलती है इनके जल का तापमान मार्ग में आने वाले जल के तापमान से अधिक होता है पतह ये धाराएं जिन इक्षेत्रों में चलती हैं वहां का तापमान बढ़ा देती है प्रिष्ट 127 धंडी जल धारा उच्च अक्षा थापमान से अधित है ये प्राया द्रूबों से भूमद्य रेखा की ओर चलती है इनके जल के तापमान से कम होता है अधिक हर जिन इक्षेत्रों में चलती है वहां घटा देती है उत्तरी गुलार्द की जल धाराएं अपने दाइग और तृट तक्षिनी गोलार्थ की जल्धाराएं अपमें बाई और प्रवाहित होती है यह कारी ओलिस बल के प्रभाव से होता है महसागरी जल्धाराओं के संचरन को की सवानी वैवस्था का एक मातर प्रसिद अपवात हिंदी महसागर के उत्तरी भाग में पाया जाता है इस भाग में धाराओं की प्रवा की दिशा मांसूनी पवन की दिशा के साथ बदल जाती है गर्म जल्धाराएं ठंडे सागरों की ओर और ठंडी जल्धाराएं गर्म सागरों की ओर बहने लगती है प्रशांत महसागर की गर्म जल्धाराएं एक उत्तरी विशुवत रेखिये जल्धार दो क्यू रहा की जलढ्दारा 3 उत्तरि प्रशांत जलप्रभा चार अलास्का की जलढ्दारा 5 एलनिनो जलढ्दारा 6 सुषीमा की जलढ्दारा साथ दक्षिन विश्वत्ये treatment 건 आट पूर्वी ऑस्टेलिया की जलढ्दारा Pre विप्रीट विशुवत्य रेखिये जल्धारा प्रशांत महसागर की ठंडी जल्धारा हैं यूराइल विशुवत्य रेखिये जल्धारा दो कैलिफोर्निया की जल्धारा तीन हमबोल्ट या पेरुबियन की जल्धारा चार अंटाक्टिका की जल्धारा अट्लांटिक गर्म जल्धारः एक उत्तरीविश्वत रेकिए जल्धारा दो गल्फ स्ट्रीम जल्धारा तीन फ् SARIDA जल्धारा चार दक्शन विश्वतीवतीवर्णी चेज घ्र कई Movünüz बिदुटारा ठीक्लीन गेश्वत्ने की जल्धारा अट्लان्टिक महसागर की तंदी जल्धा दो बंगुएला की जल्धारा सतींडार 18 को फॉर्वी मरेंड की जल्धारा संठी जल्धारा से धियत partes लीख पॉक्राצ मिने समाकुरह काॡव हिए हिए ठंडी एंवंस्था संठी बंऄरा है वश्चिम एयुस्ट्रेलिया की जल्धारा नोड cute महसागर की ग्रीश्मकालिन मांसून की जल्धारा गर्म एवं परिवर्तन शील जल्धारा है एवं शीतकालिन मांसून प्रभाठंडी एवं परिवर्तन शील जल्धारा है सारगैसो सागर उत्तरी अट्लांटिक महसागर में 20 डिगरी से 40 डिगरी उत्तरी अक्षान्शो तथा 35 डिगरी पश्चिमी देशांतरों के मध्यें चारों और प्रवाहित होने वाली जल धाराओं के मध्य स्थित शांत एवं स्थिर जल के क्षेतर को सारगैसो सागर्व के नाम से जाना जाता है ये गल्फ स्पीम कानारी तथा उत्तरी विश्वतिय धाराओं की चकर की बीच स्थित शांत जल एक्षेतर है इसके तर्ट पर मोटी समंद्री घास तैरती है इस घास को पुर्तिकाली भाशा में सार गैमस कहते हैं इसके नाम पर ही इसका नाम सारगैसो सागर रखा गया है सारगैसंग जड़ विहीन घास है सारगैसो सागर क्षेतर पर लगभग 11,000 वर्ग किलोमीटर है सारगैसो सागर को सर्वपथम स्पेन के नाविकों ने देखा था सारगैसो सागर को महसागरी मरुस्थल के रूप में पहचाना जाता है प्रिष्ट 128 न्यूफाउंड लेंड के समीप भी कल्फ स्वीम एवं लेबराडोर जलधारा मिलती है न्यूफाउंड लेंड पर ही समुद्री मचली पकड़ने का प्रसद स्थान ग्रैंड बैंक स्थित है गर्म एवं ठंडी जलधारा जहां मिलती है वहां प्लैंकिटन नामग घास मिलती है जिससे उस स्थान पर मतस्यो द्योग अतियतिक विक्सत हुआ है जापान के निकट क्यूरो शिवो की गर्म धारा तथा ओई शिवो की ठंडी धारा के जल के मिलने से वहां पर घाना कुहासा चाया रहता है जवार भाटा जवार भाटा टाइट्स चंद्रमा एवं सूर्य की आकर्शन शक्तियों की कारण सागरी जल के उपर उठने तथा गिलने को जवार भाटा कहते हैं क्योंकि ये सूर्य की तुलना में पृत्वी की अधिक निकट है। अमवस्य और पूर्णिवा के दिन चंद्रमा सूर्य और पृत्वी एक सीध में होते हैं, अथा इस दिन उच्च जुआर उत्पन होता है। दोनों पक्षों की सब्तमी या अश्टमी को सूर्य और चंद्रमा पृत्वी के केंद्र पर समकोण बनाते हैं। इस इस्तिती में सूर्य और चंद्रमा के आकर्शन बल एक दूसरे को संतुलित करने के प्रयास में प्रभावीन हो जाते हैं। अथा इस दिन निम्न जुआर कि उत्वन होता है। समय तहां जुआर प्रतिक स्थान पर प्रतिदीन 12.26 के बाद जुआर तथा जुआर आता है। समय तहा है, कि इंगलेंड तक्षीनित्क परस्थित के साउथ हैं। में जुआर प्रतिदिन चार बार आते हैं। यहां दो बार ज्वार इंग्लिश चैनल से होकर और दो बार उत्तरी सागर से होकर विबन अंतरालों में पहुंसते हैं महसागरे जल की सथा का औस अध्यनिक तापांतर नगरने होता है लगबग एक डिग्री सेल्सियस महसागरे जल का उचितम वार्शिक तापकरम अगस्त में एवम नियूंतम वार्शिक तापकरम परवरीज में अंकित किया जाता है नौ वायू मंडल प्रित्विके चार ओर से घेरे हुए वायू के विस्तरत फैलाव को वायू मंडल एक्मॉसफेर कहने कहते हैं वायू मंडल के उपरी परत के अध्यन को वायर विग्यान एरोलोजी और निचली परत के अध्यन को रितू विग्यान मेटरोलोजी कहते हैं आयतन के रुसार वायू मंडल में 30 मील के अंदर विभिन्न गैसों का मिश्रण इस प्रकार है नाइट्रोजन 78.07 प्रतीशत ऑक्सिजन 20.03 प्रतीशत कार्मन डायॉकसाइड 0.03 प्रतीशत और आरगन 0.93 प्रतीशत वायू मंडल में पाए जाने वाले कुछ महत्रपून गैस एक नाइट्रोजन इस गैस की प्रतीशत मात्रा सभी गैसों से अधिक हैं नाइट्रोजन की उपस्तिती के कारण ही वायूदाव पवनों की शक्तितधा प्रकाश के प्रावर्तन के का आभास होता है इस गैस का कोई रंग, गंद, अत्वा, स्वाध नहीं होता नाइट्रोजन का सबसे बड़ा लाब ये है कि ये वस्त्मों को तेजी से जलने से बचाती है यदि वायूमंडल में नाइट्रोजन ना होती तो आग पर नियंतरन रखना कटिन हो जाता नाइट्रोजन से पेड़ पौधों में प्रोटीनों का निर्मान होता है जो बोजन का मुख्य अंग है ये गैस वायूमंडल में 128 किलोमीटर की उंचाई तक पहली हुई है प्रिष्ट 139 दो आक्सिजन ये अन्य पधार्तों के साथ मिलकर जलने का कारी करती है आक्सिजन के अभाव में हम इंधन नहीं जला सकते आता ये उर्जा का मुख्य स्रोथ है ये गैस वायूमंडल में 64 किलोमीटर की उंचाई तक पहली हुई है परंतो 16 किलोमीटर से उपर जाकर इसकी मातरा बहुत कम हो जाती है तीन कार्बन डाई ऑक्साइड ये सबसे भारी गैस है और इसकारण ये सबसे निचली परत में मिलती है फिर भी इसका वस्तार 32 किलोमीटर की उचाई तक है ये गैस सूर्य से आने वाली विदिकरन के लिए पार गम्य तथा प्रत्वी से परावर्दित होने वाले विकरन के लिए अपरा गम्य है अतहा ये कांच घर या पौधा घर ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए उत्तरदाई हैं और वायू मंडल के निचली परत को गर्म रखती है चार ओजोन ये गैस ऑक्सिजन का ही एक विशेश रूप है ये वायू मंडल में अधिक उचाईयों पर ही अतिनीवन मात्रा में मिलती है ये सूर्य से आने वाली तेज परावैंगनी के विकरन अल्ट्रा वायलेट रेडियेशन के कुछ अंच को अवशोशत कर लेती है ये 10 से 50 किलोमीटर की उचाई तक केंडरित है वायू मंडल में ओजोन गैस की मात्रा में कमी होने से सूर्य की परावैंगनी विकरन अधिक मात्रा में पर्थोपी पहुँच कर कैंसर जैसी भयानक भीवारियां पहला सकता है गैसों के अधिरिक वायू मंडल में जलवाश्प तता दूल के कण भी उपस्तथ है आकाश का रंग नीला दूल कंड के कारण ही दिखाई देता है जलवाश्प सूरिये से आने वाले सूरिया तप के कुछ भाग को अवशोशत कर लिता है तथा प्रित्वी द्वारा विकिरित उश्मा को संजोई रखता है इस प्रकार ये एक कंबल का काम करता है जिससे प्रित प्रित्वे के ताप को बनाय रखने के लिए उत्तरदाई है CO2 एवं जलवाश्प वायू मंदल की संरचना वायू मंदल को निमनपर्तों में बाटा गया है एक शोब मंदल, ट्रोफॉसफेयर, दोसम ताप मंदल, स्क्रेटोसफेयर, तीन ओजोन मंदल, ओजोनोसफेयर, चार आयन मंदल, हाइनोसफेयर, और बाच वहिर मंदल, एकसोसफेयर, एक शोब मंदल, ट्रोफॉसफेयर, यह वायू मंदल का सबसे नीचे वाली परत है, इसकी उँचाई दुरूबो पर आठ किलोमेटर तथा, विश्वत रेखा पर लगबग 18 किलोमेटर होती है, शोब मंदल में तापमान की गिरावट की दर प्रती 165 मीटर की उचाई पर 1 डिगरी सेल्सियस अत्वा, एक किलोमेटर की उचाई पर 6.4 डिगरी सेल्सियस होती है, सभी मुख्य वायू मंदल ये घटनाएं जैसे बादल, आंधी एवं वर्षा इसी मंदल में होती है, इस मंदल समताफ मंदल 18-32 किलोमीटर की उचाई तक है, इसमें ताप समान रहता है, इसमें मौसमी घटनाएं जैसे आंधी, बादलों की गरच, बिजली, कड़क, दूलकर्ण, एवं जलवाश्व आधी कुछ नहीं होती है, इस मंदल में वायूयान उडाने की आदर्श दशा पाई समताफ मंदल की मोटाई दुरूबों पर सबसे अधिक होती है, कभी-कभी विशुवत रेखा पर इसका लोब हो जाता है, कभी-कभी इस मंदल में विशेश प्रकार की मेगों का निर्मान होता है, जिने मूलाब मेग, Mother of Pearl Cloud कहते हैं, प्रिष्ट 130 3. ओजोन मंदल ओजोनो स्फियर ओजोन परत में एक शरण CFC में उपस्त सक्रिय क्लोरी कारण CL कारण होती है, ओजोन परत की मोटाई नापने में डाबसन एकाई का प्रयोग किया जाता है, इस मंदल में उचाई के साथ तापमान बढ़ता जाता है, प्रती एक किलोमेटर की उचाई पर तापमान में 5 प्रेंगनी के रुनों द्वारा आयनिकरत होता रहता है, इस मंदल में सबसे नीचे स्थित D-Layer से Long Radio Waves एवं E1, E2 और F1, F2 परतों से Short Radio Wave परावरतित होती है, जिसके भलस्वरू प्रित्वी पर Radio, Television, Telephone एवं रडार आधी की सुविधा प्राप्त होती है, संचार उपग सीमा निर्धारित नहीं है, इस मंदल में हाइड्रोजन एवं हीलियम गैस की प्रधानता होती है, सूरिया तप, आयनो सोलेशन, सूरिया से प्रित्वी तक पहुचने वाले सौर विकरन उर्जा को सूरिया तप कहते हैं, ये उर्जा लगुत अरंगों के रूप में सूरिय से प्रित्वी पर पहुचने हैं, वायूमणडल की भारी सीमा पर सूरिय से प्रति मिनट प्रति बर्ग सेंटी मीटर पर एक तशमलव नौचार कैलोरी उष्मा प्राप्त होती है, किसी भी सदह को प्राप्त होने वाली सूरिया तप की मात्रा से परावर्दित की जाने वा को विकिरण कहते हैं उधारन तया सूर्य से प्राप्त होने वाली किरणों से प्रित्वी तथा उसका वायूमंडल गर्म होता है यही एक मात्र ऐसी प्रक्रिया है जिससे उश्मा बिना किसी माध्यम के शूनिय से होकर भी यात्रा कर सकती है सूर्य से आने वाली किरणे inaistorial radiation कहते हैं that. 기가मिक विक्रण अधिकica लंगी तरंगों वाली किरन होती है जिसे वायूमन्दल सुगम्ता से अशोषित कर लेता है आता, वायूमन्दल सूरिय Приये से आने वाले 100 कविकरण की आपेक्सा बहुमिक विकरन से अधिक गर्म होता है जब आसमान ताप वाली दो वस्तुवें एक दूसरे के संपर्क में आती है तो अधिक तापमान वाली वस्तुवें कम तापमान वाली वस्तुव की और उश्मा प्रवाहित होती है उश्मा का ये प्रभात तब तक चलता रहता है जब तक दोनों वस्तों का तापमान एक जैसा ना हो जाए वायू उश्मा की कुछालक है अधा संचारन पक्रिया वायू मंडल को गर्म करने के लिए सबसे कम महत्रपून है इससे वायू मंडल की केवल निचली परत ही गर्म होती है प्रिष्ट 131 इन समवहन कन्वेक्शन किसी गैसी अत्वा तरल पदार्थ के एक भाग से दूसरे भाग की और उसके अडूओं द्वारा उश्मा की संचार को समवहन कहते हैं ये संचार गैसी तथा तरल पदार्थों में इसी लिए होता है क्योंकि उनके अडूओं के बीच का संबन कमजोर होता है ये प्रक्रियट उस पदार्थों में नहीं होती है जब वायू मंडल की निचली परत भौमिक विकरन अत्वा संचालन से गर्म हो जाती है तो उसकी वायू पहलती है जिससे उसका घनत्व कम हो जाता है घनत्व कम होने से वह खलकी हो जाती है और उपर को उठती है इस प्रकार वह वायू निचली परतों की उश्मा को उपर के लिए लिजाती है उपर से ठंडी वायू उसका सान लेने के लिए नीचे आती है और कुछ देर ये बाद भू भी गर्म हो जाती हैं इस प्रकार समवेहन प्रक्रियाद्वारा वायु मंडल क्रमशाहा नीचे से उपर गर्म होता है वायु मंडल गर्म होने में ये मुख्य भूमिका निभाता चार अभी वहन एडवेक्शन इस प्रक्रिया में उश्मा का क्षेतिज दिशा में स्थानांतरन होता है गर्म वायू राशियां जब ठंडे इलागों में जाती हैं तो उन्हें गर्म कर दीती है इससे उश्मा का संचार निम्न अक्षानशी क्षेत्रों से उच्च तापमान वाले स्थानों को मिलाती हैं समताप रेखाओं तथा तापमान के वितरण को निम्न लक्षन कहते हैं एक समताप रेखाएं पूर्व पश्रिम दिशा में अक्षानशों की लगभग समारांतर पिखीची जाती हैं इसका कारण यह है कि एक ही अक्षानश पर सभी स 3. दक्षिनी गोलार्द में जल भाग अधिक है और वहां पर तापमान संबंदी विशमतायं कम पुआ जाती है। विप्रीद उत्तरी गोलार्द में संबंदी विशमतायं अधिक पाय जाती है। इस कारण दक्षिरी गोलार्द में समताप रेखाओं में मोड कम आते हैं और उनकी पूर्फ पश्टिम दिशा अधिक स्पश्ट है। 4. समताप रेखाओं के बीच की दूरी से ताप प्रवंटा तापमान की बदलने की दर का अनुमान लगाया जा सकता है। यदि समताप रेखाओं एक दूसरे के निकट होती है तो ताप प्रवंटा अधिक होती है। द्रोविय प्रदेशों में तापमान बहुत ही कम होता है अता वहां पर कम मूल्य की समताप रेखाओं होती है। संसार के अधिकांस एक्षेत्रों के लिए जनवरी एवम जुलाई की महीनों में नियुन्तम अत्वा अधिक्तम तापमान पाया जाता है। यही कारण है कि तापमान विशलेशन के लिए बहुदा इन्ही दो महीनों को चुना जाता है। ताप आंतर, range of temperature, अधिक्तम तता नियुन्तम तापमान के अंतर को ताप आंतर कहते हैं, ये दो प्रकार का होता है, एक, दैनिक ताप आंतर, किसी स्थान पर किसी एक दिन के अधिक्तम तता नियुन्तम तापमान के अंतर को वहां का दैनिक ताप आंतर कहते हैं, ताप में आ सबसे घर्म तथा सबसे ठंडे महीने की मध्यमान तापमान की अंतर को वार्षिक तापांतर कहते हैं। विश्व में सबसे आर्धिक वार्षिक तापांतर 65.5 degrees Celsius साइबेरिया में स्थित बरक खोया नामक स्थान का है। किसी भी सथान विशेश के ओसत तापकरम तथा उसके अक्षांश के ओसत तापकरम के अंतर को ताप ये विसंगती कहते हैं। प्रिश्ट 132 वायू मंडलिये दाब पवन एवं वायू राशियां। वायू दाब सामाने दशाओं में समुद्र तल पर वायू दाब पारे के 76 cm या 760 mm ऊचे स्थम्भ द्वारा पढ़ने वाला दाब होता है। वायू मंडली दाब की इकाई बार है। एक बार बराबर 10 की पावर 5 एंड प्रती मीटर की स्क्वेर। समदाब रेखा वो कल्पित रेखा जो समुद्र तल के बराबर घटाये हुए समान वायू दाब वाले स्थानों को मिलाती है। समदाब रेखा आई सो बार कहते हैं। वायू दाब को मानचित्र पर समदाब रेखा द्वारा दर्शाया जाता है। दूरी की प्रती इकाई पर दाब के घटने को दाब प्रवंटा प्रेशर ग्रेडियंट कहते हैं। जब संदाव रेखा एक दूसरे से दूर होती हैं तो दाव प्रवंटा कम होती हैं। प्रित्वे के धरातल पर चार वायू दाप कटिबंध हैं एक विशुवत रेखिये निम्नवाय दाप ये पेटी भुमंदी रेखा से दस दिगरी उत्तरी तता दस दिगरी रक्षिनी अक्षान्शों के बीच इस्थित है यहां सालों भर सूरिय की किरणे लंबवत पड़ती हैं जिसके कारण तापमान हमेशा उंचा रहता है इस कटिबंध में धरातेले शैत्रिच पवने नहीं चलती बलकि अधिक तापमान के कारण वायू हलकी उपर होकर उपर को उड़ती है और समवेहनिये धाराओं का जन्म होता है इसी लिए इस कटिबंध को शांत अभिए इसके कारण भी यहां पर वायूदाप कम होता है कि ग्यंत्र और आविश्कारक पारद वायूदाब मापी आविश्कारक E. टॉडिसेली निद्रव वायुदाब मापी, लूसियन विदाई, सेल्सियस थर्मामीटर, एंडर्स सेल्सियस, केश आदरता मापी, डी सॉंसर दो उपोष्ण उच्च वायुदाब उत्तरी तथा दक्षिनी गोलार्दों में क्रमशाह कर्क और मकर रेखाउं से 35 डिग्री अक्षान्षों तक उच्च दाब पेटियां पाई जाती हैं यहां उच्च दाब होने के दो कारण हैं विश्वत रेखिय कटीबंद से गर्म होकर उठने वाली वायू ठंडी और भारी होकर कर्क तथा मकर रेखाउं से 35 डिग्री अक्षान्षों के बीच नीचे उतरती हैं और उच्च वायुदाब उत्पन करती हैं विश्वत रेखा से 30 से 33 डिग्री अक्षान्षों के मध्यां दोनों गोलार्दों में उच्च वायुदाब की पेचियां उफस्तित होती हैं इस उच्च वायुदाब वाली पेटी को अश्व अक्षानष कहते हैं इसका कारण ये है कि मध्य युग में यूरोप में खेती के लिए पश्यमी द्विपसमू में बालदार जलियानों में लाद कर गोड़े बेजे जाते हैं। इन प्राया इन जलियानों को इन अक्षांशों के बीच वायू शांत रहने के कारण आगे बढ़ने में कई होती थी। अतह जलियानों का भार कम करने के लिए कुछ घोड़े समुद्र में फेग दिये जाते थे। प्रिष्ट 132 पर एक सरकल में ध्रूब्य उच्वाइदाप कटिवन का एक चित्र दर्शाय गया है। जिसमें सबसे उपर ध्रूब्य उचुप ध्रूब्य निम्न 66 डिग्री और 65 डिग्री, उप्रूष्ण उच 35 डिग्री और धीच सही 1 बड दो डिग्री, विशवत्य निम्न 0 डिग्री और 10 डिग्री तथा। उप्रूब्य उच، वाईदाप कटिवन का एक चित्र, प्रिष्ट 133, उपद्रूविय निम्नवायुदाब, 45 डिगरी उत्तरी तत दक्षिनी अक्षान्शों से एक रमशा, आर्कटिक तथा अंटाक्टिक वृतों के बीच निम्नवायुभार की पेटियां पाई जाती हैं, जैसे उपद्रूविय निम्नदाब पेटियां कहते है चार दुरूविय उच्च दाब, उच्च वायुदाब, 80 डिगरी उत्तरी तत दक्षिनी अक्षान से उत्तरी तत दक्षिनी धुरूफ तक उच्च दाब पेटियां पाई जाती है, पवन, विंड, पृत्विय के धरातल पर वायुदाब में शैतिच विशमताओं के यदि पृत्विय स्थिर होती है और उसका धरातल समतल होता तो पवन, उच्च वायुदाब, वाले शैत्र से सीधे निम्नवायुदाब, वाले शैत्र की और समधाब रेखाओं पर समकूर्ण बनाती हुई चलती है, परंतो वास्तविक इस्तिती ये है कि पृत्विय अप पवने अपनी मूल दिशा में विक्षेपित हो जाती है, इसे कारियोलिस बल कहते हैं, इसका नाम फ्रांसेसी वेग्यानिक के नाम पर पढ़ा है, जिसने सबसे पहले इस बल के प्रभाव कवर्णन 1835 एस्टवी में किया, इस बल के प्रभाव आधीन उत्तरी गोलार्द मे पवने दाइनी और तत दक्षिनी गोलार्द में अपनी बाई और मुड़ जाती है, इस मिक्षेप को फेरिल नामग वेग्यानिक ने सद्ध किया था, अधा इसे फेरिल का नियम फेरिल स्लॉ कहते हैं, इसे 22 बेलिट नियम द्वारा भी समझा जा सकता है, इस नियम के पर शूर्य होता है, अर्थात विश्वत रेखा पर पवनों की दिशा में कोई विक्षेप नहीं होता है, इस बल का अधिक्तम प्रभाव द्रूवों पर होता है, अर्थात द्रूवों पर पवनों की दिशा में अधिक्तम विक्षेप होता है, पवन निम्र प्रकार के होत इस्थाई पवने एक वायू भार कटीबंद से दूसरे वायू भार कटीबंद की और नियमेत रूप से चला करती हैं किसके उधारण है पच्छवा पवन व्यापारिक पवन और दुरूव्य पवन पच्छवा पवन दोरों गोलारदों में उपोशन उच्छ वायुदाप काटीबंद की और चलने वाली स्थाई हवा को इनकी पश्टिम दिशा के कारण पच्छवा पवन कहा जाता है पच्छवा पवन का सर्वश्यष्ट विकास चालिस डिग्री से 65 डिग्री दक्षिन अक्छांचों के मध्य पाया जाता है यहां की इन अक्शांचों को गरसता चालेसा प्रचंड पचासा तथा चीखता साथा कहा जाता है यह सभी नाम नाविकों के लिए दिये हुए हैं व्यापारिक पवन लगबत 30 डिगरी उत्तरी और दक्षिनी अक्षांशों के क्षेत्रों या उपोशन उच्च वायुदाप कटी बंदों से भूमदी रेखिये निम्नवायुदाप कटी बंदों की और दोनों गोलार्दों में वर्ष भर निरंतर प्रवाहित होने वाले पवन को व्यापारिक पवन कहा जाता है कारी ओलिस बल और फेरल के नियम के कारण उत्तरी गोलार्द में अपनी दाई और ततदक्षिनी गोलार्द में अपनी बा पूर्व से दक्षिन पश्चिम की और तथा दक्षिनी गोलारद में दक्षिन पूर्व से उत्तर पश्चिम की और है। पफेष्ट 134 दो, मौसमी पवन मौसम या समय के परिवर्वतन के साथ जिन पवनों की दिशा बदल जाती है उनको मौसमी पवन कहा जाता है जैसे मानसूनी पवन, इस्थल समीर तथा समुंदरी समीर पवन तीन इस्थानिय पवन, प्रमुक गर्म इस्थानिय पवन, चिनुक ये संयुक तराज अमेरिका और कनाडा में रौकी पर्वत श्टेनी के पूर्वी ढाल के साथ चलने वाला गर्म या शुश्क पवन है ये पवन रौकी पर्वत के पूर्व के पशुपालकों के लिए बड़ा ही लाब दायक है क्योंकि शीताल खी अधिकांश अवधी में ये बर्व को पिखला कर चरागाहों को बर्व से मुक्त रखता है फौन ये अलपस परवत के उत्तरी ढाल से नीचे उतरने वाली गर्म एवम शुश्क हवा है इसका सरवादिक प्रभाव स्वीजलेंड में होता है इसके प्रभाव से बर्व पिखल जाती है और पशुचारकों के लिए चरागाहा मिल जाता है इसके प्रभाव से अंगूर जल्दी पप जाते है हरमटन ये सहारा रेकिस्तान से उत्तर पूरव दिशा में चलने वाली गर्म एवम शुश्क हवा है ये पवन सहारा से गिनी तट की ओर बहती है गिनी तट पर इसे डॉक्टर हवा कहा जाता है सिराकों ये सहारा परुस्तल से भूमद्य सागर की ओर बहने वाली गर्म हवा है जब ये भूमद्य सागर पार करती है तो आदर हो जाती है और इटली पहुँच जाती है इसके अन्य स्थाने नाम भी हैं जैसे एक खमसिन मिस्र में, दो गिबिली लीबिया में, तीन चिली ट्यूनेशिया में, चार लेस्ट मेड्रिया में, पार्ट सिराको इटली में और छे लेबेक स्पेन में सिमूम, ये अरब रेगिस्तान में बहने वाली गर्म एवंशुष्क हवा है ब्लैक रोलर, ये उत्तरी अमेरिका के विशाल मैदान में दक्षिनी पश्चिमी या उत्तरी पश्चिमी तेज दूहुल भरी चलने वाली आंधी है ब्रिक फील्डर, ये उस्ट्रेलिया के विक्ट्योरिया प्रांथ में चलने वाली गर्म एवंशुष्क हवा है नारवेस्टर, ये न्यूजलेंड में उच्चे परवतों से उतरने वाली गर्म एवंशुष्क हवा है शामल ये इराग तता फारस की घाड़ी में चलने वाली गर्म एवं शुष का हवा है सांटा आना ये दक्षिनी कैलिफोर्निया में सांटा आना घाटी से चलने वाली गर्म एवं शुष का धूल भरी आधी है पोयम बैंग ये जावा इंडोनेशिया में बहने वाली गर्म हवा है कि तमबाकों की खेती को काफी नुकसान पहुचाती है जेट प्रभा जेट स्ट्रीम्स शोब मंडल की उपरी परत में बहुत तीवर गती से चलने वाले संक्रे नलिका कार एमम विसरपी पवन प्रभा को जेट प्रभा कहते हैं ये 6-12 किलोमीटर की उचाई पर पश्चिम से पूर्व की और प्रभाहित होता है ये दोनों गोलार्दों में पाय जाता है फरंतु उत्तरी गोलार्द में ये अधिकांच शक्तिशाली होता है इसमें वायू 120 किलोमीटर प्रतिगंटा से चलती है जेट प्रभाह वायू मंडल ये विक्षोबों, चक्रवातों, प्रती चक्रवातों, तुपानों और वर्षा को उत्पंड करने में सहायक होते हैं आधुनिक होजों के अनुसार एशिया में मानसून पवनों के कारण जेट प्रभाह माना जाता है गी प्रित्वी पर ताप प्रति वायू राशिय के स्तिती लगभक समान नहीं होती है और तापमान तथा आदृता संबंधी अपना अस्तित्व बनाय रखने के प्रयास करती है। इस प्रकार दो विभिन वायू राशियां एक सीमा तल द्वारा अलग रहती है। इस सीमा तल को ही वातागर फ्रॉंट्स कहते हैं। जब आज कर्म वायू हलकी होने के कारण ठंडी तथा भारी वायू के ऊपर चढ़ जाती है तो उसे उष्ण वातागर तथा जब ठंडी तथा भारी वायू उष्ण तथा हलकी वायू राशी के विरुद्ध आगे भरती हैं तो उसे उपर की और उठा देती है। तो इसे शीट वातागर कहते हैं, आदरता, humidity, वायो मंडल में उपस्तित जलवाश्प को वायो मंडल की आदरता कहते हैं, ये तीन प्रकार की होती है, एक निर्पेक्ष आदरता, absolute humidity, वायो की प्रती एकाई आयतन में विद्यमान जलवाश्प की मांतरा को निर्पेक्ष आद humidity, वायो के प्रती एकाई भार में जलवाश्प के भार को विशिष्ट आदरता कहते हैं, इसे ग्राम प्रती किलोग्राम की एकाई में मापा जाता है, तीन, सापेक्ष आदरता, relative humidity, किसी भी तापमान पर वायो में उपस्तित जलवाश्प तथा उसी तापमान पर उसी वा वायो में उपस्तित जलवाश्प की मात्रा बटे, उसी ताप पर उसी वायो की जलवाश्प शोशन करने की ख्रमता गुणा 100, सापेक्ष आदरता जलवाश्प की मात्रा एवं वायो के तापमान पर निर्भर करता है, इसे प्रतिशत में व्यक्त किया जाता है, वायो में जलवाश्पु की मात्रा अधिक होने पर सापेक्ष आदरता अधिक होती है। वायू का तापमान कम होने पर सापेक्ष आदरता बढ़ जाती है। एवं तापमान बढ़ जाने पर सापेक्ष आदरता कम हो जाती है। संत्रिप्थ वायू की सापेक्ष आदरता 100% होती है संघनन कंडेंसेशन जल की गैसी अवस्था के तरल या टोस अवस्था में परिवर्थित होने की क्लिया को संघनन कहते हैं ये दो कारुकों पर निल्भर करता है एक तापमान में कमी पर तथदो वायू की सापेक्ष आदरता पर ओसांख ड्यू पॉइंट वायू के जिस तापमान पर जल अपनी गैसी अवस्था से तरल या टोस अवस्था में परिवर्थित होता है उसे ओसांख कहते हैं ओसांख पर वायू संत्रिप्त हो जाती है और उसकी सापेक्ष आदरता 100% होती है ओस पढ़ने के लिए इस ओसांख का हिमांग 0 डिग्री से उपर होना चाहिए पाला या तुशार जब ओसांख हिमांग से नीचे होता है तब ओस के स्थान पर पाला पढ़ता है दूसरे शब्दों में जमी हुई ओस को ही पाला कहते है कोहरा वायू मंडल की निचली पर्तों में एकत्रत धूलकन दूए के रज एममसंगरित जलपिंडो को कोहरा कहते है ओसांख से नीचे वायू का तापमान कम होने पर कोहरे का निर्मान होता है इसमें द्रिश्यता एक किलोमीटर से कम होती है प्रेश्ट 136 धुंद मिस्ट हलके फुलके कोहरे को कोहासा या धुंद कहते हैं इसमें द्रिश्यता एक किलोमीटर से अधिक किन्तु दो किलोमीटर से कम होती है बादल क्लाउड्स बादल मुक्यता हवा के रुद्धोश्म एडियाबेटिक प्रक्रियाद्वारा ठंडे होने पर उसके तापमान के ओसांख से नीचे गिरने से बनते हैं ये अल्प घनत्व के कारण वायू मंडल में तैरते हैं रूप के आधार पर बादल निम्न प्रकार के होते हैं एक पक्षाब बादल ये हिमके करणों से बने उचे सफेद और पतले बादल होते हैं दो कपासी बादल इनका आकार समतल एवमशीर गुमबद नुमा होता है तीन इस्तरी बादल ये परददार चादर जैसे लगते हैं ये अधिकांच या पून आकाश को ढखे रहते हैं ये दो या तीन किलमीटर की उचाई पर पाए जाते हैं वर्षा रेंफॉल जब जलवाश्व की बूंदे जल के रूप में पित्विक पर गिरती है तो उसे वर्षा कहते हैं वायू के ठंडा होने की विधियों के अनसार वर्षा तीन प्रकार की होती है एक समवेहनिय वर्षा कनवेक्शनल ग्रेंफॉल जब भूतर बहुत गर्म हो जाता है तो उसके साथ लगने वाली वायू भी गर्म हो जाती है वायू गर्म होकर फैलती है और हलकी हो जाती है ये हलकी वायू उपर को उठते लगती है और समवेहनिय धाराओं का निर्बान होता है, उपर जाकर ये वायू ठंडी हो जाती है और इसमें उपस्त जलवाश्प का संघरन होने लगता है, संघरन से एक आपासी मेग बनते हैं जिससे गंगोर वर्शा होती है, इसे समवेहनिय वर्श कहते हैं, दो, परवर्त क्रित वर्शा, ओरोग्राफिक रेंपॉल, ज ज Almost i, कैपड रे जहने लेख्ञ से चलवाश्प का संघरना होने लगता इससे बर्षा होती है, इसे परवत कर्वीत वर्शा कहते है। चक्रवाती वर्षा Schluss úr frontal rainfall को चक्रवाति वर्षा को चक्रवात रर्वात्य वर्षा को चक्वात। व्होती है चक्रवात केंद्र में कम- की स्थापना होने पर बाहर की और दाब परता जाता है इस हरीकेंज वा टाइफून चक्रवाद के उधारन है प्रती चक्रवाद जब केंदर में दाब अधिक होता है तो केंद्र से हवाएं बाहर की और चलती है इसे प्रती चक्रवाद कहा जाता है इसमें बाताग्र फ्रॉंट्स का अभाव होता है प्रती चक्रवात में वायू की दिशा उत्तरी गोलार्द में घड़ी की सुईयों के अनुकून क्लॉक्वाइस तथा दक्षिनी गोलार्द में घड़ी की सुईयों के विप्रीद एंटी क्लॉक्वाइस होती है चक्रवात में हवा केंद्र की तरफ आती है और उपर उठकर ठंडी होती है और वर्षा कराती है जब कि प्रती चक्रवात में मौसम साफ होता है टारनेडो ये भयंकर अल्पकालीन तूफान है औस्ट्रेलिया एवम सयंक्त राज अमेरिका के मिसिसीपी इलागों में इस तूफान को टारनेडो कहा जाता है ये जल एवम स्थल दोनों में उत्पन होता है इसमें स्थलिय हवाओं का वेग 325 किलोमेटर प्रती घंटा होता ह हरीकेंस अट्लांटिक महसागर में उठने वाली तथा पश्रिमी द्वीपसमू के चारो ओर चलने वाली भयंकर चक्रवाती तूफान है इसकी गती 121 किलोमेटर प्रती घंटा होती है टाइफून प्रशांत महसागर में उठने वाली तथा चीन सागर में चलने वाली वक् टाइफून कहते हैं, इसकी गती 160 किलोमेटर प्रति घंटा होती है, प्रिष्ट 137, दस, विश्वकी प्रमुख फसलें एवं उत्पादक देश, फसल, चावल, उत्पादक देश, चीन, भारत, इंडोनेशिया, बंगलदेश, थाइलेंड, म्यामार, गेहू, उत्पादक दे चीन, भारत, स्युक्तराष्ट अमेरिका, फ्रांस, कनाडा, रूस, यूक्रेन, मक्का, स्युक्तराष्ट अमेरिका, चीन, ब्राजील, मेक्सिको, भारत, पाकिस्तान, तिलहन, ब्राजील, चीन, अर्जंटीना, भारत, मुंफली, चीन, भारत, स्युक्तराष्ट अमेरिका इंडोनेशिया, नाइजीरिया, ब्राजील, कोडिया, कपास, चीन, सयुक्तराष्ट अमेरिका, भारत, पाकिस्तान, सुडान, ब्राजील, जो, रूस, कनाडा, जर्मनी, स्पेन, जै, रूस, कनाडा, सयुक्तराष्ट अमेरिका, अस्ट्रेलिया, सोयाबीन, सयुक्तराष्ट अमेरिका, ब्राजील, अर्जंटीना, चीन, मोटे अनाच, सयुक्तराष्ट अमेरिका, चीन, भारत, रोमानिया, चाय, भारत, चीन, शिरिलंका, कीनिया, जापान, बंगलदेश, तर्की, युगांडा, मुजांबिक, चुकंदर, रूस, फ्रांस, जर्मनी, सयुक्तराष्ट अमेरिका कहवा ब्राजील कोलंबिया आईवरी कोस्ट मेक्सिको कीनिया क्यूबा भारत रवड थाइलेंड मलेशिया इंडोनेशिया भारत श्री लंका तबाकु चीन सेंट्राश्ट्र अमेरिका भारत ब्राजील हंगरी बुल्गारिया क्यूबा जिंबावे नारियल मलेशि इंडोनेशिया, थाइलेंड, नाइजीरिया, सूर्य मुखी, यूस, यूक्रेन, अर्जेंटीना, चीन, भारत, गर्ना, भारत, ब्राजील, क्यूबा, चीन, इंडोनेशिया, दक्षिन अफ्रीका, मौरिशे, फिजी, गेहूं के उत्पादन में प्रथम स्थान पर चीन, एवं दूसरे स्थान पर भारत है। ग्यारह, विश्व के प्रमुख खनिच एवं उत्पादक देश, खनिच, लोहा, उत्पादक देश, यूक्रेन, ब्राजील, आस्ट्रेलिया, चीन, सेंट्राष्ट, अमेरिका, आदी, ताबा, चिली, सेंट्राष्ट, अमेरिका, रूस, कनाडा, जाइरे, जांबिया, विशे, पॉलेंड, पेरू, मेक्सिको आदी, तिन, मलेशिया, इंडोनेशिया, थाइलेंड, चीन, बोलीविया आदी, सोना, दक्षिन भारत, दक्षिन अफ्रीका, पेरू, कनाडा आदी, चांदी, मेक्सिको, पेरू, कनाडा आदी, हीरा, अफ्रीका, माद्वी, अब्रक भारत, ब्राजील, रूस, मालागासी, दक्षिन अफ्रीका, कनाडा आदी, पोईला, चीन, सन्युक्तराष्ट अमेरिका, भारत, जर्मनी, रूस आदी, खनिज तेल, युएसे, रूस, यहुद, सहुदी अरब, चीन, मेक्सिको, ग्रेट ब्रिटेन, इरान, इराक, कुवैत आदी, युरेनियम, कनाडा, दक्षिन अफ्रीका, सन्युक्तराष्ट अमेरिका, जाइरे, आस्ट्रेलिया, मालागासी आदी, धोरियम, ब्राजील, आस्ट्रेलिया, शिरिलंका, भारत आदी, प्रिष्ट 138, 12, विश्रुके वी निर्मान उद्योग, उद्योग, सूती व जापान, सन्युक्तराष्ट अमेरिका, ब्रिटेन, रेश्मी वस्त उद्योग, रूस, जापान, चीन, फ्रांस, भारत, मोटरगाडी उद्योग, सन्युक्तराष्ट अमेरिका, जापान, जर्मनी, फ्रांस, इटली, रूस, स्पेन, पोथ, निर्मान उद्योग, जापान, स्वीडेन जर्मनी संयुक्त राज अमेरिका वायूयान निर्मान उद्योग संयुक्त राज अमेरिका बृतेन रूस आदी रसायन उद्योग सल्फियूरिक अम्ल संयुक्त राज अमेरिका जापान जर्मनी ग्रेट बृतेन नाइट्रोजन योक्त उरवरक संयुक्त राज अ अमेरिका और उस्ट्रेलिया पोटाश उर्वरक जर्मनी संयक्तराष्ट्र अमेरिका तेरह विश्व के प्रमुक अध्योगिक नगर नगर बैलफास उद्योग जहाज निर्मान बर्मिंगम लोह एवम इसपाथ एसे इन जर्मनी लोह एवम इसपाथ हवाना सिगार लॉस एं उद्योग प्रेमाउथ जहाज निर्मान शेफिल्ड ब्रिटेन कैंची छुरी वेनिस कांच उद्योग वेलिंग्टन डियरी उद्योग धाका कालीन उद्योग नागोया जहाज निर्मान और सूती बस्त्र चेलिया बिंस्क उद्योग लोह एवम इसपाथ डेट्राइट ग्लासगो जहाज निर्मान हॉलीबूट फिल्म उद्योग कशांस मास उद्योग कीव इंजिनिरिंग उद्योग मैंचेस्टर सूती वस्त्र उद्योग फिलाडेलिफिया लोको मोटिव पिट्सबर्ग लोह एवम स्पाथ सीटल वायू निर्मान ब्लाडी वोस्टक निर्मान मुल्तान मिट्टी के बरतन म्यूनिक जर्वनी लेंस निर्मान ओसाका सूती वस्त्र और लोहा इस्पाथ विश्व की प्रमुख वनस्पती प्रोपोफाइट उश्न कटिबंधिये जलवायू वाली घास एवम वनस्पती हाइग्रोफाइट दलदली एवम भूम शितोष्न कटिबंध क्षेत्र की वनस्पती क्रायो फाइट टुन्डरा एवम श्रीत प्रधान क्षेत्रों की वनस्पती हेलो फ्राइट नमकीन क्षेत्र में पाई जाने वाली वनस्पती लिथोपाइट खड़ी चट्टानों में उगने वाली वनस्पती प्रिष्ट 149 अंद्रह विश्रोकी प्रमुख जन्जातियां जन्जाती, एसकीमो, संबंधित देश या अक्षेत्र, ग्रीनलेंड और कनाड़ा खिर्गीज, मध्य एशिया, माओरी, न्यूजलेंड, मसाई, पूर्वी अफ्रीका, कीनिया बेद्दास, शेलंका, नीग्रो, मध्य अफ्रीका, सेमांग, मलेशिया, युकाधिर, साइबेरिया, आयनू, जापान, बुश्मैन, कालाहारी मरुस्थल, बोथसवाना रेड इंडियन, उत्तरी अमेरिका, कनाडा, पिग्मीज, कांगो बेसिन, बोरो, ब्राजील, इकांथा, दक्षिन अफ्रीका, हैदा, अमेरिका तातार, साइबेरिया, बद्दू, अरव, पपुआंस, न्यूगिनी, याकू, टुन्डरा प्रदेश, जुलू, नेटाल, प्रांथ, दक्षिन अफ्रीका सोलह, केव कभिलियाई मानवों के कुछ प्रमुक आवास एक, आल, ये यूरोप के काकेशिस प्रवतिय एवं मरुस्थरियक शेत्रों में पाई जाने वाली मानव प्रजाती का तंबो नुमा आवास है, ये लकडी के उपर चमड़ा मढ़कर ब्रताकार धाचे में बना होता है दो, इगलू, ये टुंडरा प्रदेश के एस्किमों प्रजातियों द्वारा बर्फ से बनाए गया अर्ध गोलाकार आवास है तीन, इजबा, ये उत्तरी रूस के ग्रामी निक्षेत्रों में तिकोनी रंगीन दिवारों से बना मानव आवास है चार, क्राल, ये अफरीका के वांटू एवं काफिर तथा नेटाल दक्षिन अफरीका के जूलू प्रजातियों द्वारा घास से निर्मित मानव अधिवास है तिपी, ये रौकी परवत अमेरिका के पूर्वी भागों में निवास करने वाले रेड इंडियनों द्वारा निर्मित तंबू के आकार का आवास है जो मुक्यतह बिसंड बेल के चमडे से बनाया जाता है चै, यूर्थ, गिमध्य इशिया के स्टेप्री क्षेतर के निवासियों, खिरगीज, कालमुक और कजाग द्वारा पश्वों की खालों से निर्मित आस्थाई मानव आवास है 17. विश्व के प्रमुक भोगोलिक उपनाम नौगगण चुम्भी इमारतों का नगर निवयॉयॉक यूएसे, दस पल अवदी ओरियंट सिंगापूर, ग्यारह क्वेकर सिटी, पिलाडेलफिया, बारह हवावाला शहर या गार्डन सिटी, शिकागो यूएसे, तेरह चीन का शोक, हुआंगो नदी, पीली नदी प्रिष्ट एक्सोचालिस अवर्दीन, स्कोटलेंड, एमराल्ड द्वीग आइलेंड, नील लदी की देन, मिस्र, एम्पायर सिटी, न्यूयॉक यूएसे, क्वीन ओफ एडिया ट्रिक, वेनिस इतली, अरब सागर की रानी या पूर्ब का वेनिस, कोची भारत, प्लेग्राउंड अफ यूरोप, वेरीज ओफ नॉर्थ, हेरिंग पॉंड, एत्लांटिक महसागर, संसार की छथ, पामीर का पथार, वेरिस ओफ दी वर्ल, स्टोक्होम, स्वेडन, गोरो की कब्र, गिनी तट पश्रिमी किनारा, अफरीका, लेंड ओफ केक्स, स्कोटलेंड, कॉप्पिट अफ यूरोप, ब संसार का रोटी भंडार, प्यरीज ओफ नॉर्थ अमेरिका, संसार का निर्जनतम द्वीब, त्रिस्तान बी कुनह, साथ तापवों का नगर, मुंबई भारत, पूर्व का मैंचेस्टर, उसाका जापान, और बिदन सिटी, लहासा तिब्बत, इंग्लेंड का बगीचा, के पहरीन, युरोप के बारूत का पीपा, बालकन, लेंड ओफ सेटिंग सन, ब्रिटेन, श्वेत नहर, वेल्गरेड, योगोसलाविया, भारत का मसालो का बगीचा, केरल, भारत, समारको की नगरी, वियाना, आस्ट्रिया, विश्व की जननत, पैरिस, फ्रांस, एशिया का प थाइलंड, आइलंड ओफ क्लोब्स, जंजिवार, तंजानिया, गार्डन प्रोविंस ओफ साउथ अफ्रीका, नेटाल, दक्षिन अफ्रीका, पिल्स ओफ हर्क्यूलिस, स्टेट्स ओफ जिब्राल्टर, ववन्चक्यों की भूमी, नीदरलेंड, हिंद महसागर का मोती, श तीन, ग्रान केनियन, आरिजोना सेंट राष्ट अमेरिका, चाट जुकी हुई मिनार, पीसा इटली, पांच मर्डेका पैलिस, जकार्था, इंडोनेशिया, छे, पोर्सालिन टावर, नानकिंग चीन, साथ, रेड स्क्वाइर, क्रेमलीन, मासको, आठ, स्फिंकस, मिस्र, न आरह काबा, मक्का, साउधियरग, तेरह लोबर, एफेल टावर, पैरिस, फ्रांस, चौधा, पोर्टाला, लहासा, तिब्बत, पंद्रह पिरामिड, मिस्र, सोलह श्वेद, डेगन पैगोडा, रंगून, म्यानमार, सत्रह ब्राइडवे स्रीट, स्रेचु अफ लिबर्टी एम्पायर स्रेट बिल्डिंग, न्यू यॉक सेल्थ राष्ट, अमेरिका, अठारा, वाइट हाउज, पेंटागन, वाशिंग्टन, दी सी, सेल्थ राष्ट, अमेरिका, उन्नीस, ओपेरा हाउज, सिड्नी, बीस, एफेल टावर, पैरिस, उन्नीस, विश्व के प्रमुग भोगोलिक खोजी, एक, आर, एमंट्सन, नार्वे, दक्षिनी दुरूप पर पहुँचने वाला प्रथम वैक्टी, उन्नीस सो ग्यारह इसवी, दो, रोबर्ट पियरी, अमेरिका, उत्री दुरूप की खोज, उन्नीस सो नौ इसवी, ती केप्टन कुक, हवाई द्वीपसमू, 1770 इसवी, प्रिष्ट 142, 6, कोपर्निकस, पॉलंड, सौरमंडल, 1540 इसवी, 7, पर्दिनंद द लेपल्स, स्वेज नहर का निर्मान, 1879 इसवी, 8, केप्लर जर्मन, ग्रहों का गतिनियम, 1620, 9, लिट्नबर्ग, प्रथम सोलो उनान, से न्यू यॉक तक 1927 इसवी, 10, वास्कोटिकामा पुर्तिकाल, केप आफ गुड होप होकर भारत आगमन, 1498 इसवी, 11, फ्रिड जॉब नॉन से, ग्रीन लेंड एवं उत्तरी दुरुफ का पहाडी भाग, 1888 इसवी, 12, मैगलन, विश्व का ब्रह्मन, एट्लांटिक के दक प्रशांत महसागर की खोच 1519 इसवी, 20, विश्व के महसागर तधा विश्व की प्रमुख नहरे, विश्व के महसागर, एक प्रशांत महसागर, क्षेत्रफल, बर्ग किलोमीटर में, 16,57,3,740 किलोमीटर, गेहरा स्थान, मेरियाना गर्थ मीटर में, 11,033, दो, अट्लांटिक महसागर, 8,29,63,800 बर्ग किलोमीटर, गेहरा स्थान, प्यूरिटो, रिको, गर्थ मीटर में, 8,392, तीन, हिंद महसागर, क्षेत्रफल, 7,34,25,500, बर्ग किलोमीटर, गेहरा स्थान, सुन्दा गर्थ मीटर में, 8,152 मीटर, चार, आर्किटिक महसागर, क्षेत्रफल, 1,44,56,000, गेहरा स्थान, यूरेशियन बेसिन, मीटर में, 5,450 मीटर, पांच, अंटाक्टिक महसागर, क्षेत्रफल, आप्राप्त, गेहरा स्थान, आप्राप्त, विश्वकी प्रमुक नहरे, एक, सू नहर, स्थान सयुक्त राश्ट्र अमेरिका, स्थिती सूपीरियट जील को यूरन जील से जोड़ती है, 2. इरी नहर, स्थान सयुक्त राश्ट अमेरिका, स्थिती इरी जील और मिशिकन जील को जोड़ती है, 3. गोटा नहर, स्थान स्थिती स्टॉक होम और गोटेन वर्ग के बीच, 4. कील नहर, स्थान जर्मनी, स्थिती उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर के बीच, 5. उत्तरी सागर नहर, स्थान जर्मनी, स्थिती उत्तरी सागर और एमस्टरडम के बीच, 6. मैंचेस्टर नहर, स्थान ग्रेट बिटेन, स्थिती मैंचेस्टर और लिवरपूल के बीच, 7. New Waterway, स्थान जर्मनी, स्थिती उत्तरी सागर और राटरडम के बीच 8. वोलगा डान नहर, स्थान रूस, स्थिती लोस्टोब और स्टालन्ग्राट के बीच 9. बेलेंड नहर, स्थान स्यक्तराश्ट अमेरिका, स्थिती एरी और अन्टोरियों के बीच 10. केपी नहर, स्थान भारत, स्थिती आंधरप्रदेश और तमिलनाडू के बीच 11. स्थान मिस्र, स्थिती लाल सागर एवंभू मद्य सागर के बीच 12. पनामा नहर, स्थान पनामा, स्थिती कैरोबियन सागर और प्रशांत महा सागर के मद्य स्थान पर्शिमी यूरोप इस्तिती एंटवर्प लीग तथा वेनिलक्स को जोड़ती है स्वेज नहर इसका निर्माण 1879 एस्वी में हुआ तथा इसके निर्माण का कारिय 1854 में एक फ्रांसेसी इंजीनियर फर्दिनंद देले पेप्स को सौपा गया था इस नहर की लंबाई 168 किलो मीटर औसद गहराई 16.15 मीटर अधिक्तम चौड़ाई 365 मीटर एवं 69 मीटर है इस नहर के उत्तरी प्रदेश प्रवेश द्वार पर यानि भू मद्य सागर की ओर पोर्ट सये तथा दक्षिनी प्रवेश द्वार पर यानि लाल सागर की ओर पोर्ट स्वेज स्थित है इस नहर के उत्तरी भाग में लिटल जील, मद्य भाग में टिमसा जील एमम दक्षिनी भाग ग्रेट ब्रिटर जील है। ये सब ये खारे बाने की जील हैं। इस नहर के पश्टिमी किनारे पर इसलामिया नगर है। इसका निर्मान 1914 इसवी में हुआ प्रारंब में इस पर अमेरिका का अधिकार था परन्तु दो हजार इसवी से इस पर पनामा का अधिकार हो गया। प्रिष्ट 143 22. विश्वकी प्रमुक जलसंधियां 1. जलसंधि मलक्का किस किस को जोडती है अंडबान सागर एवं दक्षन चीन सागर भगोलिक इस्तिती इंडोनेशिया और मलीशिया 2. पाक किस किस को जोडती है मननार एवं बंगाल की खाड़ी भगोलिक इस्तिती भारत और श्रीलंका 3. Lujon, किस-किस को जोडती है दक्षन चीन एवं फिलिपिन सागर, भगोलिक इस्तिती ताइवान फिलिपिन्स 4. Bering, किस-किस को जोडती है बेरिंग सागर एवं चुक्सी सागर, भगोलिक इस्तिती अलासका रूस 5. Davis, किस-किस को जोडती है बेरिंग सागर, भगोलिक इस्तिती ग्रीनलेंड कनाड़ा 5. Denmark, उत्तरी अट्लांटिक एवं आर्केटिक महसागर, भगोलिक इस्तिती इंगलेंड और फ्रांस 7. Dover, English Channel एवं उत्तरी सागर, भगोलिक इस्तिती इंगलेंड और फ्रांस 5. Hudson, हट्सन की खाड़ी एवं आट्लांटिक महसागर, भगोलिक इस्तिती कनाड़ा 9. Zibraltar, भुमध्य सागर एवं आट्लांटिक महसागर, भगोलिक इस्तिती स्पेन मौरोको 10. Korea, जापान सागर एवं पूर्वी चीन सागर, भगोलिक इस्तिती जापान और कोरिया 11. Magellan, किस-किस को जोड़ती है प्रिशान एवं दक्षिनी अट्लांटिक महसागर, भगोलिक इस्तिती चिली 12. Florida, मेक्सिको की खाड़ी एवं आट्लांटिक महसागर, भगोलिक इस्तिती अमेरिका और क्यूबा 13. Boss, किस-किस को जोड़ती है तस्मान सागर एवं दक्षिन सागर, भगोलिक इस्तिती आस्ट्रेलिया 14. Cook, किस-किस को जोड़ती है दक्षिन प्रशांत महसागर, भगोलिक इस्तिती न्यूजलेंड 15. Sunda, किस-किस को जोड़ती है जावा सागर एवं हिंद महसागर, भगोलिक इस्तिती इंडोनेशिया 16. टोकरा, पूर्वी चीन सागर एवं प्रशान्त महा सागर, भोगोलिक इस्तिती जापान, 17. युकाटन, किस-किस को जोडती है? मेक्सिको की खाड़ी एवं केरीबियन सागर, भोगोलिक इस्तिती मेक्सिको और क्यूबो, 18. ओरंटो, एड्रियोटिक सागर एवं आयोनियन सागर, इटली, अलबानिया, 19. नौर्थ चैनल, आइरिश सागर एवं अट्लांटिक महा सागर, भोगोलिक इस्तिती आइलेंड, इंगलेंड, 20. हार्मुस, किस-किस को जोडती है? फारस की खाड़ी एवं ओमान की खाड़ी, भोगोलिक इस्तिती ओमान और इरान, 21. टारस किस-किस को जोडती है? अराफुरा सागर एवं पापुवा की खाड़ी, भोगोलिक इस्तिती न्योगिनी आउस्ट्रेलिया, 22. डारडन लीज, किस-किस को जोडती है? काला सागर, सोरी, मारमरा सागर एवं एजिलियन सागर, भोगोलिक इस्तिती तर्की, 23. बास फोरस, कि किसको जोडती है KALA SAGAR एवम मरमरा SAGAR भंगोलिक इस्थिति टरकी 24 बेले द्वीब किसको जोडती है सेν लॉरेंस खाड़ी एवम अट्लांकिक महसागर भंगोलिक इस्थिति कनाडा 25 पफविर्क्स किसको जोडती है तस्मान सागर एवं जावा सागर, भोगोलिक इस्तिती न्यूजिलेंड, 26 कारी माटा, किसकिस सो जोडती है, रक्षिनी चीन सागर एवं जावा सागर, भोगोलिक इस्तिती इंडोनेशिया, 27 मक्कास सार, किसकिस को जोडती है, जावा सागर एवं सेली बीज सागर, भोगोल पूसी को जोडतीती है जा पान सागरेवम पूरवी की जञती जापान 32 TV 민ण is Vanum जिपूती एस विश्व के प्रमुख जल डमरू मध्ये जल डमरू मध्ये बेरिंग संबंदित सागर आर्केटेक एवं वेरिंग सागर भूबाग जिनको अलग करता है अलासका सेंगतराश्ट अमेरिका वारूस जिप्राल्टर संबंदित सागर भूमध्ये सागर एवं अट्लांटिक भूबाग जिनको अलग करता है यूरोप, स्वेन एवं अफ्रीका, मोरको दोबर उत्तरी सागर एवं अट्लांटिक भूबाग जिनको अलग करता है बृटेन एवं फ्रांस मलक्का, जावा सागर एवं बंगाल की खाड़ी, भूबाग जिनको अलग करता है मलाया एवं सुमात्रा फ्लोरीडा, संबंधित सागर, मेक्सिको की खाड़ी एवं अट्लांटिक भूबाग, फ्लोरीडा संयुक्तराश्ट अमेरिका एवं वेस्टन डीज पाक, संबंधित सागर, बंगाल की खाड़ी एवं अरब सागर, भूबाग जिनको अलग करता है भारत एवं शिरिलंका प्रिश्ट 144 22 विश्वकी प्रमुग नदिया एक, नाम नील, उद्गम स्थान विक्लोरिया जील, गिरने का स्थान भूमध्य सागर, लंबाई किलोमीटर में 6690 दो, अमेजन, उद्गम स्थान लेगो विलफेरो, गिरने का स्थान अटलांटिक महा सागर, लंबाई 6296 किलोमीटर तीन, मिसिसिपी, मिसाऊरी, उद्गम स्थान रड रॉक, स्रोथ, अमेरिका, गिरने का स्थान मेक्सिको की खाडी, लंबाई 6244 किलोमीटर चार, यांगसी, उद्गम स्थान तिबबत का पठार, गिरने का स्थान चीन, सागर, लंबाई 5797 किलोमीटर 5. ओबे उदगम स्थान अल्टाई परवत गिरने का स्थान ओब की खाड़ी लंबाई 5567 किलोमीटर 6. वांग हो उदगम स्थान क्यून लून परवत गिरने का स्थान चिहील की खाड़ी लंबाई 4666 किलोमीटर 7. Yenisi, उद्गम स्थान, रान्नू ओला परवत, गिरने का स्थान, आटिक महसागर लंबाई 4,506 किलोमीटर 8. Kangoo, उद्गम स्थान, लू आलिया और लू आपूला नदी के संगम, गिरने का स्थान, अटलांटिक महसागर, लंबाई 4,371 किलोमीटर 9. आमूर उद्गम स्थान शिल्का रूस आर्गून के संगम गिरने का स्थान टाटर स्रेट लंबाई 4352 किलोमीटर 10. लीना उद्गम स्थान बेकाल परवत रूस गिरने का स्थान आर्टिक महसागर लंबाई 4268 किलोमीटर 11. मैन केजी उद्गम स्थान फिनले नदी के मुहाने पर गिरने का स्थान ब्यूफोर्ट सागर लंबाई 4241 किलोमीटर 12. नाईजर उद्गम स्थान गिनी अफ्रीका गिरने का स्थान गिनी की खाडी लंबाई 4284 किलोमीटर 13. मिकांग उद्गम स्थान तिबबत के पठार गिरने का स्थान दक्षिन चीन सागर लंबाई 4023 किलोमीटर 14. बोलगा उद्गम स्थान बलडाई पठार रूस गिरने का स्थान कैस्पियन सागर लंबाई 3687 किलोमीटर 15. सेंट फ्रांससको उद्गम स्थान दक्षिन मिनास गेटेज अवराजील गिरनेका स्थान अंदर महसागर लंबाई 3198 किलोमेटर 16. सेंट लॉरेंस उद्गम स्थान आंटोरिया जील गिरनेका स्थान सेंट लॉरेंस की खाडी लंबाई 3058 किलोमेटर 17. ब्रहमपुत्र उद्गम स्थान मानसरोबर जील गिरनेका स्थान बंगाल की खाडी लंबाई 2900 किलोमेटर 18. सिंदू उद्गम स्थान मानसरोबर जील के पास गिरनेका स्थान अरब सागन लंबाई 2880 किलोमेटर उन्नीस डेन्यूब उद्गमस्थान ब्लैक फॉरेस्ट जर्मनी गिरने का स्थान कालस्थ सागर लंबाई दो हजार आट सो ग्यालिस किलोमीटर बीस परात उद्गमस्थान कारासुन और मूरत नहरी नदी के संगम से तर्की गिरने का स्थान श्यत अल अरब लंबाई दो हजार साथ सो निन्यानवे किलोमीटर इकीस डालिंग उद्गमस्थान आस्ट्रेलिया गिरने का स्थान मर्रे नदी लंबाई दो हजार साथ सो नवासी किलोमीटर 22. मर्रे उद्गम स्थान आस्ट्रेलियन आलपस से गिरने का स्थान हिंद महसागर लंबाई 2589 किलो मिटर 23. नेल्सन उद्गम स्थान वो नदी का उपरी भाग गिरने का स्थान हर्चन की खाड़ी लंबाई 2545 किलो मिटर 24. पेरागवे उद्गम स्थान माटो ग्रीसो ब्राजील गिरने का स्थान पैराना नदी लंबाई 2549 किलो मिटर 25. यूराल उद्गम स्थान दक्षिन यूराल परवत रूस गिरने का स्थान कैस्पियन सागर लंबाई 2533 किलो मिटर 26 गंगा उद्गम स्थान गोमुखी हीवानी से गिरने का स्थान बंगाल की खाड़ी लंबाई 2525 किलोमीटर 27 आमू दरिया उद्गम स्थान निकोलस श्नेनी पामीर गिरने का स्थान अरव सागर लंबाई 2414 किलोमीटर 28 साल्वीन उद्गम स्थान तिब्बत क्यूलन परवत के दक्षिन गिरने का स्थान मरतावान की खाड़ी लंबाई 2414 किलोमीटर 29 अरकनसास उद्गम स्थान मध्य कॉलोरेडो गिरने का स्थान मिसिसिपी नदी लंबाई 2348 किलोमीटर 30 कोलोरेडो उद्गम स्थान ग्रेंड कांट्री गिरने का स्थान कैलिफोर्निया की खाड़ी लंबाई 2333 किलोमीटर 31 नीपर नाम उद्गम स्थान बलडाई परवत रूस गिरने का स्थान काला सागर लंबाई 2284 किलोमीटर 32 ओहियो उद्गम स्थान पोर्टर कंट्री पैंसिवानिया गिरने का स्थान मिसिसिपी नदी लंबाई 2,102 किलोमीटर 33 इरावदी उद्गम स्थान माली और नामी नदी का संगम मियानमार गिरने का स्थान बंगाल की खाड़ी लंबाई 2,92 किलोमीटर 34 ओरेंज उद्गम स्थान लिसोथो गिरने का स्थान अत्लांटिक महसागर लंबाई 2022 किलो मीट्र किलो मीट्र 25 ओरी नाजमीं को उद्गमस्थान सियरा परिमापरवत गिर्नेकस्थान अटलांटिक महासागर बिलंबाई गिरनेकास्थान किलोमेटर सट आइसदोन उद्गमस्थान टूला रूस गिरनेकास्थान अज्योब सागर्स लंबाई 1968 किलोमेटर 38 टिगरिस उद्गम स्थान टॉरस पर्वत तर्की गिरने का स्थान शत अल अरब लंबाई 1899 किलोमीटर प्रिष्ट 145 अच्छीज नदियों के किनारे बसे विश्व के प्रमुख नगर नगर और नदी एक बगदाद इराग नदी टाइग्रिस दो पर्लिन जर्वनी नदी स्प्री तीन पर्थ ऑस्टेलिया नदी स्वान चार वार्शा पॉलन नदी विस्टुला पाँच अस्वान मिस्र नदी नील छे सेंग्ट लुईस अमेरिका नदी मिसिसिपी साथ रोम इटली नदी टाइवर आठ लंदन इंग्लैन नदी टेम्स नौ पैरिस प्रांस नदी सीन दस मास्को रूस नदी मोस्कावा ग्यारह प्राग गढ्राजे नदी विंतावा बारह बोन जर्मनी नदी राइन तेरह खार्टूम सुडान नदी नील चौध हांकोव चीन नदी यांग्ती सिक्यांग पंदरह काईरह मिस्र नदी नील सोला ब्यूनस आयर्स अर्जंटीना नदी ला प्लाटा सत्रह अंकारा तर्की नदी किजिल अथारा डुंडी स्कॉटलेंड नदी ते उन्नीस लिवरपुल इंग्लेंड नदी मर्सी वीस कोलोन जर्मनी नदी राइन इक्कीस मॉंट्रियल कनाड़ नदी संट लॉरिंस वा केंटन चीन नदी सीक्यां 26 बेलगरेड नदी दन्यूब 27 बुड़ापेस ठंगरी नदी दन्यूब 28 वाशंटन पोटोमिक 29 वियान आस्ट्रिया नदी दन्यूब 30 टोकियो जापान नदी अराकावा 31 शंगहाई चीन नदी यांग टिसी क्यां 32 रंगून म्यानमार नदी इ नदी हट्सन 35 मेडरिड स्पेन नदी मैजेन सेस 36 लिजबन पुर्तगाल तंगस 37 लाहोर पाकिस्तान रावी 38 कराची पाकिस्तान सिंधू 49 डबलिन आइलेंड नदी लीफे 40 दिल्ली भारत नदी यमुना 41 चटगाउं बागलादेश नदी मयानी 42 हेंबर्ग जर्वनी नद इल्ब 43 शिकागो अमेरिका नदी शिकागो 44 बिस्टल इंग्लेंड नदी एवन 45 बस्रा इराक नदी दजला और फरात 43 क्यूबे कनाड़ा नदी सेंट लॉरेंस 47 लेलिंग्राड रूस नदी नेवा 48 टालिंग्राड रूस नदी बोलका 49 उक्याव मयानमार नदी इरावध पचास देंजी जर्मनी नदी वस्टूला थबीस विश्व के प्रमुख जलप्रपात जलप्रपात देश और उचाई मीटर में एंजल देश वेनेजिला उचाई 989 मीटर यॉसेमाइट देश कैलिफोर्निया उचाई 749 मीटर दक्षन मडाल फोसेन देश नार्वे 2614 मीटर कुक वेनन देश वेनेजवी विश्विविला उचाई 610 मीटर सुथनलेंड देश निज यूजलन उचाई 586 मीटर जलप्रपात पृप्रपात परिपोर्न देश कैलिफोरुनिया उचाई 4 enlarवे व्रेत कानवार्ना देश गुवउयाना उचाई 488 मीटर देल्ला देश कनाड़ा उचाई 440 मीटर, गवार्नी देश फ्रांस उचाई 422 मीटर, जोग गरसुपा, देश भारत उचाई 25 मीटर, न्यागरा, देश कनाड़ा एवं अमेरिका की सीमा पर उचाई 120 मीटर, एंजल जलप्रपात केरो नदी परिस्थित है, जोग जलप्रपात शरारत नदी परिस्थित है, इसे महत्मा गांदी जलप्रपात भी कहते हैं, प्रिष्ट 146 27 विश्व की प्रमुग जीले 1. कैस्पियन सागर, संबंदितिक्षेत्र, रूस, कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, अजर्बैजान तथा इरान, शेत्रफल 3. लाक्स, इकत्र हजार, वर्ग किलोमीटर में 2. सुपीरियर जील, संबंदितिक्षेत्र, अमेरिका तथा कराड़ा ख्षेत्रफल, 82,100 किलोमीटर 3. Victoria जील समबंद दिख्शेत्र Kenya, Uganda तथा Tanjania किशेत्र फल 69,400 km 4. ARAL-Sagar जील समबंद दि Elizabeth कajakistan एवं Uzbekistan किशेत्र फल 64,500 km 5. HurITT-resse ए शयुंद tuerash Nigug pollュballdade मेरिका तथा कनाड़ा किशेत्र फल 69,600 km 6. Michigan जील सम्बिदीति क्षेतर स्वयोंसटराश्रों अमेरिका श्यत्रफ़ 5700 किलोमेटर 7. Tanga, Nika जील सम्बिदि क्षेतर तंजनिया, जैंबिया तथा जैरे श्यत्रफल 32,900 किलोमेटर 8. वैकाल जील सम्बिदी क्षेतर रूस श्यत्रफल 31,500 किलोमेटर 9. Great Barrier Jeel, Sambanditik Shetra Kanada, Shetra Fall 31,200 10. Great Slave Jeel, Sambanditik Shetra Kanada, Shetra Fall 28,430 km 11. Eri Jeel, Sambanditik Shetra Sayokhtarashra Amerika तथा Kanada, Shetra Fall 25,745 km 12. Winnipeg Jeel, Sambanditik Shetra Kanada, Shetra Fall 24,341 km 13. Malawi Jeel, Sambanditik Shetra Malawi तथा Mozambik, Shetra Fall 23,310 km 14. Ontario Jeel, Sambanditik Shetra Sayyumtrashtra Amerika तथा Kanada, Shetra Fall 25,930 km 15. Balkhash Jeel, Sambanditik Shetra Kazakistan, Shetra Fall 18,260 km 16. Laloga Jeel, Sambanditik Shetra Roos, Shetra Fall 18,130 km 17. Chad Jeel, Sambanditik Shetra Naizeria, Niger तथा Chad, Shetra Fall 15,540 18. Onega Jeel, Sambanditik Shetra Roos, Shetra Fall 9,842 km 19. Ayer Jeel, Sambanditik Shetra Australia, Shetra Fall 9,583 km 20. Rudolf Jeel, Sambanditik Shetra Kenya, Shetra Fall 9,065 km 21. Titi Kaka Jeel, Sambanditik Shetra, Peru, Bolivia, Shetra Fall 9,065 km 22. Athavasca Jeel, Sambanditik Shetra Kanada, Shetra Fall 8,081 km 23. Nikaragua Jeel, Sambanditik Shetra Nikaragua, Shetra Fall 7,697 km 24. Rendier Jeel, Sambanditik Shetra Kanada, Shetra Fall 6,389 km 25. Isik Kul Jeel, Sambanditik Shetra Kirgistan, Shetra Fall 6,190 km 26. Gindhai Jeel, Sambanditik Shetra Chin, Shetra Fall 5,957 km 27. Torrens Jeel, Sambanditik Shetra Australia, Shetra Fall 5,698 km 28. Vishwake Pramukh Parvat Shikhar Everest Parvat Shikhar, Desh Nepal, Ujai, 8850 km K2 Gardwin Austin, Desh Bharat, Ujai, 8611 km Kanchan Janga, Desh Nepal, Ujai, 8598 km Lahatse 1, Desh Nepal, Ujai, 8501 km Makalu 1, Desh Nepal, Ujai, 8481 km Dholagiri, Desh Nepal, Ujai, 8172 km Nanga Parvat, Desh Bharat, Ujai, 8126 m Annapurna, Desh Nepal, Ujai, 8078 m Grishar Brahm, Desh Pakistan, Ujai, 8068 m Gosain Than, Desh Chin, Ujai, 8018 m Kamech, Desh Bharat, Ujai, 77756 m Namcha Varwa, Desh Chin, Ujai, 77756 m Gul Mandhata, Desh Chin, Ujai, 7728 m Pirichmeel, Desh Pakistan, Ujai, 7728 m Prisht, 147 39, Vishwake Pramukh, Dweep 1. Naam, Greenland, Avastati Architect Mahasagar Kshetra Far Varga Kilometer में 21,75,000 2. New Guinea, Avastati Pashan Prashant Mahasagar Kshetrapal, 789,00, 900,000 3. Borneo, Avastati Hind Mahasagar Kshetrapal, 7,51,000 Kshetrapal, 7,51,000 4. Medagaskar, Avastati Hind Mahasagar Kshetrapal, 5,87,041 km 5. Bevin Dweep, Kanada, Avastati Uttari Architect Mahasagar Kshetrapal, 5,7,451 m Sath, Honshu Japan, Avastati Uttari Pashchimi Prashant Mahasagar Kshetrapal, 2,3,092 km 9. Victoria Dweep, Kanada Avastati Uttari Drove Mahasagar Kshetrapal, 1,96,236 m 10. E. Lismere Dweep, Kanada Avastati Uttari Drove Mahasagar Kshetrapal, 1,96,236 m 11. Sulawesi, Indonesia Avastati Hind Mahasagar Kshetrapal, 1,78,700 m 12. Dakshini Dweep, New Zealand Avastati Dakshini Pashimi Prashant Mahasagar Kshetrapal, 1,50,408 m 13. Java Dweep, Indonesia Avastati Hind Mahasagar Kshetrapal, 1,26,400 m 14. Uttari Dweep, New Zealand Avastati Dakshini Pashimi Prashant Mahasagar Kshetrapal, 1,14,687 m 15. Cuba Avastati Caribbean Sagar Kshetrapal, 1,10,922 m 16. Luzon Dweep Avastati Pashimi Prashant Mahasagar Kshetrapal, 1,46,68 m 17. Iceland 17. Iceland Avastati Uttari Atlantic Mahasagar Kshetrapal, 1,03,000,00,000 km 18. Ireland Avastati Uttari Atlantic Mahasagar Kshetrapal, 2,406 m 19. Tasmania Avastati Dakshini Pashimi Prashant Mahasagar Kshetrapal, 67,900 m 20. Sri Lanka Avastati Hind Mahasagar Kshetrapal, 65,600 वर्ग किलोमीटर 30. विश्व के प्रमुख पठार 1. Greenland का पठार अंद अंद महasagar के उत्तरी भाग में लगभग 21,75,600,000 वर्ग किलोमीटर पठार मादरे परवत श्रेणियों की मध्य स्थित है 4. तिबबत का पठार दक्षिन अमेरिका के मध्यपूर्वी भाग में ये पठार त्रिबुजाकार रूप में स्थित है 7. बोलीविया का पठार ये पठार 800 किलोमीटर लंबा और 128 किलोमीटर चौड़ा तथा इसकी ओसत उजाई 3,110 मीटर है ये बोलीविया के एंडीज परवतमाला क्षेतर में विस्तित रूप में पहला है 8. अलास्का का पठार इसका निर्मान यूकन और उसकी सहाइक नदियों द्वारा हुई है आतहा इसे यूकन का पठार भी कहा जाता है कनाड़ा की ओर इसकी उजाई लगभग 900 मीटर है 9. ग्रेट बेसिन का पठार ये कोलम्बिया पठार के दक्षिन में कॉलरोड़ो और कोलम्बिया नदियों के मध्ये 5,25,000 बर्ग किलोमेटर क्षेतर में विस्तित है 10. कॉलोरेडो का पठार ये ग्रेट बेसिन के दक्षिन में इस्तित है तथा इसका विस्तार युटाहा और एरिजोना राज्यों में पाया जाता है 11. दक्कन का पठार ये पठार दक्षिन भारत में इस्तित है इसे तीन और से परवत श्रेणियों ने घेर रखा है इसके पूर्व में पूर्वी घाट, पश्चिम में पश्चिमी घाट तथा, उत्तर में विंद्याचर एवं सत्पुड़ा की श्रेणिया है 12. इरान का पठार इसे एशिया माइनर का पठार या इरान का मध्यवर्दी पठार भी कहते हैं इसकी उसत उचाई 900-1500 मीटर की मध्य है 13. अरब का पठार ये दक्षिन पश्चिम एशिया में स्थित है इसके पूर्व में फारस की खाड़ी, पश्चिम में लाल सागर, उत्तर पश्चिम में भूमध्य सागर और दक्षिन में अरब सागर स्थित है 14. अनातॉलिया का पठार ये टर्की के एंटिक एवम टारस फ्रेनियों में के मध्य स्थित है इसे टर्की का पठार भी कहते हैं इसकी उसत उचाई 800 मीटर है 15. अभी सीनिया का पठार ये पठार पूर्वी अफ्रीका के एथियोपिया एवम सोमालिया के एक शेतर में विस्तरत रूप में पहला है 16. बेडा गासकर का पठार बेडा गासकर द्वीब अफ्रीका के दक्षिन पूर बहिंद महसागर में इस्थित है इस द्वीब की मध्यवर्दी भाग पठारी है जिसे मेडा गासकर या माला गासी का पठार कहा जाता है 17. आस्ट्रेलिया का पठार आस्ट्रेलिया के पश्चिमी भाग में आस्ट्रेलिया का पठार इस्थित है इसकी सामाने उज़ाई 180-600 मीटर की मध्य है इस पठार का दक्षिनी भाग मरुस्तर ये है 18. चिया पास का पठार ये दक्षिनी मेक्सिको में प्रशांत महसागर के तड़ पर इस्थित है इसके उत्तर में तबास को दक्षिन पश्चिम में ते हुआ एपिक की खाड़ी पूर्व में गवाटेमाला और पश्चिम में ओकसका और बेरा क्रूज इस्थित है 19. मैसेटा का पठार स्पेन के आईबियोरियन प्राइदवी पर मैसेटा का पठार इस्थित है इस पठार की औसत उजाई 610 मीटर है 20. इंडोचीन का पठार गिदक्षिनी एशिया के पूर्वी प्राइदवी पर स्थित है इस भाग पर साल्विन, सीकांग, मीकांग, मीनाम, आदी नदियां प्रवाहित होती है 31. विश्व के प्रमुख रेगिस्तान 1. सहारा, क्षेत्रफल किलोमीटर स्क्वेर में 84,500,000 km2 विश्व ऑस्टार क्षेत्र अलजीरिया, चाड, लीबिया, माली, मारितानिया, नाईजर, सूडान, क्युनिशिया, मिस्ट और मुरकू 2. ऑस्ट्रेलियन क्षेत्रपल 15,500,000 वर्ग किलोमीटर पर स्क्वेर विश्वेर्ट ग्रेट सेंडवी ग्रेट विक्टोरिया, सिंसं, गिबसन तथा स्टूवर्ट रेगिस्तानी क्षेतर इसमें समलित हैं तीन अरेबियन क्षेत्रपल 13,00,000 वर्ग किलोमीटर स्कोइर विस्तार क्षेत्र दक्षिन अरब, साउदी अरब, यमन, सीरिया, खारी क्षेत्र एवं नाफूत इक्षेत्र के रेगिस्तान सम्लित हैं चार घुबी इक्षेत्रफल 10,40,000 किलोमीटर पर स्क्वेर विस्तार इक्षेत्र मंगोलिया और चीन पांच काला हारी इक्षेत्रफल 5,20,000 इस्तार इक्षेत्र बोटसवाना अफरीकी मध्य 6 टाकला माकन क्षीत्रपल 3,23,000 विस्तारक्षेत्र सीकियांग चीन 7 सोनो रणeled DVD poorer थीन लाघ दस हजार विस्तारक्षेत्र एरिजोना एवं कैदिफोर्निया युए से तथा मेक्सिको 8 नामिव क्षेत्रपल 3,10,000 स्कोर किलो मिट्र विस्तार क्षेत्र तक्षिन अफ्रीका नामी विया 9. कराकुम क्षेत्र पल दो लाग सतर हजार किलोमीटर पर स्क्वेर विस्तार क्षेत्र तुंक मेनिस्तान 10. थार क्षेत्र दो लाग साथ हजार विस्तार क्षेत्र तरी पश्रीमी भारत और पाकिस्तान ग्यारह सोमाली क्षेतरफल 2,60,000 विस्तार क्षेतर सोमालिया अफरीका बारह अटा कामा क्षेतरफल 1,80,000 किलोमीटर पर स्कुएर विस्तार क्षेतर उत्तरी चिली दक्षिनी अमेरिका तेरह काजल कुं एक लाग असी हजार विस्तार अक्षेतर उस्बेकिस्तान और कजाकिस्तान 14 दस्ते लुट खेतर वावन हजार विस्तार अक्षेतर पूर्वी इरान बाद रहा मोजाब क्षेत्रफल 35,000 दिस्तार क्षेत्र दक्षिनी कैलिफोर्णिया सायुक्त राश्टर अमेरिका 16 दसिन्तो डे सैचुरा क्षेत्रफल 26 लाख दिस्तार क्षेत्र उत्तरी पशिमी पेरू दक्षिनी अमेरिका नोट काराकुम और काजिलकुम दोनों के समिलित रूप को तुरकिस्तान मरुस्थल के नाम से भी जाना जाता है प्रेश्ट 149 32 विश्व के प्रमुक देशों की राजधानी एवं मुद्रा देश एशिया भारत राजधानी नई दिल्ली मुद्रा रुपिया बांगलदेश धाका टका भूटान थिम्पू नगुल्ट्रम नेपाल काटमांडू रुपिया ब्यानमार नेई पैताव कयात पाकिस्तान इस्लामबाद रुपिया अफगानिस्तान काबुल अफगानी चीन बीजिंग युआन शिरिलंका कोलंबो रुपिया इरान तेहरान रियाल इराक बगदाद दिनार इंडोनेशिया जकार्ता मुद्रा रुपिया बहरीन मनामा दिनार मंगोलिया उलान बतोर तुगारिक मलेशिया कुवालालंपुर रिंगरगित माल्दीव माले रुपिया लेबनान बेरूत पाउंड लाओस ब्यंतियान न्यूकी पलाओ कुवैत कुवैत सिटी दिनार वियतनाम हनोई डाग सयुक्त अरब अमिरात अभुधावी दिर्हम ताइवान ताइपे डॉलर किर्गिस्तान विशकेक सोम तुर्की अंकारा दीरा इसराइल जेरुसलम न्यूशेकेल जॉर्डन अम्मान दिनार कतर लोधोह वियाल कंबोडिया नहों पिन वियल तर कोरिया प्योंग प्यांग वान दक्षिन कोरिया सियोल वान मकाव पताका जापान टोकियो येन ब्रुनेई बंदर सेरी डॉलर विक्टोरिया डॉलर गुआम अगाना डॉलर ओमान मसकट रियाल फिलिपिन्स मनीला पीसो सीरिया धमिश्क पाउंड साओधी अरब रियाद रियाल सिंगापूर सिंगापूर डॉलर उजबेकिस्तान ताशकन सुम्त कजाकिस्तान अलमाटा तैनेगे यमन साना रियाल सोमोनी तुर्कमेरिस्तान अश्काबाद मनाथ अफ्रीका अंगोला राजधानी लुआंडा मुद्रा कुवांजा अल्जीरिया अल्जीर्स दियान दिनार मॉरिश्यस पोर्ट लुईस रुपिया मोरको रबात दिरहम मोजांबिक मपूतो मेटिकल नामीबिया बिंधॉक रेंद नैजर नामी णैजीरिया लागोस नेहरा रवांडा किगाली असेनेगल दकार फ्रेंग समालिया गधिशू शिलिगषिनवेका प्रेटोरिया रेंड सुडान खार्तूम पाउंद तंझानिया दोडो मा शिली सेचेल्स विक्तोरिया अरुप्या तुनिश्या तुनि नरीबो फ्रेंक, मलावी, लिलागाव कवाचा, बोच्वाना, गैबरोन पुला, बुरुंडी, बुजुमंबुरा फ्रेंक, केमरून, याउंडे फ्रेंक, कांगो, ब्राजाविला CFA फ्रेंक, बेनन, पोटा नीवो फ्रेंक, कैप वर्डे, प्रेया एस्कुडो, चाड एन दजामेना फ्रेंक, माली बमाको फ्रेंक, मारीतानिया नौक चोटु ओगुवा, लियो नियन सेंट डेनिस फ्रेंक, स्वाजीलेंड मबानेनी लिलान गिनी, सियरा लियोन, प्रीटाउन लियोन, इरिट्रिया अस्मारा बिर्रे, लैसोथो मसेरू लेती, प्रिष्ट एक्स पचास, युगांडा, राजधानी कंपाला, मुद्रा शिलिंग, जांबिया, लुसाका क्वाचा, जिंबावे, हरारे डॉलर, कांगो, राजधानी किन्शासा, मुद्रा जैरे, टोगो, राजधानी लोमे, मुद्रा फ्रेंक, मिस्र, काहिरा पाउंड, इथियोपिया, लाइबेरिया मोन रोविया फ्रेंग गैबोन ली व्रैवीले फ्रेंग सीएफ़े गांबिया बंजुल दलाशी जीब offenders जीब marque बुर्किना फासो, क्वागा दोगी फ्रेंक, कोमोरोस मौरोनी फ्रेंक, कोटे दा आईवरी, यामो उसक्रो फ्रेंक, गुयाना मालाबो फ्रेंक, गिनी विशाव विचाव प्रीचो, सावटों सावटों डोब्रा उत्तरी अमेरिका एवं केरेबियन सागरिय देश, कनाडा, उतावा डालर, क्यूबा, हवाना पीसो, पनामा, पनामा सिटी, बालबुआ, बर्मुडा, हैमिल्टन डॉलर, बहमास, नसाउ डॉलर, बारबाडोस, ब्रिच्टाउन डॉलर, कोस्टारिका, सौन जोस, कोलन, बैलीज, बेल मोपान डॉलर, मेक्सिको, मेक्सिको सिटी पीसो, सहित्राज अमेरिका, वाशिंग्टन डीसी डॉलर, डोमीनिका, रोसेउ डॉलर, डोमीनियन, सेंटो डॉमिंगो पीसो, होंडूरस, टेगु सिगलपा लेंपीरा, नीदरलेंड, ब्लैंस्टर्ड गिल्डर, बर्जन द्वीपसमू, चार लोटे अमाली, डालर, ग्वाटेमाला, ग्वाटेमाला सिटी, क्वाट्जाल, निकारागुआ, मनागुआ, न्यू कोरडोबा, जमाइका, किंस्टन डॉलर, ग्रेनाडा, सेंट जॉर्ज डॉलर, ग्वाडेलोप वसे तेरे, फ्रेंक, अल सल् सेंट जॉन्स, कोलन, सेंट लूसिया, कैस्टिज डॉलर, सेंट केट्स वा नैविस, बेश से तेरे डॉलर, प्यू तोरेंको, साउन जुआन, डॉलर, सेंट विंसेट वा ग्रेनेडाइन्स, किंस्टाउन डॉलर, दक्षनी अमेरिका, ब्राजील, साओ पावलो, कुजेरा चिली, सांति यागो, पीसो, इक्वाडोर, क्विटो, सुक्रे, सूरिनाम, परामारिबो, गिल्डर, वेनेजविला, काराकस, बोलिवर, अर्जेंटीन, व्यूनस, आयर्ज, अंजेंटीनो, त्रिनिदाद वा टॉबेगो, पोर्ट अफ स्पेन, डॉलर, पेरु, लीमा, न अरुबा, ओरेंज स्टेडे गिल्डर, बोलिविया, लापाज, बोलिवियानो, फ्रेंच, गुईयान, कोईयनी, फ्रेंक, यूरोप, रूस, मास्को, रुबल, स्पेन, मेड्रिड, स्पैसेता, आस्ट्रिया, वियाना, शिलिंग, आर्मीनिया, येरेवान, रुबल, प्रे अर्मनी, बर्लिन, दियूश, मार्क, युनान, एथिन्स, ब्राचमा, हंगरी, गुड़पेस्ट, फ्रेंट, देन्मार्क, कोपनहेगन, क्रॉन, लिथवानिया, विलियनियस, लितास, एस्टोनिया, तालीन, क्रुन, स्वीडेन, स्टोक्होम, क्रोन, स्वीजलें, बर्न, ब्रिटेन, लंदन, पाउन, मैसीडोनिया, स्कोप्रजे दिनार, स्लोबेनिया, लिव क्लियान दिनार, सर्भिया, बल्ग्रेड दिनार, यूक्रेण, कीव, हीरिवीनिया, फिनलेंड, हेलन्सिगी, मारका, नीदलेंड्स, एमस्टर्डम, गेल्डर, आइसलेंड, आरइस्ट, लिव, माल्टा, वालटा, पाउप्ण, लिंचे टीन, वादूज, फ्रेंक, सान मारिनो, सान मारिनो, लीरा, बोसनिया, हर्जे गोविना, सराययवो दिनार, अंडोरा, अंडोरा-ला-विले, फ्रेंक, पैसेता, अजर्बैजान, बाकू, मनाथ, जॉर्जिया, Tbilisi, Lorry, Ireland, Dublin, Brown, Luxembourg, Luxembourg, Frank, Belgium, Brussels, Frank, Bulgaria, Sofia, Leva, Albania, Tirana, Lake, Latavia, Viga, Rubel, Belarus, Minsk, Rubel, Moldavia, Kishinev, Rubel, Krošia, Jagrev, Dinar, Italy, Rome, Lira, Slovak, Gajraje, Bratislava, Crown, ओसी नियाई देश, Australia, Canberra, Dollar, New Zealand, Wellington, Dollar, Micronesia, Pilikir, Dollar, Toga, Nuko, Alafa, Pang, वाना आतु, Port Villa, Watu, Kiribati, Barriki, Dollar, Papua, New Guinea, Vot, Moreswi, किना, French, Polynesia, Papi, D, Frank, फिजी, सुवा, Dollar, Marshall, Leap, Majuro, Dollar, Nauru, Yaren, Dollar, Tuvalu, Phuna, Footy, Dollar, बश्टिमी, Samoa, A.P.A. ताला, New Caledonia, Normia, Frank, Palau, यानी, Belao, Kodor, USA, Dollar, Solomon, द्वीबसमू, Khoniara, Dollar, Dollar, 33, विश्व के भू आवेश्टित देश, वो देश हैं, जिसमें समुंदरी तर्ट रेखा नहीं पाई जाती, ये देश चारो और से अन्य देशों की भगोलिक सीमाओं से घिरे रहते हैं, विश्व में कुल 44 देश भू आवेश्टित हैं, एशिया, अफगानिस्तान, नेपाल, मंगोलिया, लाओस, अजर्बैजान, उसबेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, भूटान, कजाकिस्तान, किर पूरा, लिंचेस्टीन, माल्डोवा, अफ्रीका, बोट्सवाना, बुरुंडी, चाड, लेसोथो, मलाभी, माली, नाइजर, जिंबावे, दक्षिन, रोडीशिया, लुआंडा, स्वीजलिन, यूगान्डा, जामिविया, उत्री, रोडीशिया, बुरकिना, फासो, अपर बोल्टा, रवांडा, दक्षिन, अमेरिका, बोलीविया, और पराग्वे, सबसे बड़ा बुआवेश्टित देश कजाकिस्तान है, बुआवेश्टित देशों में दू ऐसे देश हैं, जो दोहरे बुआवेश्टित हैं, अर्थात ये देश चारो ओर से उन देशों से ख पराग्शानकारी he, भारत उत्तरी गोलार्द में, आट दिग्री चार मिनट से 37 दिग्री छह मिनट, उत्तरी अक्षांश और 68 दिग्री 7 मिनट तथा 97 दिग्री 25 मिनट पूरवी देशांतार के बीच इस्थित है, सबोन भारत का अक्षांश ये विस्तार 6 दिग्री 4 उत्तरी अक्षांच के मद्ध है भारत का क्षेत्रफल 32,87,263 वर्ग किलोमीटर है क्षेत्रफल के द्रिष्टिकोन से भारत विश्व का साथ सबसे बड़ा देश है जबके जनसंख्या के द्रिष्टिकोन से ये विश्व का दूसरा सबसे बड़ा देश है क्षेत्रफल की द चार दो प्रतीशत है जबकि इसकी जनसंख्या संपूर्ण विश्व की जनसंख्या का 16.7 प्रतीशत है दो हजार एक इसवी की जनगर्णा के अनुसार जनसंख्या की दृष्टी से विश्व के आट बड़े देश हैं चीन भारत सेयुक्तुराश्ट अमेरिका इंडोनेशिय ब्राजील पाकिस्तान बांग्लदेश एवं रूस भारत का उत्तर से दक्षिन में विस्तार 3214 किलोमीटर है वह पूरब से पश्टिम में विस्तार 2933 किलोमीटर है भारत के स्थल सीमा की लंबाई 15200 किलोमीटर है इसके तट्य भाग की लंबाई 7516.5 किलोमीटर है चीन, पाकिस्तान, नेपाल, म्यामार, भूटान और अफगानिस्तान है इसके साथ भारत की सीमा की लंबाई क्रमशाह 4096 किलोमीटर, 3917 किलोमीटर, 3310 किलोमीटर और 1752 किलोमीटर, 1458 किलोमीटर, 587 किलोमीटर एवं 80 किलोमीटर है भारत के जल्य सीमा पांग देशों से मिल खल सीमा से लगे देश, बांगलदेश, म्यामार और पाकिस्तान। भारत का सबसे दक्षिनी बिंदू इंद्रा पॉइंट है। ये निकोबार त्वीब सम्हू में इस्थित है। पहले इसका नाम पिग मीलियन पॉइंट था। ये भूमध्य रेखा से 846 किलोमीटर दूर है भारत के सबसे उत्तरी बिंदू इंद्रा कॉल जम्मू कश्मीर राज्ये में हैं, पश्चिमी बिंदू सरक्रीक गुजरात एवं पूर्वी बिंदू वालांगू करुणाचल प्रदेश में हैं। कोलाबा पॉइंट मुंबई में, पॉइंट कालिमीरे तमिलनाडू में पॉइंट पेड्रो जाफना शिर्लंका के उत्तरपूर में हैं। भारत एवं चीन की सीमा को मैक मोहन रेखा कहते हैं। ये रेखा 1914 इस्वी में शिमला में निरधारित की गई थी। इसकी उत्तरी पूरवी सीमा की लंबाई लगभग 4224 किलोमीटर है। भारत और अफगा अकिस्तान के बीच रेटकिल्फ रेखा है जो 15 अगस्त 1947 इसवी को सर एम रेटकिल्फ के द्वारा निरधारित की गई थी। दक्षिन में श्रिलंका भारत से पाक जलसंदी तथा मननार की खाड़ी द्वारा अलग होता है। श्रिलंका के बाद भारत का दूसरा निकरतम सम मुंद्री बडूसी देश इंडोनेशिया है जो निकोबार ग्रीब सम्भू के अंतिमदूई ग्रेट निकोबार के दक्षिन में स्थित है। भारत का मानक समय इल्हाबाद के निकर्ड मिर्जापूर से गुजरने वाली 82 सही एक बटा दो डिग्री पूर्वी देशांतर पांच राज्यों उत्तरपदेश, मध्यपदेश, च्छत्यजगर, औरीसा, आंध्रपदेश से होकर गुजरता है। प्रिष्ट 153 पडोसी देशों से लगा सबसे लंबा संबध हुराचे देश, बांगलदेश सबसे लंबा संबध हुराचे, पश्चि मंगाल, चीन, जम्मु कश्मीर, पाकिस्तान, राजस्थान, नेपाल, बिहार, मियामार, मिजोरम, बुटान, आसम, अफगानिस्तान, जम्मु कश्मी पाकिस्तान एवं भारत की सीमा को स्पर्ष करने वाले भारती राजी है जमो कश्मीर, पंजाब, लाजस्थान तथा गुजरात भारत एवं चीन की सीमा से सटे राजी है जमो कश्मीर, हिमाचल परदेश, उत्राखण, सिक्किम तथा अरुनाचल परदेश म्यानमार की सीमा को सपर्ष करने वाले भारती राजी हैं अरुनाचल पनेश, नागलेंड, मड़ीपूर तथा मिजोरम बांगलादेश की सीमा से सटे भारती राजी हैं मिजोरम, त्रिपुरा, असम, मिघाले एवं पशिम बंगाल भारत के कुल सत्रह राजी पडोसी देशों की सीमा से जुड़ते हैं, पूर्वोत्तर भारती राजीयों में नागलेंड, मड़ीपूर, अरुनाचल प्रदेश एवं सिक्किम की सीमाएं बंगलादेश से नहीं मिलती हैं तीन और बंगलेश से घिरा राज्यत रिपूरा है, संकोष नदी असम एवं अरुनाचल प्रदेश के बीच सीमा बनाती है, जोजिला दर्रे का निर्मान, सिंदु नदी द्वारा, शिपकिला का निर्मान, सतलच नजी द्वारा एवं जै लैपला का निर्मान, तिस्ता न आई गई है, बुर्जल दर्रा श्री नगर से गिल गित को जोड़ती है, बनिहाल दर्रे से जम्मू से श्री नगर जाने का मार्ग गुजरता है, जवाहर सुरंग इसी में स्थित है, शिपकिला दर्रा श्रिमला से तिबबत को जोड़ता है, तीन अर्द चंद्राकार समद करन्य कुमारी में मिलते हैं भारत के प्रमुख दर्रे कराकोरम दर्रा राज्य जम्मुकश्मीर जोजिला दर्रा जम्मुकश्मीर पीर पंजाल दर्रा जम्मुकश्मीर बनिहाल दर्रा जम्मुकश्मीर बुर्जिल दर्रा जम्मुकश्मीर शिपकिला दर्रा हिमाचल प्रद जेलेपला दर्रा सिक्म, वोमबीडला दर्रा अरुनाचल परतिश, यांग्याप दर्रा अरुनाचल परतिश, तुजू दर्रा मड़िपुर। 2. भारत का बहुतिक स्वरूप देश के कुल क्षेत्रफल के 10.7 प्रतीशत भाग पर उच्चे परवत श्रेनिया हैं, जिनकी उच्चाई समुद्र तल से 2135 मीटर या उनसे अधिक है, 305 मीटर से 2135 मीटर की उचाई वाली पाहाडियां 18.6 प्रतीशत भू भाग पर फैली है, 43 प्रतीशत भू भाग पर विस्तरत मैदान का विस्तार है, बहुत तेख रचना तथा धरातल के स्वरूप के अनुसार भारत को पांच भागों में बाटा गया है, यह था एक, उत्तरी परवती मैदान, दो, विशाल मैदान, तीन, प्राइदवीपी पठार, चार, मरुस्तली प्रदेश तथा पांच, समुद्र तठी मैदान, हिमाले का प्रादेशिक विभाजन, प्रादेशिक विभाज, पंजाब हिमाले, लंबाई 560 किलोमीटर, विस्तार सिंदु एवं सतलज नदियों के मद है, कुमायू हिमाले, लंबाई 320 किलोमीटर, विस्तार सतलज एवं काली नदियों के मद है, नेपाल हिमाले लंबाई 800 किलोमीटर विस्तार काली एवं तिस्ता नदियों के मध्य है असम हिमाले लंबाई 720 किलोमीटर विस्तार तिस्ता एवं दिहांग नदियों के मध्य है भू वैज्ञानिकों के मतानुसार जहां आज हिमाले पहाड है वहां तिथिस नामक उत्तिला समुन्द था हिमाले की उत्रति के संबंद में आदरिक सिधान प्लेट वी वर्तिनी की प्लेट टेक्टो निक्स है प्रिष्ट 154 रावली की पहाड़ियां राजस्थान राज्जे में हैं ये सबसे पुरानी चटानों से बनी है इस पहाड़े की सबसे उंची जोटी माउंट आवो परस्थित गुरू शिखर है इसकी उंचाई 1722 मीटर है अरावली के पश्चिमी की ओर से माही एवम लूनी नदी निकलती ह लूनी नदी कच्छ के रंड्स में गायब हो जाती है अरावली के पूर्व की ओर बनास नदी निकलती है नोट वैसी नदी जो जमीन में ही लुप्त हो जाती है उससे दरीवर आफ पी मेरल कहते हैं मालवा का पठार मद्य पदेश एवम 36 गड़ राज्जे में है ये जवा परवत माला उत्तर भारत को दक्षिन भारत से अलग करता है मैकाल पठार 36 गड़ में है मैकाल पहाडी का सरवोच शिखर अमर कंटक 1036 मीटर है ये पुरानी चट्टानों का बना एक ब्लॉक परवत है इसके पश्यम की ओर से नर्मदा नदी उत्तर की ओर से सोन नदी और द करने शिभंडार की चिष्टी से ये भारत का सबसे संपन्न प्रदेश है सत्पुडा की पहाडियां मद्य प्रदेश राज्ये में ये जवाला मुखिय चटानों से बनी हुई है इनकी सबसे उंची चोटी दूप गड़ी 1350 मीटर है जो महादेव परवत परस्थित है इसक शिमी घाट से उत्तर्स में गुजरात के सौराश्ट्र प्रदेश में गिर्की पहाडियां मिलती है जो एशियाई सिंग के लिए विख्यात है दकन का पठार महाराश्ट्र राज्ये में है ये ज्वाला मुखिय वेसार्ट चटानों का बना है ये काले मिट्टी का ख्षेत परिवर्धे चटानों से बना इस पठार के पर्षिमी भाग में बाबा बुदन की पहाडी तथा ब्रह्मागिरी की पहाडी है नीलगिरी की पहाडी तमिल नाडू में है जो एक ब्लॉक परवत है ये मुख्य तहा चालनो काईट पठार से बनी है इसकी सबसे उंची चोट डोडा बेटा 2637 मीटर है जो दक्षिन भारत की दूसरी सबसे उंची चोटी है उटक मंड इसी पहाडी पर है तमिलनाडु राज्जे में नीलगिरी के दक्षिन भाग में पाल घाट है पाल घाट गैप पश्चिम एवं पूर्वी घाट का मिलंस्थल है अर्थात पूर्वी कोदी है जिसकी लगुचाई 2696 मीटर है यह अन्नामलाई की पहाडी पर इस्थित है नोट अन्यमुदी तीन पहाडियों का केंद्रबिंदु है यहां से तीन पहाडी श्रंक लाएं तीन दिशाओं में जाती है दक्षिन की और इलाईजी काड़ामम की पहाडियां उत्तर क की और आन्नामलाई की पहाडियां तथा उत्तरपूर्व की और पालनी की पहाडियां है पर सद्व परियातक सल कोडाई कनाल पालनी पहाडियों में यह तμηल नदू में स्थित है आंधक रिज और उणिसा के टट्लिभाग में महिंद्रिगिरी पहाडी प्रिष्ट 155 भार एवं तीन गोदावरी डेल्टा से लेकर उत्तरी तर्ट ये भाग को उत्तरी सरकार तर्ट कहलाता है भारत के पूर्भी तर्ट पस्तित प्रमुख बंदरगाहा है पारादीप, उडिसा, कोलकाता, पश्रिमंगाल, विशाखा पतनम आंधरपदेश, चेन्नाई, तूती कोरि एवं एन्नोर, तमिलनाडू, विशाखा पतनम बंदरगाहा डाल्फिन नोस बहाडी के पीछे सुरक्षित है, पूर्वी तर्पस्तित प्रमुख लैगून है, पुलिकट, चेन्नाई, स्चिलका, पूरी तथा कोलेरू आंधरपदेश, नोट, लैगून, समुंद्रिक शे को निम्न भागों में बाटा गया है, एक गुजरात से गोवा तक का तर्थिये भाग, केक्षेत्र कोंकन तर्थ, दो कोवा से करनाटक के मैंगलोर तक का तर्थिये क्षेत्र केनेरा तर्थ, तथा तीन मैंगलोर से कन्यकुमारी तक का तर्थिये क्षेत्र मालाबार तर्थ कयाल कहते हैं भारत में दो द्वीब समु हैं एक अंडमान निकोबार द्वीब समु दो लक्ष द्वीब द्वीब समु अंडमान निकोबार द्वीब समु बंगाल के खाड़ी में इस्थित है इसमें करीब 247 चोटे चोटे द्वीब हैं निकोबार में 19 द्वीब हैं कि ग्रानी तंत्र लगाया हुआ है बंगाल के खाड़ी में नदियों ने जलोड मिट्टी के निक्षेव द्वारा कई द्वीबों का निर्मान किया है हुगली के निकट 20 किलोमीटर लंबा सागर द्वीब है जिसे गंगा सागर के नाम से जाना जाता है यहां नियू मूर नामक द्वीब का निर्मान हाल ही में हुआ है अंड़मान निकोबार द्वीब समहो की सबसे उची परवत चोटी सैडल पीक 730 मीटर है मांट हेरियड दक्षिन अंड़मान में तथा मांट थूलियर निकोबार द्वीब समहो में स्थित है केंदर शासत प्रदेश का सबसे पतन बंदरगाह पोर्ट ब्लेयर दक्षिनी अंडमान है नैलोर के निकट श्री हरी कोटा प्रवाल देन में द्वीब है पुलिकट जील इसी द्वीब द्वारा समुझ से भिलग है लक्ष द्वीब द्वीब समू अरप सागर में स्थित है इसमें कुल 36 द्वीब है इसमें क बैरन तथा नार कोंडम नामक दो प्रसद ज्वाला मुखी द्वीब है बैरन द्वीब अंडमान तथा निकोबार द्वीब समू में एक सक्रिय ज्वाला मुखी है जबकि नार कोंडम दो सुशुप्त ज्वाला मुखी है प्रिश्ट 156 इन भारत की नदियां सतलज नदी उद्गम मानसरोबर जील के समीब स्थित राकस्ताल उचाई समंद्रतल से 4550 मीटर, संगम या मोहाना चिनाब नरी लंबाई किलोमीटर लगभग 1500 भारत में 1050, विशेश, श्रिवालिक परवत श्रंखला को कारती हुई पंजाब में प्रवेश करती है लोधियाना तथा फिरोसपूर तटवरती नकर है। सिंधु नदी, उदगम तिबबत में मानसरोबर जील के पास, सानोक या बाब हिमनच से, संगम या मोहाना अरब सागल, लंबाई 2880 भारत में 1114, विशेश, इसकी साहयक नदियां हैं सदलज, चिनाब, रावी, व्यास तथा जहिलम, रावी, नदी, उदगम कांगणा जिले में रोहतांग दर्रे के समीब, संगम चिनाब नदी, लंबाई 725 किलोमीटर, विशेश, कुछ नहीं, व्यास नदी, उदगम रोहतांग दर्रे के समीब, व्यास कुंड से 4330 मीटर की उचाई पर, संगम हारी के कपूर्थला के समीब, सतलज, नदी, लंबाई 470 किलोमीटर, विशेश, कुलो गाटी से वहती हुई दोहलादार धर्वत को पारकर पंचाब के मैदान में पहुँचती हैं, जेरम, उदगम बेरिनाग कश् के समीब, शेशनाब जील, संगम चिनाब नदी, लंबाई 724 भारत में 400, विशेश, शिरिनगर में शिकारा या बजरे चलाए जाते हैं, गंगा नदी, उदगम गंगोत्री के पास गोमुख, हिमानी समुद्रतल से 3900 मीटर भी उचाई, अधिक उचाई पर, संगम बंगाल के खाड़ी, लंबाई 2525 भारत में, नोट, नदी की लंबाई भारत भौतिक परियावरण वर्ग 11, NCERT के परिशिष्ट तृतिय से ली गई है, नोट समा, विशेश, गंगा वास्तम में भागी रती एवं अलकनन्दा नदियों का समिलित नाम है, प्रमुख साहक नदिया यमुना, गंडक, घागरा, कोसी, आदी, यमुना नदी, उद्गम, बंदर पूंच के पर्शिमी ढाल पर, इस्तित यमुनोत्री हीमानी, उचाई, समुद्र तल से 6,316 मीटर, संगम, प्रयाग, इलहबाद में, गंगा नदी, लंबाई 1375 किलोमीटर, विशेश, इसके सहा नदियां हैं, चंबल, बेदवा, तथा केन, ये तीनों ही नदियां दक्षिन से यमुना में मिलती हैं, चंबल नदी, उद्गम, बध्यपदेश में महु के समीप, स्थित, जाना, पावा, पहाडी, उचाई, समुद्र तल से 616 मीटर, संगम, इटावा, उत्तर प्रदेश से 38 किलो मीटर दूर, यमुना नदी, लंबाई, 1050 किलो मीटर, विशेश, देश के सबसे गहरे खटों का निर्मान, इसकी सहायक नदियां हैं, काली, सिंध, पारवती, सिप्ता तथा बनास, राम गंगा नदी, उद्गम, नैनिताल के समीप, यमाले श्रिनी का दक्षिनी संगम, कनोच के निकट गंगा नदी, लंबाई, 696 किलो मीटर, विशेश, खोन, इसकी प्रमुख सहायक नदी है, शारदा, काली गंगा, उद्गम, कुमायू, हिमाले का मिलाम, हिमनद, संगम, वहराम घाट के समीप, घागरा नदी, लंबाई, 602 किलो मीटर, विशेश, इ या पूरवी राम गंगा या चौकिया, घागरा या करनाली या कौरियाला, उद्गम, नेपाल में तलका कोट से, 37 किलो मीटर उत्तर पश्टि में, मपासा तुम हिमानी, संगम, सारन तथा बलिया, जिले की सीमा पर गंगा नदी, लंबाई, 1080 किलो मीटर, विशेश, शिव 157, गंडक नदी, नेपाल में शालिग्राम तथा मैदानी भाग में नारायनी, उद्गम, नेपाल, संगम, पटना के समीब गंगा नदी, लंबाई, भारत में 425, विशेश, साहक नदिया, काली गंडक तथा तिशूली गंगा है, इसमें मिलने वाले गोल पत्थरों को शा गंगा नदी, लंबाई, 730 किलोमीटर, विशेश, इसकी मुक्यदारा अरुन नदी तिबबत में बंग चू है, साहक नदिया है, यारू, सून कोसी, तामूर कोसी, इंद्रावती, लीखू, दूद कोसी, भोट कोसी, तामबा कोसी, आदी, वेतवा या, वेतरवती नदी, उद्गम, मध्यपदेश के रायसीन जिले में कुमारा गाउं के समीप विंद्या चल परवत, संगम, हमीरपूर के समीप यमुना नदी, लंबाई, 480 किलोमीटर, विशेश, उपरी मार्ग में कई जहलनों का निर्मान, सोन नदी, उद्गम, अमर कंटक की पहाडियां, संगम, पटना के समीप गंगा नदी, लंबाई, 780 किलोमीटर, विशेश, नर्मदा के समीप उद्गम, ब्रह्मपुत्र, तिबबत में सांपू तथा असम में दिहांग नदी, उद्गम, तिबबत में मानसरोबर जील से 80 किलोमीटर के दूरी परस्थित, हिमानी, उचाई समुद्रतल से 5150 मीटर, संगम, बंगाल की खाड़ी, उचाई 2900, भारत में 916, नोट, नदी की लंबाई, भारत बहुतिक परियावरणबर्ग 11, NCRT के परिशिष्ट तृतिय से ली गई है, नोट समाग्त, विशेश, प्रमुक सहायक नदियां, डीबोंग, लोहित, सेसरी नोबा, दियांग, आदी है, अन्य सहायक नदियां है, स्वन सीरी, धन सीरो, मानस, धारला, तिस्ता, बूढ़ी, दियांग, धन सीरी, कुलसी तथा जिंजराम, नर्मदा नदी, उद्गम, विंद्याचल परवत श्रेनियों में स्थित अमरकंटक नामक स्थान, उचाई सम संगम, खंबात की खाड़ी, लंबाई, 1312, नोट, नोट वही है, जो हम अभी तक पढ़ते आए हैं, विशेश, जबलपुर में ब्रीडा घाट के समीब कपलधारा दुहाधार जलप्रपात का निर्मान, डिल्टा के वजए, एशू चुवरी बनाती है, तापती नदी, उ 824, नोट, वही जो अभी तक पढ़ते आए हैं, विशेश, डेल्टा के बजाए एशू चुवरी बनाती है, पूरणा प्रमुक साहयक नदी है, महनदी, उद्गम, चतिसगर के राइपुर जिले में सिहावा के समीब, संगम, बंगाल के खाड़ी, कटक के समीब, लंबाई 815, नोट, वही जो अभी तक पढ़ते आए हैं, विशेश, ब्रहमणी तथा वैतरनी सहयक नदियां हैं, शिप्रा नदी, उद्गम, इंदोर जिले की काकेरी बरडी नामक पहाडी, संगम, चंबल नदी, लंबाई, 560 किलोमीटर, विशेश, इसकी किनारे उज्जेन का वि अध्यप्रदेश के, अमजोरा के मेहद जीन, संगम, खंबात की खाडी, लंबाई, 585 नोट वही, जो अभी तक पढ़ते आए हैं, विशेश, इस पर वजात सागरबान, बासवाडा बनाया गया है, लूनी नदी, उद्गम, अजमेर जिले में स्थित, नाग पहाड संगम, कच्छ की रन, लंबाई, 320 किलोमीटर, विशेश, इसकी मुख्य साहयक नदियां, बाडी, सूकरी, मिटडी, आदी है, ये नमकी नदी है, थार मरुस्तल में लुप्त हो जाती है, प्रिश्ट 158, सोम नदी, उद्गम, उदैपुर जिले के बीचा मेंडा नामक स्थ इसकी साहयक नदियां है, साबरमती नदी, उद्गम, उदैपुर जिले में अरावली परवत परस्थित, जैसमुंद्र जीन, संगम, खंबात की खाडी, लंबाई, 371 किलोमीटर, विशेश, इसकी प्रमुख साहयक नदियां है, साबर, हाथमती, मेश्वा, बेतरक तथा मा आजम है, आयर या बेडच, उद्गम, उद्धैपुर की उत्तर में गोमुंडा पहाडियां में इस्थित, संगम, चित्तोडगर के समी बनास नदी, लंबाई, 190 किलोमीटर, विशेश, प्रारंभ में इसे आयर नदी एवं, उद्धैसागर जील के बाद बेडच नदी कहा जाता है, क्रिश्ना नदी, उद्गम, महबलेश्वर की समय पश्रिम घाट पहाड उजाई समुद्रतल से 1337 मीटर, संगम, बंगाल की खाड़ी, दंबाई, 1401 किलोमीटर, नोट, वही जो अभी तक पढ़ते आए हैं, विशेश, इसकी प्रमुक साहयक नदियां हैं, भीमा तुंग भद्रा, मूसी, अमरावती, कोयना, पंच गंगा, दूद गंगा, घाट प्रभा, माल प्रभा, आदी, गोदावरी, उद्गम, नासिक जिले, महराश्ट्र के दक्षिन पश्टि में, 64 किलोमीटर दूर इस्थित, त्रेंबक गाउं की एक पहाड़ी, संगम, बंगाल की खाड़ी, लंबाई 1465 किलोमीटर, नोट वही जो अभी तक पढ़ते आए हैं, विशेश, इसे व्रद्ल गंगा या दक्षिन गंगा भी कहा जाता है, इसकी प्रमुक सहायक नदियां हैं, प्रवरा, पुरना, मंजरा, बेन गंगा, वर्धा, बेन गंगा, प्रा बंगाल की खाड़ी, लंबाई 800 किलोमीटर, नोट वही जो भी तक पढ़ते आए हैं, विशेश, इसे दक्षिन भारत की गंगा के रूप में भी जाना जाता है, शिफ समुद्रम जलब्रपात तथा श्रीरंग पटनम एवं शिफ समुद्रम द्वीपो की उपस्तिती इसक महत्व बढ़ा देती है, तुंग भद्रा, उद्गम कनाटक में पश्रिम घार पहार की गंगा मूल चोटी से तुंगा तथा संगीप में ही काडूर से भद्रा नदी का उद्गम, संगम क्रिश्ना नदी, लंबाई 331 किलोमीटर, विशेश, इसकी प्रमुक सहाइक नदिय हैं कुमुदवती, वर्धा, मगारी तथा हिंद, पेनार, उद्गम नंदी दुर्ग बहाडी करनाटक संगम बंगाल की खाडी, लंबाई 597 किलोमीटर, नोट वही जो अभी तक पढ़ते आए हैं, विशेश, इसकी सहाइक नदियां हैं पापाधनी तथा चित्रावती, द शिर्षा के समीब गंगा नदी, लंबाई 265 किलोमीटर, विशेश, इस पर बिहार प्रपात स्थित हैं, तथा ये नदी केरल में प्रवाहित होती हैं, उमियम, उद्गम उमियम जील में घाले, संगम निल, लंबाई निल, विशेश, ये एक चोटी नदी हैं, हुगली इल, विशेश, इसकी प्रमुख सहायक नदी जलांगी हैं, बैगाई, उद्गम कंडन मडी कन्यूर पशिम घाट में, मदुरह के समीब तमलनाडू, संगम बंगाल की खाडी, लंबाई 288 किलोमीटर, विशेश, इसकी सहायक नदियां हैं, कुमुं, वर्शानाड, सरीलिया देवियार, बरह, तथा मंगलार, ये थी भारत की नदियां, प्रिष्ट 169, उत्राखन के उत्तरकाशी जिले में 3900 मीटर की उचाय पर गोमुख के निकट गंगोतरी हिमानी गंगा का उद्गम स्रोत है, यहां इसे भागी रती कहते हैं, अलकनन्दा का उद्गम स्रोत आपस में मिलती हैं, गंगा हरिद्वार के निकट मैदानी भाग में प्रवेश करती है, गंगा नदी बांगलादेश में पद्मा के नाम से भैती है, ब्रहमपुत्र नदी बांगलादेश में जमुना के नाम से भैती है, और पाबना की पूर्व गोडुला घाट के पास प पद्मा कहते हैं आगे बहती हुई जब ये नदी चांदपूर के उत्तर पूत पहुँचती है तो मेगना इससे आकर मिलती है तब ये मेगना के नाम से बहती हुई कई जल वितरिकाओं में बढ़ती हुई समुद्र में मिल जाती है मेगना की सहायक बराक नदी उद्गम बड जल का केवल 20 प्रतीशत जल उप्योग कर सकता है। प्राइदवीपीय नदियों का उत्तर से दक्षिन की ओर क्रम महानदी, गोदावरी, कृष्णा, पैननार, कावेरी एवं वैगाई। प्राइदवीपीय एवं नदियों का लंबाई के अनुसार घटा क्रम गोदावरी, प्राइदवीपीय नदियों की ओर क्रम गोदावरी, महानदी, कावेरी एवं तापती। चाल भारत की प्रमुख जीले, एक डल जील संबंधित राज्ये, जम्मू कश्मीर, दो गुलर जील, जम्मू कश्मीर, तीन बेरिनाग जील, जम्मू कश्मीर, मानस बल जील, जम्म मालाताल जील, उत्तराखन, हुसेन सागर जील, आंधरपदेश, पुलिकर जील, तमिलनाडू, लोकाटक जील, मढिपुल, नागिन जील, जम्मू कश्मीर, शेशनाग जील, जम्मू कश्मीर, अननतनाग जील, जम्मू कश्मीर, लुनकरसनर जील, राजस्थान, जैसमन ज आगर जील राजस्थान, डीडवाना जील राजस्थान, देवताल जील उत्राखण, नौ कुछियाताल जील उत्राखण, खुर्पाताल जील उत्राखण, कौलेरु जील आंधरबदेश, चिलका जील उडिसा, लोनार जील महराश्र, विम्बानट जील केरल, भारत की सबसे बाख़ाज से गिरे अबिकेंद्री अपवहावाले विस्त्र-संचल गर्द को बालसन कहते हैं प्लाया, चौरस तदह तदह अनप्रवाहित रौणी वाली इस छोटी जीलों को प्लाया कहते हैं इसमें वर्षा की पानी जमा होती है परन्तो जल्दी ही भाब बन कर उड़ जाती है प्रिष्ट 160 सांभर एवं डीडवाना थार मरुस्थल के पूर्वी सिरे पर खारे पानी की जील है सांभर जील बालसन का डीडवाना जील प्लाया का उधारण है भारत में सबसे अधिक उचाई परस्थित जील चोलामु जील सिक्किम है महराश्टर के बुलधाना जिले में स्थित लोनार जील ज्वालामु की उधकार से बनी जील है आज भारत के प्रमुख जलप्रपात एक जलप्रपात जोग या गर्सुपा इस्तिती शरावती नदी उचाई 255 मीटर 2. येन्ना इस्तिती नर्मदा नदी उचाई 183 मीटर 3. शिव समंद्रम इस्तिती कावेरी नदी उचाई 90 मीटर 4. गोकक इस्तिती गोकक नदी उचाई 25 मीटर 5. पायकारा इस्तिती नीलगिरीक शेत्र उचाई लिखी वी नहीं गई है 6. जलप्रपात चूलिया स्तिती चंबल नदी उचाई 18 मीटर 7. पुनासा स्तिती चंबल नदी उचाई 12 मीटर 8. बिहार स्तिती टोंस नदी उचाई 100 मीटर 9. धुआदार स्तिती नर्मदा नदी उचाई 10 मीटर 10. हुंडरू, इस्थिती स्वंडरेखा नदी, उचाई 74 मीटर 6. भारत की जलवायू जलवायू किसी क्षेत्र में लंबे समय तक जो मौसम की स्थिती होती है, उसे उस स्थान की जलवायू कहते हैं भारत की जलवायू उश्न कटी बन धिये मानसूनी जलवायू है मौसम किसी स्थान पर थोड़े समय की जैसे एक दिन या एक सब्तहा की वायू मंडली अवस्थाओं को वहां का मौसम कहते हैं भारत में मौसम संबंधी सेवा जनटारा सो पिचतर इसमी में आरम हुकी गई थी तब इसका मुख्याले शिमला में था प्रतम विश्वयुद्द के बाद इसका मुख्याले पूड़े लाय गया अब भारत के मौसम संबंधी मानचित्र वहीं से प्रकाशित होते हैं भारतिय जलवायू को मानसून के अलावे प्रभावित करने वाले दो प्रमुख कारक हैं एक उत्तर में हिमाले परवत इसकी उपस्तिती के कारण मध्य एशिया से आने वाली शीतल हवाएं भारत में नहीं आपाती हैं दो, दक्षन में हिंद महासागर इसकी उपस्तिती एवं भुमध्य रेखा की समीपता के कारण उश्न कटी बंधिय जलवायू अपने आदर्श स्वरूप में पाई जाती हैं मानसूनी पवनों द्वारा समय समय पर अपनी दिशा पूनितया बदर लेने के कारण भारत में निम्न चार रितू चक्रवाद पाई जाती हैं शीत रितू 15 दिसंबर से 15 मार्च तक 2 ग्रीशमी रितू 16 मार्च से 15 जून तक 3 वर्षा रितू 16 जून से 15 सितंबर 4 शरद रितू 16 सितंबर से 14 दिसंबर नोट ये तिथिया एक समाने सीमा रेखा को तै करती है मानसुन पवनों के आगमन एवं प्रत्यावरतन में होने वाला विलम इनको परियाब प्रूप से प्रभावत करता है उत्답 भारत के मैदानी भागो में शीत रिटू में वर्षा, पक्षिमी, विक्षोब, यार्जट, स्वीम के कारण होती है जाड़े के दिनों में जनवरी से फरवरी महीने में तमिलनाटों के तटों पर वर्षा लोटती हुई मानसून किया उत्तरी पूर्वी मानसून के कारण होती है ग्रिश्म रितू में असम एवं पर्षिम बंगाल राज्यों में तीवर आदर हवाएं चलने लगती हैं जिन से गरच के साथ वर्षा हो जाती है इन हवाओं को पूरवी भारत में नारवेस्टर एवं बंगाल में कालवे शाखी के नाम से जाना जाता है करनाटक में इसे चेरी ब्लॉसम कहा जाता है जो काफी के ग्रिशी के लिए लाब धायक होता है आम की फसल के लिए लाब धायक होने की कारण इसे दक्षिन भारत में आमर वर्षा मेंगो शावर कहते हैं उत्तर पर्शिम भारत की शुष्क भागों में ग्रिश्मी रितु में चलने वाली गर्म एवं शुष्क हवाओं को लू कहा जाता है प्रिष्ट 161 से जाना जाता है भारत की अधिकांच वर्षा लगभग 80 प्रतिशत इसी मानसून से होती है भारत की प्राइदवीपी आकरिती के कारण दक्षिन पश्चिमि के मानसून दो शाखाओं में विभाजित हो जाता है एक अरब सागर की शाखा तथा दो बंगाल की घाडी की शाख अरब सागर शाखा का मानसून सबसे पहले भारत के केरल राज़े में जून के प्रत्थम सबताहा में आता है यहां यह पश्चिमि घाट परवत से टकरा कर केरल के तडोंपर वर्षा करती है इसे मानसून प्रसपोट मांसून ब्रस्ट कहा जाता है गारो खासी एवं जयंतिया पहाडियों पर बंगाल की खाड़ी से आने वाली हवाई दक्षिन से पूर्व मांसून की शाखा अधिक वर्षा लाती है जिसके कारण यहां स्थिती मावसी नराम मेखाले विश्वमी सरवादिक वर्षा प्राप् सागर से एवं 35 प्रतिशत भाग बंगाल की खाड़ी से आता है मौसम के अनुसार वर्षा का वित्रण वर्षा का मौसम तक्षिन पश्चिम मांसून समयावदी जून से सितंबर तक वार्षिक वर्षा का प्रतिशत 73.7 प्रतिशत परवर्थी मांसून काल समयावदी 2.6 प्रतिशत अरब सागरिय मांसून की एक शाखा सिंध नदी के डिल्टक शेत्र से आगे बढ़कर राजस्थान के मरुस्थल से होती हुई सीधे हिमाले परवत से जाटक राती है एवं वहां धर्मशाला के निकट अधिक वर्षा कराती है राजस्थान में इसके मार्ग में अवरोध ना होने के कारण वर्षा का अभाव पाया जाता है क्योंकि अरावली परवतमाला इनके समाना अंतर पढ़ती है तबिल्नाडो पर्शिमी घाट के परवत विष्टी चाया क्षेत्र में पढ़ता है अतहां यहां दक्षिन पर्शिम मांसून द्वारा काफी कम वर्षा होती है चरद रितू को मांसून प्रत्यावर्थन का काल रीट्रीटिंग मांसून सेशन कहा जाता है इस रितू में बंगाल की खाड़ी एवं अरब सागर में उश्न कटी बंधिये चक्रवातों की उत्पत्ती होती है इन चक्रवातों से पूरवी तर्टियक शेत् में गुजरात में काफी क्षती पहुचती है। 7. भारत की मिटी मिटी के अध्यन के विज्ञान को मिदा विज्ञान पेडालोजी कहा जाता है। भारती कृषी अनसंधान परिश्द ने भारत की मिटीओं को आठ वर्गों में विभाजत किया है। जो अनिमन है एक जलोड मिटी, लू वायल सॉयल, दो काली मिटी, बलक सॉयल, तीन लाल मिटी, रेट सॉयल, चाल Old84 मिटी लेट्राईड सॉयल, पांच मरुस्तल्य मिटी देजर्ट सॉयल, चैक शार्य मिटी, अलकालाइन सॉयल साथ पीट में और जैव मिटी, पीट सॉयल, आट वनी मिटी, फॉरिस्ट सॉयल प्रिष्ट 162, एक जलोड मिटी, एल्यू वायल सॉयल ये मिटी भारत के लगभग 22% पर पाई जाती है, ये नदियों दौरा लाए गई मिटी है इस मिटी में पोटाश की बहुलता होती है, लेकिन नाइट्रोजन पासफोरस एवं ह्यूमस की कमी होती है ये दो प्रकार की होती है, एक बांगर और दो खादर पुराने जलोड मिटी को बांगर तथा नई जलोड मिटी को खादर कहा जाता है जलोड मिटी उरवरता के दृष्टिकोन से काफी अच्छी मानी जाती है इसमें धान, गेहू, मका, तिलहन, दलहन, आलू, आदी, फस्टने उगाई जाती है दो, काली मिटी ब्लेक सॉल इसका निर्मान बेसाल्ट चटानों को तूटने फूटने से होता है इसमें आईरन, चूना, एलिमीनियम एवं मेगनीशियम की बहुलता होती है इस मिटी का काला रंग, टिटैनी फिरेस मैगनिटाइट एवं जीवांश ह्यूमस की उपस्तिती के कारण होता है इस मिटी को रैगूर मिटी के नाम से भी जाना जाता है कपास की खेती के लिए ये सरवादिक उप्युक्त होती है अतहा इसे काली कपास की मिटी ब्लैक कॉटन सोयल भी कहा जाता है अन्य फसलों में गेहूं जुआर बाजरा आधी को उगाया जाता है भारत में कालीमित्टी गुजरात, महराष्ट्र, मध्यपदेश के पश्तिमी क्षेत्र, उडिसा के दक्षिनी क्षेत्र, करनाटा के उत्तरी जिला, आंदरपदेश के दक्षिनी एवं समुंद्र तटिये क्षेत्र, तामिलनाडाट के सलेम, रामानात्पुरं, तथा तिरुन्वेली जिलो एवम रादस्थान की बूंदी एवम टोक जिलो में पाई जाती हैं तीन लाल मिट्टी रेट सॉयल इसका निर्मान जलवायविक परिवर्दनों के पहिनामसरूप रवेदार एवम कायांतरत शेलों के विगटन एवम वियोजन से होता है इस मिट होती है इसमें नाइट्रोजन फास्फरोंस एवम हीमस की कमी होती है ये मिट्टी प्राया और वर्था विहीन बंजर भूमी के रूप में पाई जाती है इस ये मिट्टी में काेंनों इभ laugh में चोंटनबर्देश के के पूर्वीक्षेत्र महराष्ट्र तमिलनाडू एवं करनाटक के कुछ भागों में पाई जाती है चूना का इस्तिमाल कर लाल मिट्टी की उर्वरता बड़ा ही जा सकती है चार लेटराइट मिट्टी लेटराइट सॉयल इसका निर्माण मानसूनी जलवायों की आदरता एवं शिश्कता के क्रमिक परिवरतन के परिणाम सरूप इस उत्पन विशिष्ट परिस्थितियों में होता है इसमें आईरन एवं सिलिका की बहुलता होती है शैलो की तूट-पूट से निर्मित होने वाली इसमिट्टी को गहरी लाल लेटराइट, सफेद लेटराइट तथा भूमिकत जलवायी लेटराइट की रूप में बर्गिक्रत किया जाता है गहरी लाल लेटराइट में लोहो आकसाइट तथा पोटाश की बहुलता होती है इसकी उरवर्टा कम होती है लेकिन निच्छे भाग में कुछ खेती की जाती है सफेद लेटराइट की उरवर्टा सबसे कम होती है और के ओलीन के कारण इसका रंग सफेद होता है भूमिकत जलवाई ये लेटराइट काफी उपजाओ होती है क्योंकि वर्षाकाल में लोह उक्साइट जल के साथ गूल कर नीचे चलिजादे हैं लेटराइट पिट्टीर चाय की खेती के लिए सरवादिक उपयुक्त होता है प्रिष्ट 163 भारत की क्रिशी भारत के कुलिक्षेत्रफल का लगभग 51% भाग पर क्रिशी 4% भूभाग पर चरागह लगभग 21% भूमी पर 1 एवं 24% भूमी बंजर तथा बिना उपयोकी है देश के कुलिक्ष्णम शक्ती का लगभग 52% भाग क्रिशी एवं इससे संबंदित उद्योग धंदों से अपनी आजीवी का चलाता है 2009 से 2010 में भारत के सकल भरील उदपाद में क्रिशी का योगदान 14.6% है 2008 से 2009 में भारत के निर्यात में क्रिशी और उससे संबंदित वस्त्वों का अनुपाद लगभग 9.1% था विश्व में चावल उदपादन में चीन के बाद भारत का दूसरा स्थान है भारत में खादियानों के अंतरगत आने वाले कुछेत्र के 47% भाब पर चावल की खेती की जाती है विश्व में गेहू उदपादन में चीन के बाद भारत का दूसरा स्थान है देश की कुल क्रिशी योग्य भूमी के लगवग 15 प्रतीशर भाब गेहूं की खेती की जाती है देश में गेहूं के उत्पादन में उत्तरपदेश का प्रधम स्थान है जबकि प्रती हेक्टियर उत्पादन में पंजाब का स्थान प्रधम है हरित क्रांती का सबसे अधिक प्रभाव गेहूं और चावल की क्रिशी पर्ख पड़ा है परंतु चावल की तुलना में गेहूं के उत्पादन में अधिक विद्धी हुई भारत में हरित क्रांती ग्रीन रेवलेशन लाने का श्रे डॉक्टर एम एस स्वामिनाथन को जाता है भारत में हरित क्रांती की शुरुवात 1967 से 68 इस्वी में हुई प्रतम हरित क्रांती के बाद 1983 से 84 इस्वी में दृतिय हरित क्रांती की शुरुवात हुई जिसमें अधिक अनाज उत्वादन निवेश एवं कृषिकों कोई दी जाने वाली स्वेवाओं का विस्तार हुआ तिलहन प्रोधियोगी की मिशन की स्थापना 1986 इस्वी में हुई भारत विश्व में उर्वरकों का तीसरा सबसे बड़ा उत्वादक और उपभोगता देश है पेट्रोलियम उर्वरक का पूरी तरह आयात किया जाता है आम, केला, चीकु, खटे नीबू, काजु, नारियल, ताली मिर्च, अधरक, हल्दी के उत्वादर में बाहरत का ऐत्वादर में बाहरत का अस्थान विश्व में दूसरा है प्रथम, चीन फशल और प्रमुक उत्वादक राजे चावल पश्यमंगाल उत्तरप्रदेश आंध्रप्रदेश बिहार एवं पंजाब गेहुं उत्तरप्रदेश पंजाब हरियाना बिहार मध्यप्रदेश एवं राजस्थान जुवार महराष्ट्र करनाटक मध्यप्रदेश एवं आंध्रप्रदेश बाजरा, गुजरात, राजस्थान एवं उत्तरपदेश दलहन, मध्यपदेश, उत्तरपदेश, पंजाब, हरियाना, राजस्थान, बिहार, पश्रीमंगाल, गुजरात एवं आंधरपदेश तिलहन, गुजरात, मध्यपदेश, बिहार, उत्तरपदेश, राजस्थान, पर्शिम बंगाल एवं उरिसा जो, उत्तरपदेश, राजस्थान, बिहार एवं पंजाब गर्ना, उत्तरपदेश, महराश्ट्र, तमिलनाडू, कर्नाटक, हर्याना एवं पंजाब मुंगपली, गुजरात, आंध्रपदेश, तमिलनाडू, कर्नाटक, महराष्ट एवं मध्यपदेश, जाय, असम, पशिमंगाल, तमिलनाडू, केरल, त्रिपुरा, कर्नाटक एवं हिमाचल पदेश, कहवा, कर्नाटक, तमिलनाडू, केरल, आंध्रपदेश, एवं प्रिष्ट एक्सो चौसर्ट पपास महराष्ट्र गुजरात मध्यपदेश मंजाब करनाटक हरियाणा राजस्थान तमिलनाडू एवं आंध्रप्रदेश रबड केरल तमिलनाडू करनाटक असम एवं अंडमा निकोबार्द वीपसम्हूं पट्सन पश्चिमंगाल बिहार असम उडिसा एवं उत्तरपदेश तमबाकू आंधरप्रदेश गुजरात बिहार उत्तरपदेश महराष्ट्र पश्चिमंगाल एवं तमिलनाडू कालिमिर्च केरल करनाटक तमिलनाडू एवं पुदुचेरी रित्वों के आधार पर फसलों का वर्गी करण एक रभी की फसल ये अक्टूबर नमंबर में बोई जाती है और मार्च अप्रेल में काट की ली जाती है इसकी मुख्य फसले हैं गेहूं, जौ, चना, मतर, सरसो, आलू, राई और आदी दो, खरीफ फसल, ये जून जुलाई में बोई जाती है और नमंबर सितंबर में काट ली जाती है इसकी मुख्य फसले हैं धान, गना, तिलहन, जुवार, बाजरा, मक्का, अरहर आदी तीन, गर्मा फसल, ये माई जून में बोई जाती है और जुलाई अगस्त में काट ली जाती है इसकी मुख्य फसले हैं राई, मक्का, जुवार, जूट और मडवा भारत में सिंचाई, परियोजनाओं को तीन भागों में विभाजित किया गया है ये हैं एक विहत सिंचाई, परियोजना, दो मद्यम सिचाई परियोजनाएं एवं तीन लगू सिचाई परियोजनाएं विहत सिचाई परियोजना के अंतरगत वो परियोजनाय समिलित की जाती है जिसके अंतरगत 10,000 हेक्टियर से अधिक क्रिशी योगे भूमे हो मद्यम सिचाई परियोजना के अंतरगत वो परियोजनाय समिलित की जाती है जिसके अंतरगत 2000-10,000 हेक्टियर क्रिशी योगे भूमी हो वर्तमान समय में भारत की कुल सिचाई परियोजना के अधीन तथा 33% छोटी सिचाई योजनाओं के अथीन है विश्व का सरवादिक सिंचितिक शेत्र चीन 21 प्रतीशत में है विश्व का दूसरा सरवादिक सिंचितिक शेत्र भारत 20.2 प्रतीशत में है भारत में शुर्द वोईक कैक शेत्र 13,160,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, बर्तमान समय कुवा और नलकूप भारत में सिचाई के प्रमुक साधन हैं, देश में सरवादिक नलकूप वापम सेट तमिलनाडू 18 पतीशत में पाए जाते हैं, महराश्ट्र में 15.6 पतीशत का दूसरा स्थान है, केवन नलकूपों की सरवादिक सघंता वाला राज्य उत् प्राइड वीप भारत में सिचाई का प्रमुक साधन तालाब है, तालाब दौरा सरवादिक सिचाई तमिलनाडू राज्य में की जाती है, सिचाई के साधन कुवा वानलकूप सिंचित भाग 55.9 प्रतीशत, नह 31.4 प्रतीशत, तालाब 6.1 प्रतीशत, अन्यस्रोथ 6.6 प्रिश्ट 165 भारत में खनिजों के सरवेक्षन एवं विकास के लिए Geological Survey of India जिसका मुख्याले कोलकाता में है तथा भारतीए खान ब्यूरो जिसका मुख्याले नाकपुर है, जिम्मेदार है खनिच पदार्थ प्राप्ती इस्थान तथा विशेश बिंदू लोह आयस्क प्राप्ती इस्थान, उडिसा जिसके अंदर सोनाई, क्योंजर, मयूर भंज, जारकन जिसके अंदर सिंग्भूम, हजारी बाग, पलामू, एवं धनबात, 36गड, बस्तर, दुर्ग, रायपूर, रायगर, विलासपुर, मध्यप्रदेश, जवलपूर, करनाटक, बेलारी, चिक, मंगलूर, चीतल, दुर्ग, महराष्ट्र, गतनागिरी, एवं चांदा, तमिल में देश का लगभग 75 प्रतीशत लोहा प्राप्ट किया जाता है, भारत लोह अयस्क का निर्यात, जापान, चेक, स्लोवाकिया, इटली, श्रीलंका, आदी को करता है, कुछ संचित भंडार की दृष्टी से भारत का विश्व में प्रथम स्थान है मैगनीज, प्राप्ती इस्थान, जहरखन, सिंग्भूम, महराश्ट्र, नाकपूर और भंडारा, उडिसा, क्योंजर, सुंदरगर, आंद्रपदेश, काकुलमढ़ी, करनाटक, शिमोगा, एवं, बेलारी, गुजरात, पंचमहल, राजस्थान, बासवाड़ा मैगनीज, उत्पादन में भारत का विश्व में तीसरा स्थान है, उडिसा देश का सरवाधिक मैगनीज उत्पादन करने वाला राज्य है कोईला, प्राप्ती इस्थान, जहरखन, धनबाद, सिंगभूम, गिरिडी, पश्यमबंगाल, रानीगंज, आसनसोल, राइगड, उडिसा, देशगर, तथा तलचर, असम, माकूम, लखीमपूर, महराश्र, चादा, आंद्रपदेश, सिंगरेनी, मिखाले, जम्मु कश्म विशेश, बिंदू, कोईले के उत्पादन में भारत का स्थान विश्व में तीसरा है, भारत में कोईले के उत्पादन में प्रथम तीन राज्ये क्रमशहा है, जहरखन, छत्यसगर, उडिसा, एंथ्रिसाइट सबसे उत्तम श्रेनी का कोईला है प्राप्ति इस्थान, जहरखन, सिंग्भूम, हजारी बाग, राजस्थान, खेत्रडी, जुन्जुनू, भीलवाडा, अलवर, एवम, सिरोही, महराश्र, कोलहपुर, करनाटक, चीतल, दुर्ग, हासन, रायचुर, मध्यप्रदेश, बालाघाट, आंधरप्रदेश, अग जस्ते के साथ तांबा भी निकाला जाता है। अब्रग के उत्पादन में भारत का स्थान विश्व में प्रथम है, राजस्थान में 51 प्रतीशत अब्रग है। राप्ती इस्थान राजस्थान उदैपूर, उडीशा, जमोकश्मीर उत्पादन में दुईतियस्थान, विशेश बिंदु, राजस्थान उत्पादन में प्रथम के जवार खान जस्ता उत्पादन के लिए प्रसुद्ध है। पेट्रोलियम प्राप्ति स्थान असम डिगबोई, सुर्मा घाटी, गुजरात, खंबात, अंकलेश्वर, महराश्ट्र, मुंबई हाई, विशेश बिंदू, निल, प्रिष्ट 166, यूरेनियम प्राप्ति स्थान, जार्खन, राची, हजारीबाग, सिंग भूम, विशेश जार्खन प्रधम स्थान पर है, मैगनेजाइट, प्राप्ति स्थान, उत्राखन, राजस्थान, तमिलनाडू, आंध्रपदेश, विशेश बिंदू, इसका सरवादिक भंडार 68 प्रतीशत रुत्राखन में है, थोरियम, प्राप्ति स्थान, राजस्थान, पाली, भीलव विशेश बिंदू, विश्व का सबसे बड़ा थोरियम निर्माता देश भारत है, चांदी, प्राप्ति स्थान, राजस्थान, जवार खान, करनाटक, चित्रदुर्ग, बैलारी, आंध्रपदेश, कुडपा, गुंटूर, जार्खन, संथाल, परागाना, सिंगभूम, व प्राप्ति स्थान, राजस्थान, तमिलनाडू, करनाटक, विशेश बिंदू, इसके मुख्य भंडार देगाना राजस्थान में है, हीरा, प्राप्ति स्थान, मध्यपदेश, परनाखान, सीसा, जार्खन, हजारी बाग, राजस्थान, चिचॉली, लिगनाइट, वादिक भंडार तमिलनाडू में है, ग्यारह, भारत के उद्योग, एक, लोहो इस्पात उद्योग, देश में पहला लोहो इस्पात कारखाना, अठारा सो चोहतर ईस्थान में, कुल्टी जोकी पश्चिम बंगाल में, नामक स्थान पर बराकर लोहो कंपनी के रूप में, इस्थापित किया गया था, देश में सबसे पहला बड़े पैमाने का कारखाना, उन्यसो साथ ईस्थी में ततकालिन बेहार राज्य में, स्वन रेखा नदी की घाटी में, साक्षी नामक स्थान पर जमशेच जी टाटा द्वारा स्थापित किया गया था, स्वतंत्रता के इस्थापित लोहो इस्थाथ कारखाना, एक, भारतिय लोहो इस्थाथ कंपनी, इसकी स्थापना उन्यसो आठ इस्थी में पश्शिम बंगाल की दामुदर नदी घाटी में हीरापूर नमक नामक स्थान पर की गई थी, दो, मैसूर आइरन एंड स्टील वर्क्स, उन्यसो इस्थापना उन्यसो सेथी फीश्वी बर्णपूर पश्शे मंगाल में की गई, बाद में 1953 इस्थी में इसे भारतिय लोहो इस्थाथ कंपनी में मिला दिया गया, स्वतंत्रता के पश्शाथ स्थापित लोहो इस्थाथ कारखाना, एक, दूसरी पंचवर्षी योजना का इसके स्थापना 1955 इसवी में ततकालिन मध्य बदेश के विलाई दुर्ग जिला अब छतिसगर राज्ये में पूर्व सोवेच संग की सहयता से की गई थी इसके स्थापना 1934 में उडीसा के रावर्केला नामक स्थान पर पश्ट में जर्मनी की सहयता से की गई थी प्रिश्ट 167 दो तरितीय पंच भर्शी योजना कालमी स्थापित कार खाना एक बोकारो स्टील प्रांट इसकी स्थापना उनिस्वार सट इसमी में ततकालिन विहार राज्य अब जार्खन के बोकारो नामक स्थान पर पूर्व सोव्यत संग की सहायता से की गई थी तीन चौथी पंचवर्षिय योजना काल में स्थाप्रित कारखाना एक सलेम इसपात सहित्र सलेम तबल्नाडु दो विशाखापतनम इशाखापतनम आंध्रप्रदेश पीन विजयनगर इसपात सहित्र हासपेट बेलारी जिला करनाटर स्टील अथोरिटी ओफ इंडिया सेल 1974 में सरकार के स्टील अथोरिटी ओफ इंडिया लिमिटेड सेल की स्थापना की दुर्गापुर, भिलाई, राउरकेला, बोकारो, बर्णपूर, सलेम, विश्विश्वरईया, आयरन स्टील कंपनी का प्रभंधन इसी के अधीन है भारत में अलिमिनियम का पहला कारखाना 1937 में पश्चिम बंगाल के आसन सोल के निकट जे के नगर में स्थापत किया गया था 1938 में चार कारखानी ततकालिन बिहार राज्य के मुरी, केरल के अलवाई, पश्चिम अंगाल के वैलूर तथा उडिसा के हीराकुंड में इस्थापत किये गए मदरास अलिमीनियम कंपनी तमिलनाडू के मैट्यूर नामक स्थान पर इस्थापत की गई 3. सूती वस्त्र उद्योग गुजरात राज्य में हैं अन्य प्रमुख राज्य हैं पश्चिम बंगाल, मद्रबदेश, कमिलनाडू, आंद्रबदेश, केरल, उत्रबदेश मुंबई को भारत के सूती वस्तरों की राजधानी के उपनाम से जाना जाता है कानपूर को उत्तर भारत का मैंचेस्टर कहा जाता है कोयमबटूर को दक्षिन भारत का मैंचेस्टर कहा जाता है एहमदबाद को भारत का बॉस्टन कहा जाता है 4. जूट उद्योग सोने का रेशा, गोल्डन फाइबर की नाम से मशूर जूट के रेशों से समानों का निर्मान करने में भारत का विश्व में प्रधम स्थान प्राप्त है इसका पहला कारखाना कोलकाता के समी प्रिश्रा नामक स्थान में 1869 इस्वी में लगाय गया था भारते जूट निगम की स्थापना 1971 इस्थ में जूट के आयात निर्यात एवं आंतरिक बाजार की देखभाल के लिए की गई है भारत संपूर्ण विश्व के 35 प्रतिशत जूट के सामानों का निर्बान करता है जूट उद्योक से संबंधित प्रमोक स्थान पश्चिम बंगार तीटागर रिशरा वाली अगर पाड़ा बाजबेरिया कान किनारा उर्बेरिया सीरामपूर बजबज हावडा श्यामनगर शिफपूर सियालदह बिरिलापूर होलीनगर बैरकपूर आंध्रप्रदेश विशाखा पत्नम गुंटूर उत्तरप्रदेश कानपूर सहजनवा गोरगपूर बिहार पूर्णिया कटिहार सहरसा दर्भंगा रिष्ट 168 चीनी उद्योग इन राजियों के निम्री शहर चीनी उद्योग से संबंदित है उत्तरप्रदेश देवरिया भटनी बड्रोना गोरगपूर गौरी बाजार सिस्वा बाजार बस्ती गौंडा बल्रामपूर बारबंकी सीतापूर हर्दोई बिचनौर मेरट सहरनपूर मुरादाबाद बु इवं मुजफर नगर आदी बिहार मोतिहारी सुगौली मज्छौलिया चनपटिया नरकटिया गंज मढ़हॉरा सासा मुसा गोपाल गंज मोतिपूर डालमीअप नगर सारन समस्तिपूर दर्भंगा चंपारन हसनपूर मुजफर पूर आदी महराष्ट्र मंसद नासिक एह इवं मुषिदाबाद पंजाब हमीरा फगवाडा अम्रित्सर हरियाना जगधारी एवं रोहतक तमिलनाडु अरकाट मदुरई कोटामबटूर तिरूचिरा पल्ली आंधरप्रदेश सीतापुरम पीठापुरम वैजवाडा हासपेट साभलकोट एवं हैद्राबाद 1824 एस्वी में ब्रिटेन के पार्ट लेंड नामकस्थान पर किया गया था भारत में आदोनिक धंग से सीमेंट बनाने का पहला कारखाना 1904 एस्वी में मदरास में लगाया गया था जो आसफल रहा मदरास के कारखाने के बाद 1912 से 13 एस्वी की अवधी में इंडियन आपना 1936 एस्वी में की गई थी राजस्थान भारत का सबसे बड़ा सीमेंट उत्पादक राज्जे है भारत के प्रमुक सीमेंट उत्पादक राज्जे राजस्थान जैपूर लखेरी मध्यपदेश सतना कटनी जबलपूर बनमौर ग्वालियर रतलाम दुर्ग जामुल तिल्दा मंधार अलकत्रा उत्तरपदेश मिर्जापूर चुर्क जार्खन जपला खेलारी कल्यानपूर सिंद्री और जेंक पानी उडिसा राजगंगपूर आंधरपदेश प्रिश्णा विजयवाडा मंचेरियल मचेरिया पनयम परनाटक भोजपूर भद्रावती बाग बेंगलोर तमिलनाडू जालमियापूरम मधुकराय तुलका पट्टी केरल कोटायम उजरात पोरबंदर द्वारका सीका जामनगर भावनगर सेवालियम और राना याय पंजाब सूरचपूर हरियाना चर्खी रादरी प्रिश्ट 179 साथ कागज उद्योग आदुनिक ढंग से भारत में कागज का पहला कारखाना सन 1716 इस्वी में मदरास की समीब ट्रंकवार नामकस्थान पर डॉक्टर वीलियम को उद्वारा स्थापित किया गया जो असफल रहा कागज का पहला सफल कारखाना 1889 इस्वी में लखनों में लगाया गया पश्चिम बंगाल भारत का सबसे बड़ा कागज उत्पादक राज्य है कागज के प्रमुक उत्पादक राज्य है पश्चिम टीटागर रानिगंज नेहाटी त्रिवेणी कोलकाता किनाडा हुगली बढ़ा नगर बंगाल शिवरा फूली आदी आंधरपदेश राज महिंद्री सिर्पूर कागज नगर तिरुपती आदी उत्तरपदेश सिकंद्रबाद मेरट सहरनपूर पिपराईच मुझपण नगर पिल्खुआ लखनों नैनी इलहबाद आदी जहरकन संथाल परगना बिहार पटना बरोनी समस्तिपूर आदी मध्यपरदेश नेपानगर अखवारी कागज बनाने का सरकारी कारखाना कमलनाडू पट्टी पलायम सलीम चरण महादेवी तिरुन लवैली उदम लपेट तथा पालनी महराष्ट्र बुंबई पुणे बलारपुर चंद्रपुर करल्यान कराड पिंपरी भिवंडी रोहा गुज्रात वापी सूरत वडोद्रा राजकोड बर्जोद उदावराड़ा आदी रसाइनिक उर्वरक उद्योग एदिहासिक रूप से देश में सुपरफास्वेट उर्वरक का पहला कारखाना 1906 इसवी में तमलनाडू के रानी आर्वरक का लगाया गया Talk in 1947 एस में आमोनियम सल्फेट का पहला कारखाना केरल के अलवबाय नामक स्थान पर खोला गया भारती औरिवरक निगम की स्थापना 1951 इसमें की गई जिसके तहट एशिया का सबसे बड़ा और बरद सेंधर ये इस थापत किया गया भारत विश् भारत के प्रमुक रासायनिक उर्वरक उत्पादक राज्जे जारखट सिंदरी बिहार बरौनी उत्तरप्रदेश कानपूर गोरपूर इल्हाबाद पूलपूर उडिसा राउरकेला तलचर राजस्थान खेतडी सलादीपूर एवंकोटा महराश्क्र मुंबई ट्रामबे अ नौर कोयंबटूर तूतिकोरन आवाडी एवं मलाली गुजरात कांडिला बडोद्रा हजीरा भावनगर आधरपदेश विशाखापत्रम मौखा अली हैदरबाद तादेपदली तनूकू रामागुडम प्रिश्ट 179 जलियान निर्मान उद्योग भारत में जलियान निर् भारत सरकार द्वारा इसका अधी ग्रहिन करके हिंदुस्तान शिप्यार्ड विशाखा पत्नम द्वारा नाम दिया गया है सारवजनी किक्षेत्र की अन्य एकाईया जो जलियानों का निर्मान करती है एक गाडन रिच वरक्शॉप लिमिटेड कोलकाता पश्रिमंगाल दो गोवा शिप्यार्ड लिमिटेड गोवा तीन मंजगाव डाक लिमिटेड मुंबई महराश्ट दस वायूयान निर्मान उद्योग भारत में वायूयान निर्मान का प्रधमकाल खाना 1940 इसमी में बेंगलॉर में हिंदुस्तान एयरक्राफ्ट कंपनी के नाम से इस्थापित ढात थोच्ट कानपूर में एक-एक एकाईगा वायूयानों के निर्मानकार्य में सन किरने हैं ग्यारह मोटरगाडी उद्योग मोटरगाडी उद्योग को विकास उद्योग के नाम से जाना जाता है। ग्यारह मोटरगाडी उद्योग को विकास मुख्य रूप से पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, महराष्ट्र एवं तमिलनाडु राज्य में हुआ है। फिरोजाबाद एवं शिकोवाबाद भारत में शीशा उद्योग के महत्वपून के इंद्र हैं। शीशा उद्योग के महत्वपून के इंद्र हैं। फिरोजाबाद जारकन कांडरा जमशेदपूर भूरकुंडा हजारीबाग धनबाद विहार पतना एवं के हिलकाओं महराष्ट्र मुंबई पोने दादर सतारा शोलापूर एवं नापूर गुजरात बड़ादा मौरवी राधस्थान जैपूर अन्यस्थान अंबाला अम प्रानपूर हरिद्वार पिशिकेश एहंदाबाद पोने पिंपरी पैनिसिलिन मथुरा एहदरबाद आदी 14 अभियांत्र की उद्योग प्रमुक स्थान हटिया राजी दुर्गापूर विशाखा पतनम नैनी इलहबाद ब्रेंग्रोर अचमीर जादफूर कोलकाता आदी भारी इंजिनिरिंग निगम लिमेटेड एच एसी राजी की स्थापना 1958 एसी में की गई थी प्रिष्ट 181 अंद्रा रेल उपकरण उद्योग भारत रेल के इंजिनों सवारी डिब्बो तथा माल ढूने वाले डिब्बो के निर्मान से पूरतया आत्म निर्भर है चितरं इंजिन लोकोमोटिव वर्क्स के नाम से हुए वर्तमान में वहां विद्यूत इंजिन का निर्मान हो रहा है पीजल से चलने वाले इंजिनों का निर्मान वारणसी में होता है रेलवे इंजिन निर्मान का कारिय जमशेदपूर जारखंड में भी होता है रेल के टिपे ब इंटिग्रल कोच फैक्टरी की स्थापना की गई है। सोलह बिजली के सामान बोपाल हरिद्वार रानिपुर हैदरबाद के निकट रामचंद्रपुरम तिरुचिरापली एवं कोलकाता। सत्रह टेलिफोन उद्योग बेंगलोर एवं रूप नारायनपूर कोलकाता अठारा उनी वस्त्र भारत में उन की पहली मिल 1870 एसवी में कानपूर में स्थापित की गई। परन्तु इस उद्योग का वास्तविक विकास 1950 एसवी के बाद ही हुआ है। वर्तमान समय में उनी वस्त्र उद्योग मुख्य रूप से पंजाब, हरियाना, उत्तरपदेश, महराश्ट्र एवं गुजरात, राजियो में स्थित है। पंजाब में लुद्याना, जालंधर, धारिवाल, अम्रिटसर, महत्वपून केंद्र हैं। उनी वस्त्र के महत्वपून केंद्र, उत्तरपदेश, मिर्जापूर, आगरा, मुजफरनगर, शाहजहापूर, पंजाब, अम्रिटसर, धारिवाल, जम्मु कश्मीर, श्रीनगर, राजस्थान, जैपूर, भीलवाडा, भीकानेर, जोधपूर, करनाटक, बेंगलॉर, मै भारती कालीनों के महत्वपून आया तक है, उन्नीस, रेशम, उद्योग, भारत एक ऐसा देश है जहां शेहतूती, एरी, तसर, एवं, मुगा, सभी चार किस्मों का रेशम की उत्पादन होता है, भारत का दो तिहाई शेहतूती रेशम, करनाटक से प्राप्थ होता है, ग अंतिनाग वारामुला, मंजाब, अम्रित्सर, गुर्दासपूर, होशियारपूर, लुध्याना, उत्तरपदेश, मिर्जापूर, वारनसी, शाह जहांपूर, पश्यमंगाल, मुर्शिदाबाद, वाकुंडा, हावडा, 24 परगना, तमिलनाडू, सलेम, तंजोर, कानपूर, गया, पटना, करनाटक, बिंगलॉर, मैसूर, गुजरात, एहमदबाद, सूरत, भावनगर, पूर्मंदर, प्रिष्ट 172 20. चर्म उद्योग भारत में चर्म उद्योग के मुख्य केंदर, कानपूर, आगरा, मुंबई, कौलकाता, पटना, तथा, बिंगलॉर है कानपूर चर्म उद्योग का सबसे बड़ा केंदर है, यह जूते बनाने के लिए प्रसुद है आग्रा में चर्म उद्यों के लगभग 150 कार खाने हैं बारह भारत में परिवेहन एक सड़क परिवेहन भारत दुनिया के सबसे बड़ी सड़क प्रणाली वाले देशों में से एक है देश में सड़कों की कोल लंबाई लगभग 33.2 लाख किलो मीटर है इसके निर्मान प्रभंदन एवं रख रखाव की जिम्मेदारी भारत सरकार द्वारा निभाई जाती है इनका नियंतरन केंद्रे लोक निर्मान विभाग द्वारा किया जाता है वर्तमान में इसके तहट 66,590 किलो मीटर स्तुरोथ NHAI लंबी सड़के शामिल है यह संपूर्ण देश के सड़कों के कुल लंबाई का लगभग दो प्रतीशत है जो सड़क परिवेहन का लगभग 40 प्रतीशत यातायात संपन कराती है कुल्च प्रमुख राष्ट्री राजमार्ग राष्ट्री राजमार्ग राश्ट्री राजमाग संख्या एक कहा से कहा तक दिल्ली पाक सीमा तक कुल्लंबाई 1226 किलोमीटर राश्ट्री राजमाग संख्या दो कहा से कहा तक दिल्ली कोलकाता कुल्लंबाई 1490 किलोमीटर राश्ट्री राजमाग संख्या तीन कहा से कहा तक आगरा से मुंबई कुल्लंबाई 1415 किलो मीटर राश्ट्रिय राजमाग संख्या 5 कहां से कहां तक कोलकाता चेनने कुल्लंबाई 1610 किलो मीटर राश्ट्रिय राजमाग संख्या 6 कहां से कहां तक कोलकाता से मुंबई कुल्लंबाई 1945 किलो मीटर राश्ट्री राजमाग संख्या साथ कहां से कहां तक वारणहसी से कर्ण्यकुमारी कुलंबाई 2379 किलोमीटर राश्ट्री राजमाग संख्या आठ कहां से कहां तक बिल्ली से जैपूर मुंबई कुलंबाई 2058 किलोमीटर भारत का सबसे लंबा राश्ट्री राजमाक साथ है, जो उट्ठरपदेश में 128 km, मध्यपदेश में 504 km, महराश्ट्र में 232 km, आंधरपदेश में 753 km, करनाटक में 125 km, तमिल्नाडू में 627 km, यानी कुल 2,379 km लंबी है राष्ट्री राजमार्ग संख्या 1 और 2 को समिलित रूप से ग्रांट प्रंक रोड जीटी रोड कहा जाता है राष्ट्री राजमार्ग संख्या 1 ए में जवाहर सुरंग इस्थित है ये राजमार्ग जालंधर से जम्मू वाश्रीनगर होते हुए पूरी तक जाती है जम्मू और श्रिनगर को जोडने वाले बनिहाल दर्रे में ही जवाहर सुरंग इस्थित है विश्व की सबसे उची सड़क मनाली लेहे राजमार्ग है भारत का सबसे चोटा राश्ट्री राजमार्ग 47A है जिसकी लंबाई मात्र 6 किलोमीटर है स्वर्णिम चतरभज योजना के अंतरगत 5844 किलोमीटर लंबी राश्ट्री राजमार्ग द्वारा चार महानगरों दिल्ली, मुंबई, चेनई एवं कोलकाता को जोड़ा जाएगा राश्ट्री राजमार्ग विकास कारिक्रम के अंतरगत बनने वाली उतर दक्षिन गलियारा से श्रीनगर को कन्यकोमारी से तदा पूर्व पश्रिम गलियारा से सिल्चर को पूरबंदर से जोड़ा जाएगा दो, राजजी राजमार्ग इसका निर्मार्ण एवं रख्रकाव की जिम्मेवारी राज़े सरकार की होती है मार्च उनिस सो सताणवे इसमे में भारत में जवाहर रोजकार योजना वाली सड़कों को छोड़कर अन्य सभी पक्की एवं कच्ची दोनों सड़कों की को लंबाई रौबिस लाग पैसेट हजार आच सो सतततर किलो मीटर थी प्रिष्ट 173 भारत में सबसे अधिक सड़कों बाला राज़े महराश्ट्र है भारत में सरवाधिक पक्की सड़कों बाला राज़े भी महराश्ट्र है भारत में सरवाधिक कच्ची सड़कों बाला राज़े उडिसा है भारत में सडकों का सरवादिक घनत्व गुवा में तठा सबसे कम जम्मू कश्मीर में है सडक निर्मान क्षेत्र में निजी भागीदारी को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने बनाओ चलाओ और हस्तांतरित करो B.O.T. की नीती अपनाई प्रधान मंत्री ग्राम सडक योजना के अंदरगत 500 की आबादी वाले सभी गाओं को 1280 सडकों से जोड़ना है विश्व का सबसे उचा सडक मार्ग लेहे श्रीनगर मार्ग है जो कारा कोरम दर्ले को पार्ग करता है इसकी उचाई लगबग 3450 मीटर है नोट सीमा वर्थी सडकों का निर्मान एवं प्रभंधन सीमा सडक विकास बोर दुआरा किया जाता है सीमा सडक संगठन की स्थापना 1960 इसवी में हुई थी अपने गठन की समय से लेकर मार्च 2001 इसवी तक संगठन ने 29149 किलोमीटर लंबी सडकों का निर्मान एवं सबसे बड़ा रोपवे रज्जु मार्ग गडवाल में जोशिवाट एवं ओली को जूड़ता है जिसकी लंबाई 500 मीटर है दो रेल परिवेहन भारती रेल एशिया की सबसे बड़ी तथा विश्व की दूसरी सबसे बड़ी रेल वैवस्था है भारत में सरप्रतम रेल वैवस्था की शुरुवात अप्रेल 1853 इसवी में मुंबई से थाने 34 किलोमीटर के बीच प्रारम हुई थी विश्व की सबसे बड़ी रेल काड़ी 1825 इसवी नोट विश्व इतिहास जैन एवं माथूर नोट समा अठारा सो पचीस इसवी में लीवरपुल में मैंचेस्टर इंग्लैंड के बीच चली थी भारती रेल पर बोट की स्थापना मार्च 1905 इसवी की गई थी रेल वित्त को वर्ष 1924 से 25 इसवी के बाद एटवर्थ कमीची की सिफारिश पर समाने राजस्व से अलग किया गया भारती रेल का राश्ट्रे करण 1950 इसवी में हुआ भूबेगत मेट्रो रेल की सुविधा कोलकाता एवं दिल्ली में है इसकी शुरुबा 24 अक्टवर 1984 को कोलकाता में हुई भारती रेल प्रशासन तथा प्रभंद की जिम्मेवारी रेलवे बोर्ट पर है रेलवे को 16 मंडलों में जो पहले 9 था बाटा गया है प्रतेक मंडल का प्रधान महा प्रभंदक होता है देश में तीन प्रकार की रेल लाइन है बड़ी लाइन पट्रियों की चौड़ाई 1.676 मीटर मीटर गेज 1.00 मीटर नेरो गेज दशामलव 610 मीटर भारत के रेल मंडल एवं उनकी मुख्याले एक रेल मंडल मुख्याले उत्तर रेलवे नई दिल्ली दो पश्चिम रेलवे चर्च गेट मुंबई 3. दक्षणी रेलवे चिन्नई 4. पूर्व रेलवे कोलकाता 5. मध्या रेलवे मुंबई सेंट्रल 6. दक्षण मध्या रेलवे सिकंद्राबाद 7. दक्षण पूर्व रेलवे कोलकाता पूर्व उत्तर रेलवे गोरपूर, 9 उत्तर पूर्वी C रेलवे माले गाउं, 10 पूर्व मध्या रेलवे हाजिपूर, 11 उत्तर मध्या रेलवे इलहाबाद, 12 पश्चिम मध्या रेलवे जबलपूर, 13 दक्षिन पूर्व रेलवे हुबली, 14 उत्तर पश्चिम रेलवे करने वाली रेल गाड़ी हिमसागर एक्स्प्रेस है जो कन्यकुमारी से जम्मू तवी जाती है इस दौरान वो 3726 किलोमीटर दूरी तै करती है विश्व का सबसे लंबा रेलमार्ग ट्रांस साइबेरियन रेलमार्ग है जो लेनिंग्राट से ब्लाडी वास्टक टक 9,438 किलोमीटर लंबा है भारती रेल व्यवस्था के अंतरगत 31 मार्च 2007 तक कुल 63,327 किलोमीटर लंबा रेलमार्ग बिच्छा हुआ था इसका लगवग 282 शिद्भाग विद्यूती कृत है प्रतम बिचली से चलने वाली गाड़ी देखकंची कुईन थी जो बंबई एवंपूने के मध्य चली थी कौंकंड रेलवे महराष्ट्र के रोहा से प्रारम होकर गोवा के मदुगाओं तक जाती है इसके कुल लंबाई 760 किलोमीटर है इस रेलमार्ग पर पहली बार रेल परिचालन 26 जनवरी 1981 को हुआ इस रेलमार्ग से लाभानवित होने वाले राज्जे महराष्ट्र गोवा करनाटक एवं केरल हैं कोलकाता मेट्रो रेल सेवा 1972 इसवी में बनी ये योजना 1975 इसवी से अमल्ग में आई दमदम से टालिगंज तक इस भूमिगत रेलमार्ग की क परियोजना जापान वा कोरिया की कंपणियों के सहयोग से बनाए गई है इसके अंतरगत सबसे पहली रेल सेवा 25 दिसंबर 2002 को पीस हजारी से शाहद्रा के बीच चलाए गई रेल इंचन निर्मान के कारखाने चितरंजन वारानसी तता भोपाल में इस्थित है सवारी डिब्बो का निर्मान फेरंबूर चेन्नाई के निकट खपूर्थला कोलकाता तता बैंगलोर किया जाता है 3. वायू परिवेहन भारत में वायू परिवेहन की शुरुवात 1911 इस्वी में हुई जब इलहबाद में से नैनी के बीच विश्व की सर्वप्रतम विवान डाक सेवा का परिवेहन किया गया 1933 इस्वी में इंडियन नैशनल एयरवेस कंपनी की स्थापना हुई 1953 इस्वी में सभी वैमानी कंपनियों का राश्ट्रे करन करके उन्हें दो नवनिर्मित निगमों के अधीन रखा गया 1. भारतिय विमान निगम 2. एयर इंडिया 1. भारतिय विमान निगम इंडियन एयर लाइंस देश के आंतरिक भागों के अतरिक समीप वर्ती देश नेपाल, बांगलदेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, शिरिलंका, मियानमार तथा मालदीव को अपनी सेवाएं उपलब्ध कराता है 1. एयर इंडिया विदेशों के लिए सेवाएं उपलब्ध करता है, 1981 इस्वी में देश में घरेलू उडान के लिए वायुदूत नामक तीसरे निगम की स्थापना की गई थी, जिसका बाद में भारते विमान निगम में विलय हो गया एयर इंडिया प्रमुख तत्ये, मुख्याले, नैदिली, निगमित कार्याले मुंबई, शुभंकर, मास्कट, महराजा, प्रतीक चिन लोगों उड़ते हुए हंस्मी नारंगी रंग का कोणाख, चक देश के प्रमुख अंतराश्री हवाई अड़े एक, जवाहलाल नहरू हवाई अड़ा, सांताकरुज, बुंबई, दो, सुभाष चंत्रबोस हवाई अड़ा, दमदम, कोलकादा, तीन, इंध्रा गांधी अंतराश्री हवाई अड़ा दिली, चार, मीनाम बककम अंतराश्री हवाई अड़ा चे नई, पांच, तिरुन अन पुरम अंतराश्री हवाई अड़ा, आमरिचर, चे, राजा सांसी अंतराश्री हवाई अड़ा, आमरिचर, साथ, बेगंपेट अंतराश्री हवाई अड़ा, हैदराबाद, आट, कोची अंतराश्री हवाई अड़ा, कोची, नो, गुहाटी, अंतराश्री हवाई अड़ा गुहाटी, 10 एहमदबाद अंतराश्टे हवाई अड़ा एहमदबाद, 11 गोवा अंतराश्टे हवाई अड़ा पढजी, 12 गया अंतराश्टे हवाई अड़ा गया, 13 श्रीनगर अंतराश्टे हवाई अड़ा श्रीनगर प्रिष्ट 175 तौभी सगस 2007 को सारवजनी किक्षेतर की विमानन कंपनिया एयर इंडिया एवं भारती विमान निगम इंडियन एयर लाइन्स का विले हो गया ये दोनों कंपनिया अब National Aviation Company of India Limited NACIL के नाम से कारिरत हो गई है कंपनी का ब्रांड नाम एयर इंडिया है भारती विमान पतनम प्राधिकरन का गठन एक अप्रेल उन्सुपिचानवे को किया गया था प्राधिकरन देश में 15 अंतराष्टे हवाई अड़ो और 87 घरेलू हवाई अड़ो और 25 नागरिक विमान टर्मिनलों सहित 127 हवाई अड़ो का प्रभंदन कर रहा है केंद्रिय अंतर देशी ये जलमार्ग प्राधिकरन की स्थापना 1987 इस्वी में की गई थी इसका मुख्याले को लकाता में है देश के जलमार्गो को दो भागों में बाटा गया है एक आंतरिक जलमार्ग दो सामुद्रिक जलमार्ग ये परिवेहन नदियों नहरों एवम जहीलों के द्वारा होता है हल्दिया से इलहाबात तक जल्मार्ग को 22 अक्टूबर 1986 इसमी को राष्टे जल्मार्ग संख्या एक गोशित किया गया सामुद्रिक जल्मार इस द्रिश्टी से भारत का संपूर्ण प्राइड वीपिय तर्टिय भाग काफी महत्पूर्ण भूमिका निभाता है देश की बुख्य भूमिक की 5600 किलोमीटर लंबी तट रेखा पर 12 बड़े एवं 185 चोटे वा मंजोले बंदरगहा इस्तित है देश का सबसे बड़ा बंदरगहा मुंबई में है बड़े बंदरगाहों का नियंतरन केंद्र सरकार होती है जबकि चोटे बंदरगहा बंदरगहा है गुजराट स्थित कांडला एक जवारी बंदरगहा है यह मुक्त वैपार क्षेतरवाला बंदरगहा है चन्नाई एवं एक कृत्म बंदरगहा है यह भारत का सबसे प्राचीन बंदरगहा है कुद्रे मुक से लोहो अयस्त का इरान को निर्यात न्यू यह जाता है है राश्ट्रि ये जल्मार्ग जल्मार्ग एनोर्ग्वाद से हल्दिया लंबाइ 1620 किलोमेटर, NW2 कहां से कहां तक, साधिया से धुबरी पट्टी, लंबाई 891 किलोमेटर, NW3 कहां से कहां तक, कोलम से कोट्टापुरम, लंबाई 168 किलोमेटर, NW4 काकी नाड़ा से मरक्का कानम 1100 किलोमेटर, भारत के प्रमुख बड़े बंदर गाह, एक नाम कोलकाता, राज्य पश्यमंगाल नदी या खाड़ी एवम समुद्र हुगली नदी, 2, मुंबैय, राज्य महाराष्ट्र नदी अरपसागर, 3, 99, राज्य तमिलनाडु नदी बंगाल की खाड़ी, 4, कोची, राज्य किरल, नदी अरपसागर, 5, विशाख़ा पत्नम, राज्य आंधरपदेश, नदी बंगाल की खाड़ी, 6, पारादुईप, राज्य उडिसा नदी बंगाल की खाड़ी तूती कोरिन राजय तमिल्नाडू नदी बंगाल की खाड़ी आट मार्मा गोवा राजय गोवा नदी अरबसागर 9 कांडला राजय गुजरात नदी अरबसागर 10. नियू मेंगलॉर राज्य करनाटक नदी अरबसागर 11. नहावा शेवा जवाहलाल नहरू राज्य महराष्ट्र नदी अरबसागर 12. एनूर राज्य तमिलनाडू नदी खाड़ी एवं समुंद्र बंगाल की खाड़ी प्रिष्ट 176 13. भारत की जनगड़ना 21. भारती संविधान की धारा 246 के अरुसार देश की जनगड़ना कराने की काईदाइत्व संग सरकार को सौपा गया है ये संविधान की साथवे अनुसूची की क्रम संख्या 79 पर अंकित है भारत में जनगड़ना की शुरुबात 1872 एस्वी में हुई थी भारत में नियमें जनगड़ना की शुरुबात 1881 एस्वी में लौड रिपन की कारेकाल में हुई थी राश्ट्री जनसंख्या नीती 2000 के अनुसार वर्ष 2045 तक जनसंख्या स्थिर्था प्राप्त करने का लक्ष है जनगड़ना 2001 एस्वी के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या विश्व की कुल जनसंख्या का 16.7 प्रतीशत है जो की एक अरब दो करोड 87,37,436 वेक्ति है जिसमें पुरुषों की संख्या तिरेपन करोड 22,23,090 और इस्तरियों की संख्या जास करोड 65,000,14,346 है जनसंख्या की वार्षिक विद्धिदर 2.14 प्रतीशत से घटकर 1.9 तीन प्रतीशत हो गई है भारत में प्रती हजार पुरुषपर महिलाओं की संख्या 933 है 2.2 प्रतीशत से भढ़कर 64.84 प्रतीशत हो गई है जनसंख्या व्रिधि में सबसे अधिक कमी आंदर प्रतेश में हुई है 1981-91 के दर्शक में आंदर प्रतेश की जनसंख्या में 24.2 प्रतीशत की दर व्रिधि थी जबकि 1991 से 2001 के दशक में ये वृद्धी केवल 14.69 रही भारत में जनसंख्या का घनत्व 325 व्यक्ती प्रतिवर्ग किलोमीटर है सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य पश्रिम बंगाल है जिसका जनसंख्या गनत्व दौसुतीन व्यक्ति प्रतिवर्ग किलोमीटर है। इसके बश्चात बिहार 881 तथा केरल 819 का स्थान आता है। सबसे कंग जनसंख्या गनत्ववला राज्य हरुनाचल प्रदेश 13 व्यक्ति प्रतिवर्ग किलोमीटर है। सरवादिक जनसंख्या वाले चार राजी घटते क्रम में हैं, एक उत्तर पदेश, दू महराश्र, तीन बिहार और चार पश्टिम भंगाल। सबसेकंग जनसंख्या वाले चार राजी हैं, बढ़ते क्रम में, एक सکिम, दो मिजोरम, तीन अरूनाचल पदेश और चार गोवाव। सरवादिक जनसंकिया घनत्व वाले चार राज्जी हैं घट्टे क्रम में एक पश्चिम बंगाल, दो बिहार, तीन केरल और चार उत्तर प्रदेश सरवादिक साक्षरता वाला राज्जी घट्टे क्रम में एक केरल नब्वे दशमलव नब्वे प्रतिशत, दो मिजोरम अठासी दशमलव आठ प्रतिशत, तीन गोवा बयासी प्रतिशत और चार माहराश्ट्र जीहत्र दशमलव नौ प्रतिशत देश में अब तक पूर्ण साक्षर घुशित किये जाने वाला एक मात्र राज्जी के रण है, सबसे कम साक्षरता वाला राज्जी बिहार 47 प्रतिशत है ये इस्तरी एवं पुरुष दोनों की साक्षर्था में देश में सबसे कम है पुरुष साक्षर्था बिहार के बाद सबसे कम साक्षरता वाला राज्जे जार खंड है। जनसंक्या वाल राज्जे घट्टे करम में है गोवा 49.8% मिजोरम 49.6% तमिल Näटो 44% और महराश्ट्र 42.4% सरवादिक जनसंक्या वाले शहर 4 शहर घट्टे करम में मुंबई, कोलकात़, दिल्ली और चेननई प्रिष्ट 187 सबसे कम नगरिय जनसंख्या वाला राज्य हिमाचल प्रदेश जोकी 9.8 प्रतीशत है ग्रामीन जनसंख्या 91.2 प्रतीशत सबसे अधिक नगरिय जनसंख्या वाला के इंद्रशासत प्रतेश दिल्ली जोकी 93.2 प्रतीशत है जिनसंक्या की दिरिष्टी से सब्से छोटा राजे सिंकीम है। सब्से अधिक लिंगानुपात वाला की दिरशासर प्रदेश पुदू चेरी 1001 है। सबसे अधिक साक्षर्ता वाला केंदर शासत प्रदेश लक्ष द्वीप जो की 86.7 प्रतीशत है, सबसे कम साक्षर्ता वाला केंदर शासत प्रदेश दादरा एवं नागर हवेरी जो की 57.6 प्रतीशत है, सबसे अधिक एवं सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला केंदर शासत प्रदेश क्लमशाह दिल्ली 9924 एवं अंडवान निकोबार्द वीब समू 43 है। गौधा भारत की प्रमुग बहुत देश्य नदी गहटी परियोजना है। एक परियोजना का नाम भाकडा नागल बांध परियोजना नदी सतलज नदी लाभानवित राज्ये पंजाब हरियाना हिमाचल प्रदेश राजस्थान। 2. व्यास परियोजना नदी व्यास नदी लाभानवित राज्य राजस्थान पंजाब हर्याना हिमाचल प्रदेश 3. दामुदर घाटी परियोजना नदी दामुदर नदी लाभानवित राज्य जार्खन पश्यम बंगाल 4. हीरा कुंड बांध परियोजना नदी महा नदी लाभानवित राज्य उडिसा 5. चंबल परियोजना नदी लाभानवित राजस्थान तथा मध्यपरदेश 6. तुंग भद्रा परियोजना नदी तुंग भद्रा नदी लाभानवित राजे आंध्रपदेश तथा करनाटर 7. मयुराक्षी परियोजना नदी मयुराक्षी नदी लाभानवित राजे पश्चिम बंगाल 8. नागार्जुन सागर परियोजना, नदी कृष्णा नदी लाभानवित राज आंध्यपरदेश 9. कोसी परियोजना, नदी कोसी नदी लाभानवित राज बिहार तथा नेपाल 10. गंडक नदी परियोजना, नदी गंडक नदी, लाभानवित राजी बिहार और नेपाल 11. फरक्का परियोजना, नदी गंगा और भागी नथी, लाभानवित राजी बश्चिम बंगाल 12. काकड़ा पारा परियोजना नदी तापती नदी लाभानवित राजे गुजराद 13. तवा परियोजना नदी तवा नदी लाभानवित राजे मध्यपदेश 14. नागपुर शक्तिग्रिह परियोजना नदी करो कोराडी नदी लाभानवित राजे भाराश्र संत्रा इंद्रागांधी नहेर परियोजना नदी सतलज नदी लाभानवित्राज राजस्थान पंजाब तथा हर्याना सूलह उकाई परियोजना नदी तापती नदी लाभानवित्राज गुजराद 17. पोच अमपाद परियोजना नदी गोदावरी नदी लाभानवित राजे करनाटक 18. मालप्रभा परियोजना नदी मालप्रभा नदी लाभानवित राजे करनाटक 19. महनदी डेल्टा परियोजना नदी महनदी लाभानवित राजे उडिसा 20 रिहंद योजना नदी रिहंद नदी लाभानवित राज्य उट्तरप्रदेश 21 कुंडा परियोजना नदी कुंडा नदी लाभानवित राज्य तमलनाडू 22. दुर्गा वैराज परियोजना नदी दामोदर नदी लाभानवित राज्य पश्यम बंगाल तथा ज्हारखन 23. किडुकी परियोजना नदी पेरियार नदी लाभानवित राज्य केरल 24 तिहरी बांध परियोजना नदी भागिरती नदी लाभानवित राज्य उत्राखन 25 माताटिला परियोजना नदी बेत्वा नदी लाभानवित राज्य उत्तरपदेश और मध्यपदेश 26 कोईना परियोजना नदी कोईना नदी लाभानवित राज्य महराष्ट्र 27. रामगंगा परियोजना नदी रामगंगा नदी लाभानवित राजे उत्तरपदेश 28. उपरी कृष्णा परियोजना कृष्णा नदी लाभानवित राजे करनाटक 29. घाडप्रभा परियोजना घाडप्रभा नदी करनाटक तीस भीमा परियोजना नदी पवना नदी लाभानवित्राज्य महराष्ट्र 31 भद्रा परियोजना नदी भद्रा नदी लाभानवित्राज्य करनाटक 32 जायका वाडी परियोजना नदी गोदावरी नदी लाभानवित्राज्य महराष्ट्र 33. रंजीत सागरबांध परियोजना नदी रावी नदी लाभानवित राजे पंजाब 34. घिडकल परियोजना नदी घाट प्रभार नदी लाभानवित राजे करनाटक 35. सतलज नदी सतलज परियोजना नदी जिनाब नदी लाभानवित जम्मु कश्मीर 36. नाथपा ज्हाकरी परियोजना नदी सतलज नदी लाभानवित राजे हिमाचल प्रदेश 37. पनामा परियोजना नदी पनामा नदी लाभानवित राजे गुजरात 38. कोल डैम परियोजना नदी सतलज नदी लाभानवित राजे हिमाचल प्रदेश 49. कांग सावती परियोजना नदी कांग सावती लाभानवित राजे पश्चिम बंगाल 40. परामबी कुलम अलियार परियोजना नदी आठ छोटी नदियां लाभानवित राजे नमिलनाडू एवं केरल 41. मुझकुंड परियोजना नदी मुझकुंड नदी लाभानवित राज्य उडीसा तथा आंधर प्रदेश 42. गिर्ना परियोजना नदी गिर्ना नदी लाभानवित राज्य महराश्ट्र 43. परियोजना का नाम शार्दा परियोजना नदी शार्दा और गूम्ती लाभानवित राज्य उत्तरपदेश 44. पूर्णा परियोजना नदी पूर्णा नदी लाभानवित राज्य महराष्ट्र 45 बार्गी परियोजना नदी बार्गी नदी लाभानवित राज्य मध्यपदेश 46 हंसदेव बंगो परियोजना नदी हंसदेव नदी लाभानवित राज्य मध्यपदेश सेंतारिस दंड कारांडियर परियोजना नदी हंसुदेव नदी लाभानवित राजे उडिसा मध्यपदेश 48 शरावती परियोजना नदी शरावती नदी लाभानवित राजे करनाटर 59. पंचेत बांग नदी दामुदर नदी लाभानवित राजे जार्कन और पशिम बंगाल 50. गंगा सागर परियोजना नदी चंबल नदी लाभानवित राजे मध्य परदेश 51. बांट सागर परियोजना नदी सून लाभानवित राजे विहार उत्तरप्रदेश तथा मध्यप्रदेश 52. नर्मदा सागर परियोजना नदी नर्मदा लाभानवित राजे बिद मध्यप्रदेश तथा गुजरात पिरेपन रणा पताव सागर परियोजना नदी चंबल लाभानवित राज्य राजस्थान चोवन जवाहर सागर परियोजना नदी चंबल लाभानवित राज्य राजस्थान पच्पन सरहिंद नहर परियोजना नदी सतलज नदी लाभानवित राज्य हरियाना 56 तुलबुल परियोजना नदी जेलम नदी लाभानवित राजे जम्मु कश्मीर 57 दुलहस्ती परियोजना नदी जिनाब नदी लाभानवित राजे जम्मु कश्मीर 58 तिलाया परियोजना नदी बराकर लाभानवित राजे जारखन 69. सरदार सरोबर परियुजना, नदी नन्मदा नदी, लाभानवित राजे, मध्यप्रदेश, महराष्ट्र और राजस्थान अंद्रह नदियों के किनारे बसे प्रमुख नगर आगरानगर नदिया यमुना नदी, बद्रिनाथ अलखननन्द, इल्हाबाद गंगा ओल यमुना, दिल्ली यमुना नदी, फिरोसपूर सतलज नदी, आयोध्या सर्यू नदी, कोलकाता हुगली नदी, लखनों गोम्ती नदी, गृबुगर्ण ब्रहमपुत्र नदी, गुहा 59. अरिद्वार गंगा नदी, कानपूर गंगा नदी, पुर्नूल दुपध्रा नदी, सौकोबागार ब्रहमपुत्र नदी, पटना गंगा नदी, शिरिनगर झेलम नदी, सूरत ताप्ती नदी, जबलपूर नर्मदा नदी, कोटा चमबल नदी, कटक माह नदी, नासिक वोदावरी, संभलपूर महा नदी, शिरीरंग पट्नम कावेरी नदी, बरेली, राम गंगा नदी, ओरचा बेतवा नदी, उजयन इक्षिप्रा नदी, वाननसी गंगा नदी, लुध्याना सतलश नदी, विजयवाडा कृष्णा नदी 16. भारत के परवतिय नगर उचाई 2133 मीटर 7. लैंसडाउन, राजय उत्राखन, उचाई 2118 मीटर 8. डलहौजी, हिमाचल प्रदेश 2035 मीटर 9. मसूरी, उत्राखन, उचाई 2005 मीटर 10. कोटागिरी, तमलनाडू 1981 मीटर 11. मुक्तेश्वर, उत्राखन, उचाई 1974 मीटर 12. नेमिताल, उत्राखन, 1938 मीटर 13. कसौली, हिमाचल प्रदेश 1890 मीटर 14. कुर्णूर, तमलनाडू, 1869 मीटर 15. गंटॉक, सिक्कीम, 1850 मीटर 16. मनाली, हिमाचल प्रदेश 1829 मीटर 17. रानिखेद, उत्राखन, 1829 मीटर 18. राची, जारखन, 670 मीटर 19. मिरिक, पश्टि मंकाल, 1800 मीटर 20. स्रीनगर, जम्मो कश्मी, 1768 मीटर 21. कोटलिम, तमलनाडू, 1676 मीटर 22. भुवाली, उत्राखन, 1650 मीटर 23. अल्मोडा, उत्राखन, 1646 मीटर 24. चिलोंग, मिखाले, 1496 मीटर 25. सोलन, हिमाचल प्रदेश, 1496 मीटर 26. नदी हिल्स, करनाटक, 1474 मीटर 27. यरकाड, तमलनाडू, 1469 मीटर 28. महाबलेश्वर, महाराष्ट, 1372 मीटर 29. कालिम, पंगोग, वश्चिम, मंगाल, 1250 मीटर 30. धर्मशाला, हिमाचल प्रदेश, 1250 मीटर 31. कुल्डू, घाटी, हिमाचल प्रदेश, 1250 मीटर 32. माउंटाबू, राजस्थान, 1219 मीटर 33. पंचगनी, महाराष्ट, 1219 मीटर 34. माउंटाबू, राजस्थान, 1219 मीटर 35. पंचमणी, मध्य प्रदेश, 1066 मीटर 36. सपुतारा, गुजराद, 975 मीटर 37. केमान, गुंडी, करनाटक, 914 मीटर 38. पेरियार, केरल, 914 मीटर 49. मंडी, हिमाचल प्रदेश, 709 मीटर 40. लोनावाला, महराष्ट, 620 मीटर 41. खांडला, महराष्ट, 620 मीटर 17. भारत के प्रमुक वन्य जीव अभय आरणिय या राष्ट्रे उध्यान भारत का प्रदम राष्ट्रे उध्यान जिम-कार्बिट राष्ट्रे पार्क जोकी उत्राखन में है इसका पुराना नाम हैली नैशनल पार्क है देश में सरवादिक राष्ट्रव द्यान 11, मध्यबेश में है इसे टाइगर स्टेट भी कहते हैं भारत का सब्से बड़ा राष्ट्र द्यान जम्मु कश्मीर के लेहे जन्पद में है, इसका नाम हिमिस है और ये 3550 वर्ग किलोमीटर में विस्तरत है एक, राष्ट्रो द्यान या अभयारणिये, पलामु बेदला अभयारणिये, राजे जार्खन, प्रमुक वन्यजीव प्राणिये, हाथी, हिरन, तेंदुआ, सांभर, जंगली सुवर 2. दालमा वन्यजीव अभ्यारणिये, राजे जहर्खन, प्रमुक वन्यजीव प्राणी, हाथी, तेंदुआ, हिरन, भालू, जंगली सुवर 3. हजारी बाग वन्यजीव अभयारणिये राज्जे जालखन प्रमुक वन्यजीव प्राणी चीता भालू तेंदुआ चीतल सांभर जंगली सुवल प्रिष्ट एकसो असी प्रमुक वन्यजीव प्राणी हाथी भाग चीता हिरन भालू नीलकाय सांभर जंगली सुवर आठ दुद्भा राष्ट्रियोद्यान राज्य उत्तरपदेश प्रमुक वन्यजीव प्राणी चीता भाग सांभर नीलकाय तेंदुवा हिरन 9. चंद्रप्रभा अभयारणिये राज्य उत्तरपदेश, प्रमुख वन्यजीव प्राणी, चीता, भालू, नीलकाय, तेंदुवा सांफर 10. बांदिपूर राष्ट उत्यान, राज्य करनाटक, प्रमुख वन्यजीव प्राणी, हाथी, चीता, तेंदुवा हिरन, चीतल सांफर 11. भद्रा अभयारणिये राज्य करनाटक, प्रमुख जीव प्राणी, भालू, हाथी, सांफर, तेंदुवा हिरन 12. सोमिश्वर अभयारणिये राज्य가arnatak प्रमुख वन्यजी प्राणि चीता जंगली कुटा हिरण तेनदुव तीरह तुंग भद्रा अभयारणिये राज्य करणर प्रमुख वन्यजीव प्राणि तेनदुव चीतल काला हिरण कौ सिंगा एवम पक्षि 14. पाखाल वन्यजीव अभयारनिय राज्य आंधरपदेश प्रमुख वन्यजीव प्राणि चीता तेंदुवा सांभर भालू जंगली सुवर 15. कावला वन्यजीव अभयारनिय राज्य आंधरपदेश प्रमुख वन्यजीव प्राणी चीता तेंदुवा सांभर भालू जंगली सुवर चीतल 16. मानस राष्ट्य उद्यान राज्य असम प्रमुख वन्यजीव प्राणी हाथी चीता भालू एक सींग वाला गेना लंगूर और हिरन 17. काजी रंगा राश्ट्य उद्यान, राज्य असंथ, प्रमुक वन्यजीव प्राणी, चीता एक सिंग वाला गेना, जंगली सुवर भैसां 18. गाना पक्षी विहार, राज्य राश्ट्थान, प्रमुक वन्यजीव प्राणी, सांभर काला हिरन, जंगी सुवर, मुर्गा, घडियाल और साइबेरियन क्रीन 19. रंथमब और अभै आरणीय 20. राज्य राजस्थान, प्रमुक वन्यजीव प्राणी, चीता बाग शेर तेंडुआ, लकडबग्गा भालू, नीलगाय सांभर 20. कुंभलगर्ड अभयारणिय राज्जे राजस्थान, प्रमुख ववन्यजीव प्राणि, चीता नीलगाए सांभर भालू जंगली सुवर 21. पेंच राष्ट्रय उद्यान राज्य महराष्ट्र प्रमुख वन्यजीव प्राणी 32 सांभर चौसेंगा जंगिसुवर चीतल 22. तंसा अभयारणिय राज्य महराष्ट्र प्रमुख वन्यजीव प्राणी 32 सांभर चौसेंगा जंगिसुवर चीतल पक्षी 23. बोरीविली राश्ट्र योद्यान, राज्य महराश्ट्र, प्रमुक वन्यजीव प्राणी, लंगूर, हिरन, सांभर, तेंदुवा, जंगली सुवर 24 अबोहर अभयारणिये राज्य पंजाब प्रमुख वन्यजीव प्राणी जंगली सुवर हिरन नीलकाएं कालाहंस कभूतर 25 चिलका अभयारणिये राज्य उडिसा प्रमुख वन्यजीव प्राणी क्रेन जलकवा पैलीवन प्रवासी पक्षी 26. सिमली पाल अभयारणिये राज्य उडिसा वन प्रमुख वन्यजीव प्राणि हाथी बाग चीता तेंदुआ सांभर इहरण मगरमच 27. वेदान्त गल अभयारणिये राज्य तमिलनाडू प्रमुख वन्यजीव प्राणि जल्य पक्षी 28. इंद्रह गांधी अभयारणिये राज्य तमिलनाडू प्रमुख वन्यजीव प्राणि हाथी बाग चीतल तेंदुआ सांभर रीच भालू जंगली कुत्ता लंगूर 29. मुदू मलाई अभयारणिये राज्य तमिलनाडू प्रमुक वन्यजीव प्राणी चीता हाथी तेंदुआ सांभर हिरन जंगल कुत्ते 30. डामफा अभयारणिये राज्य मिजोरम प्रमुक वन्यजीव प्राणी कोब्रा चीता बिल्ली फीजेंट 31. पेरियार अभयारणिये राज्य केरल प्रमुक बन्यजीव प्राणि चीता हाथी सांभर हिरन भालू नीलगाएं जंगली सुवर 32. परामवी कुलंब अबयारणय राज्य केरल प्रमुख पन्यजीव प्राणि चीता हाथी सांबर नीलकाय जंगलिसवर हिरन तेंद्वा 33. कान्हा किसली राष्ट्रे उद्ध्यान राज्य मध्यपदेश प्रमुक वन्यजीव प्राणी बाग चीतल तेंदुआ सांभर बारह सिंगा चौतीस पंचमणी अभयारणिय राज्य मध्यपदेश प्रमुक वन्यजीव प्राणी बाग तेंदुआ सांभर नीलकाय चीतल हिरन भालू जंगली भैसा 35. डाचिगम राश्ट्रोध्यान, राज्ये जम्मु कश्मी, प्रमुक वन्यजीव प्राणी, 32 काला भालू, लाल भालू, हिरन प्रिष्ट 181 पखुई वन्यजीव अभयारणिये राज्जे अरुनाचल प्रदेश प्रमुख वन्यजीव प्राणी हाथी हिरन अजगर सांभर चालीस सुल्तानपूर जील अभयारणिये राज्जे हरियाना प्रमुख वन्यजीव प्राणी विबिन जलपक्षी 41. रोहिल्ला राष्ट उद्यान राज्य हिमाजल प्रदेश प्रमुक वन्यजी प्राणी कस्तूरी हिरन भुरा आलू पहाडी मुर्गा पहाडी तेंदुआ 42, सुन्दर्वन राष्ट उद्यान, राज्य पश्चिम्बंगाल, प्रमुक वन्यजीव प्राणी, बाग, चीथा, हिरन, मगर्मच 43, भगवान महवीर उद्यान, राज्य गुवा, प्रमुक वन्यजीव प्राणी, हिरन, चूहा, साही, सांभर 44, नोगर वाइलिम अभ्यारणी, राज्य वेखाले, प्रमुक वन्यजीव प्राणी, हाथी, चीता, वाग, हिरन, सांभर भालू 45, कीबुल, लाम, जाओ, राश्य वत्यान, राज्य वन्यपुर, प्रमुक वन्यजीव प्राणी, हिरन, जंगली, बक्री, विबन, जल, मचिया नोट, शीतकाल में भारत में साइबेरिया, सारस, केवला, देव, घना, पक्षी वेहर, राजस्थान में प्राया दिखाई पड़ते हैं अठारा, भारत के प्रमुख भोगोलिक उपनाम, भोगोलिक उपनाम, इश्वर का निवासस्थान, शहर प्रयाग, पांच नदियों की भूमी, पंजाब, साथ आपुओ का नगर मुंबई, बुनकरों का शहर पानिपत, अंतरिक्ष का शहर बेंगलॉर, डायमंड हारबर क पोलकाथा, इलेक्रोनिक नगर बेंगलॉर, भारत का प्रवेशद्वार मुंबई, पूर्व का वेनिस कोच्ची, भारत का पिट्सबर्ग जमशेतपूर, भारत का मैंचेस्टर एहम्दाबाद, मसालों का बगीजा केरल, गुलाबी नगर जैपूर, क्वीन ओफ डेकन, प गुजरात, सोया प्रदेश, मध्यपदेश, त्योहारों का नगर मदुरई, स्वन मंदिर का शहर अम्रिटसर, महलों का शहर कोलकाथा, नवाबों का शहर लखनौ, इसपातनगरी जमशेतपूर, परवतों की रानी मसूरी, रैलियों का नगर नईदिली, अरब सागर की रा भारत का पैरिस, जैपूर, मेगों का घर, मेघारले, बागीचो का शहर, कपूर्थला, प्रित्वी का स्वर्ग, श्रीनगर, पहाडों की नगरी, दूंगरपूर, भारत का उध्यान, बिंगलोर, भारत का वोस्टन, एहम्रबाद, गोल्डन सिटी, अम्रिटसर, सूती वस ब्लू माउंटेन, नीलगीरी पहाडिया, एशिया की अंडो की टोकरी, आंधरपदेश, राजस्थान का हिर्दय, अजमेर, सूर्वा नगरी, बरेली, खुश्बूओं का शहर, कन्नौच, काशी की बेहन, गाजिपूर, लीची नगर, धहरदुन, राजस्थान का शिमला, माउंटावू, सुपर प्रसारित नगर, चेन्नाई, केरनाटक का रत्म मैसूर, पवित्र नदी, गंगा, बिहार का शोक, कोसी, व्रिद्ध गंगा, गोदावरी, पश्टिम बंगाल का शोक, दामोदर, कोटायम की डादी, मल्याला, जुडवा नगर, हैदरबाद, सिकंद ताला नगरी, अलिगड, राष्ट्री राजमार्गो का चौराहा, कार्पूर, पेठा नगर, आगर, भारत का टॉलिवूड, कोलकाता, वर्नगर, देहरदुन, सूर्य नगरी, जोथपूर, राजस्थान का गोरभ, चित्तोरघड, कोईला नगरी, धनबाद, 19, भारतिय राज्य एवं केंद्र शासत प्रदेशों की राजधानी, एक, बिहार, राजधानी पटना, पश्रिमंगाल, कोलकाता, असं, दिस्पूर, आंधरप्रदेश, हैदराबाद, उडिसा, भुवरेश्वर, उत्तरप्रदेश, लखनाउ, करनाटक, बेंगलॉर, केर तिरिवननतंपुरं, गुजरात, गांधिनगर, जम्मुकश्मीर, श्रीनगर, तामिलनाडु, चेननै, त्रिपुरा, अगरतला, नागलन, कोहिमा, पंजाग, चंडिगर, हरियाना, चंडिगर, मडिपूर, इमपाल, मध्यप्रदेश, भोपाल, महराष्ट्र, मुंबई, म गालिय, शिलॉम, राजिस्थान, जैपुर, हेमाचल प्रदेश, शिमला, सिक्किम, गंटॉक, मिजोरम, आईजॉल, अरुनाचल प्रदेश, इत्यानगर, गोवा, पंजी, उत्रघंड, देहरादून, चत्यसगर, राइपुर, जारघंड, राजी, केंद्र शासत प्रदे दिल्ली, नई दिल्ली, चंडिगर, चंडिगर, लक्षुदीप, कवारती, पदुचेरी, पुदुचेरी, दमन और द्वीव, दमन, साथ, दादर्वा, नगरहवेडी, सिल्वासा, चार अंडमान, एवं निकोबार द्वीव समू, पोर्ट, ब्लेयर प्रिष्ट 183, 20, भरतिये जंजातियां, गुजरात, भील, बंजारा, कोली, पटेलिया, डाफर, तोडिया आदी, हिमाचल प्रदेश, गड़ी, अत्वा, गुड़ी, कनोरा, लाहुली आदी, जम्बु कश्मीर, बक करवाल, गड़ी, लदाखी, गुजर आदी, केरल, उराली, मोपला, इरुला, पनियान आदी, मध्यपदेश, भील, लंबाडी, बंजारा, गौड, आबुज मारिया, मूरिया, बिशनहान, गौड, खेरवार, असुर, वैगा, कोल, मुंडा आदी, महराश्र, बारली, बंजारा, कोली, चितपावन, गौड, आबुम्फ माड मधिपुर, कुकी, मैठी, या मैठी, नागा, अंगामी आदी, मिघाले, गारो, खासी, जयन्तिया, मिकिरी आदी, मिजोरम, लाखर, पावो, मीजो, चक्मा, लुशाई, कुकी आदी उडिसा, जुआंग, खरिया, भव्या, संथाल, हो, कोल, ओराम, चेचुं, गौण, सौन, आदी, राजस्थान, मीणह, सहरिया, सांसी, गरासिया, भील, बंजारा, कोली, आदी, सिक्किम, लेपचा तमिलनाडू, बढगा, टोड़कोटा, कोटा, टोड़ा, नीलगिरी की मूल जंजादी त्रिपुरा, रियांग, अत्वा त्रिपुरी आदी, उत्रगन, थारू, कोए, मारा, निती, भोट, अत्वा भोटिया, गड़वाल और कुमायु ख्षेत्र, खास, जौनसार, बाबर ख्षेत्र में आदी में पश्चिम बंगाल, लोगा, भूमिज, संथाल, लेपचा, दार्जनिंग ख्षेत्र में आदी, असम, राभा, दिमारा, कोचारी, वोडो, अबोर, आवो, मिकिर, नागा, लुसाई आदी आंदरपदेश, चैंचुस, कोड़स, सवारा, गदवा, गोण आदी, अरुनाचलपदेश, मुमपा, डबला, सुलूंग, मिश्मी, मिन्योंग, मिरी, गेलोंग, अपतनी, मेजी आदी, जारखन, संथाल, मुंडा, हो, ओराम, बिरहोर, कोरबा, असुर, भूया, गोण, भूमिज, पादी, और इसी के साथ भूगोल से संबंद दिये जानकारियां यहीं पर समाप्त होती है, प्रिष्ट 184